हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। एक इंपॉर्टेंट वीडियो है, थोड़ी सी लंबी होगी, चार घंटे होगी, लेकिन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है, इसमें algebra के जितने भी लेटेस्ट क्वेश्चंस पूछे गए हैं टीसीएस के आने के बाद वो सारे डिस्कस करेंगे। Crash course की फॉर्म में बनाया मैंने कि मैं आपको कंसेप्ट भी बताता रहूँ, साथ के साथ उसके सॉल्यूशंस भी हम देखते रहें। ठीक है, ये वीडियो इतनी इंपॉर्टेंट है कि अगर आप ये वीडियो ही कर लेते हो, C G L C H S L examination में algebra के तीन क्वेश्चन आते हैं, तीन में से दो की गारंटी ले रहा हूँ, दो कर पाओगे आराम से, दो इसी में से मिल जाएंगे, और एक क्वेश्चन हो सकता है जो तीसरा क्वेश्चन है वो भी इसी में से मिल जाए। ठीक है, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे मैंने यहाँ पे लिए हैं, जो भी नए टाइप के हैं वो सारे डिस्कस करेंगे। अगर मैं बात करूँ C G L tier two की, तो दस क्वेश्चन आएंगे algebra के, दस में से आप सात से आठ क्वेश्चन आराम से अगर ये वीडियो आपने देखी कर पाओगे। ठीक है, कंसेप्ट आपको सबका पता होगा। ठीक, तो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। मैं आपको कंसेप्ट भी बताता रहूँगा, बस थोड़ी सी आपने algebra के बारे में थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, बेसिक आइडेंटिटीज आपको पता होनी चाहिए, तो सारी चीज़ें आपको समझ आएंगी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। बाकी मैंने algebra की एक अट्ठारह घंटे की वीडियो भी बनाई थी, ठीक है, अगर आपने वो वीडियो देखी है तो उसके बाद ये वीडियो देख रहे हो तो फिर तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक, तो टॉप सिक्सटी फाइव क्वेश्चन यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, पूरी वीडियो एंड तक देख लेना, पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे भी प्रोवाइड करा दूंगा, वहां से आप प्रैक्टिस भी कर सकते हो। ठीक, सो आगे बढ़ने से पहले आप मुझे अलग अलग प्लेटफॉर्म पे फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी प्लेटफॉर्म्स का लिंक मिल जाएगा। ठीक है, जैसे टेलीग्राम हो गया, वहाँ पे पीडीएफ मिल जाती है, इंपॉर्टेंट अपडेट्स हो गए, फेसबुक पे डाउट ग्रुप है, अनअकैडमी पे फ्री क्लासेस होती है मेरी। ठीक है, इंस्टाग्राम की बात करूँ, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, महीने में एक आधी बार लाइव आता हूँ तो ठीक है, नहीं भी करोगे तो फर्क नहीं पड़ता इंस्टाग्राम पे। और ट्विटर पे अगर आप फॉलो करोगे तो जब ट्विटर कैंपेन्स वगैरह होते हैं तो उसमें बेनिफिट रहेगा। ठीक, और ये कुछ फ्री वीडियोज है जिनका अगर क्यू आर कोड स्कैन करोगे तब भी आप इन वीडियोज को एक्सेस कर सकते हो, वरना एक प्लेलिस्ट है S S C C G L complete quant करके, इस प्लेलिस्ट पे जाना, साठ से ज़्यादा वीडियोज मिलेंगी, फ्री वीडियोज है, बहुत अच्छा कंटेंट है, वहाँ से आप अपनी तैयारी काफ़ी हद तक कर सकते हो। ठीक है, जो टॉपिक्स करा रखे हैं वो डिटेल में अच्छे पढ़ा रखे हैं। बाकी अनअकैडमी से किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हो, R B ten referral code use करोगे तो सभी प्लान्स पे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। चलो देखो, सबसे पहला क्वेश्चन है मेरे पास, वैल्यू पुटिंग मेथड पे बेस्ड क्वेश्चन है। हमें एक एक्सप्रेशन दे रखा है और हमें बताना है इसकी वैल्यू क्या होगी। ठीक है, हमारे पास क्या है यहाँ पे वन एक्सप्रेशन है, एक व्यंजक है, जीरो इक्वेशन है, एक भी समीकरण नहीं है, और मेरे पास कितने वेरिएबल है, वन वेरिएबल है। ठीक है, ए है एक वेरिएबल। अच्छा, जब हमारे पास जीरो इक्वेशन है, एक वेरिएबल है, तो हम कहते हैं मेरे पास number of variables minus number of equations को अगर मैं सब्ट्रैक्ट करता हूं तो यहाँ पे आप देखोगे वन माइनस जीरो ये बचेगा वन। तो एक वेरिएबल की वैल्यू मैं कुछ भी एज्यूम कर सकता हूँ, ये सब पे सेटिस्फाई करेगा। आप इस एक्सप्रेशन में ए की वैल्यू कुछ भी रख दो, हर केस में मेरे पास आंसर सेम आएगा। अब जब ए की वैल्यू रखोगे तो इस चीज का आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि जब पुट कर रहे हैं तो ये वन बाई जीरो की फॉर्म ना बनाए या फिर जीरो बाई जीरो की फॉर्म ना बनाए, बाकी सारी चीजें आपकी चल जाएंगी। ठीक, तो मैं इसे सोल्व करना स्टार्ट करूंगा। आप देखोगे यहाँ पे ए को क्या मान लूं मैं जिससे कि सिंप्लीफाई हो जाए क्वेश्चन। अच्छा, अब सबसे पहली वैल्यू तो मेरे दिमाग में आएगी वन। अगर मैं ए को वन रख दूंगा तो होगा क्या, ये वन प्लस वन टू का होल स्क्वायर बन जाएगा, ये पास मेरे पास हो जाएगा वन बाई फोर टू का होल स्क्वायर, और यहाँ पे मेरे पास वन माइनस वन ये हो जाएगा जीरो का होल स्क्वायर। तो ये वन बाई फोर और इंटू में फोर आंसर कितना दे देगा, वन दे देगा। क्वेश्चन हो गया खत्म।
ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा मेरा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक, ये chsl दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है। अच्छा, अगर इसी क्वेश्चन को आप और तरीके से करना चाहो, बेसिक से करना चाहो तो भी कर सकते हैं। ठीक है, इसे मैं ए मान लूंगा, पूरे बड़े वाले को कैपिटल ए, इसे कैपिटल को इसे कैपिटल बी मान लूंगा, तो मेरे पास वैल्यू क्या हो जाएगी, ये मेरे पास क्या है, A square minus B square का फॉर्मूला लगा देंगे तो आंसर क्या हो जाएगा मेरे पास, one by four A square minus B square होता है मेरे पास ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी। तो इन दोनों को ऐड करूंगा तो वैल्यू क्या आएगी मेरे पास, माइनस वन बाई कट जाएगा तो बचेगा टू ए, और इसमें से इसे घटाऊंगा तो मेरे पास वैल्यू क्या बचेगी, यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे आपके पास बचेगा टू बाई ए, ए से ए कैंसिल, और यहाँ पे मेरे पास बचेगा वन बाई फोर इंटू में फोर, आंसर क्या आ जाएगा वन। ये बेसिक से हो गया, जिस भी तरीके से करना चाहो कर सकते हो। चलो आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था। अब हमारे पास ये cpo दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है। ठीक है, हमें क्या रखा है कि ये जो एक्सप्रेशन दे रखा है इसे किस फॉर्म में हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, चार ऑप्शन दे रखे हैं। अच्छा, इस क्वेश्चन को करने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, अगेन एक्स और वाई की वैल्यू अपनी मर्जी से कुछ भी एज्यूम कर सकता हूँ, क्योंकि मेरे पास क्या है, एक एक्सप्रेशन है, जीरो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, तो दोनों वेरिएबल की वैल्यू कुछ भी एज्यूम कर सकता हूँ, क्योंकि number of variables minus number of equation करूंगा तो दो आएगा मेरे पास। दोनों वेरिएबल की कुछ भी वैल्यू मान लो one two three zero minus one minus three, ठीक है। हर एक क्वेश्चन में हमारे पास जो ऑप्शन चारों में सेटिस्फाई कर जाएगा वो मेरा आंसर हो जाएगा। तो सबसे पहली चीज मेरे दिमाग में क्या आ सकती है, आप देखोगे अगर मैं यहाँ पे एक को एलिमिनेट करने की कोशिश करते हैं, एक्स वाई की फॉर्म में दे रखा है, अगर मैं एक्स को जीरो मान लूँ तो मेरे पास ये एलिमिनेट हो जाएगा, ये एलिमिनेट हो जाएगा, ये एलिमिनेट हो जाएगा, मेरे पास बचेगा वाई की पावर माइनस वाई की पावर फोर। अच्छा, वाई की वैल्यू भी कुछ मानना चाहूँ मान लो, वरना वाई की पावर फोर ही देख लेंगे ऑप्शन में किसमें आ रहा है, माइनस वाई की पावर फोर, वो आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो मैंने x को जैसे जीरो करा तो ये हट गया, ये हट गया, माइनस वाई की होल पावर फोर करेंगे तो y की पावर फोर पॉजिटिव में आएगा, ये नहीं हो सकता। यहाँ पे मैंने x को जीरो करा और यहाँ पे मेरे पास y की पावर फोर माइनस वाई की पावर फोर, ये तो जीरो आ जाएगा, ये भी नहीं हो सकता, दो ऑप्शन कट गए। अब मैंने क्या करा, यहाँ पे x को जीरो करूंगा तो ये हट गया, माइनस में मेरे पास यहाँ पे जीरो करूंगा तो जीरो, और यहाँ पे माइनस वाई की होल पावर फोर, मतलब ये तो y की पावर फोर और माइनस बार माइनस वाई की पावर फोर, ये मेरा आंसर हो सकता है। अब मुझे चौथा ऑप्शन भी चेक करना पड़ेगा। अब मैंने यहाँ पे x को जीरो करा, x को जीरो करा तो ये प्लस का y की पावर फोर बचा, तो मुझे तो क्या चाहिए था माइनस वाई की पावर फोर, वो किस में आ रहा था ऑप्शन नंबर सी में, तो यही मेरा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, अगर मेरा यहाँ पे नहीं होता सेटिस्फाई, मान लो मैंने सोल्व करा और ये वाला भी मेरे पार्ट मेरे पास क्या आ जाता, माइनस वाई की पावर फोर आ जाता चौथा भी, तो दो ऑप्शन करेक्ट हो सकते थे। तो फिर मैं क्या करता, अलग वैल्यू रख के देखता, मैं एक्स की वन वैल्यू करके देखता और फिर इनमें चेक करता कि किससे सेटिस्फाई कर रहा है, एक्स की वैल्यू वन कर देता, वाई की वैल्यू टू करके चेक कर लेता। ठीक, तो आप अलग अलग वैल्यूज पे ट्राई कर सकते हो। अगर दो ऑप्शन मैच भी कर रहे हैं जो वैल्यू रखी है उस पर, तो उन दोनों ऑप्शन में ही एक्स और वाई की अलग वैल्यू रखी अपना आंसर निकाल लिया।
चलता हूँ आगे। अब ये क्वेश्चन भी ssc cgl दो हज़ार उन्नीस टीयर वन का है। A square plus B square equal minus C square zero के बराबर है। इसकी वैल्यू बतानी है कि इस वाले पार्ट की वैल्यू क्या होगी। ठीक, तो यहाँ पे मेरे पास क्या बन रहा है, A square plus B square equal to C square दे रखा है। ठीक है, और इस वाले पार्ट की वैल्यू बतानी है। तो हम क्या क्या वैल्यू एज्यूम कर सकते हैं। मेरे पास एक इक्वेशन है, दो वेरिएबल, तीन वेरिएबल हैं, तो नंबर ऑफ वेरिएबल में से इक्वेशन घटाया तो मेरे पास दो दो वेरिएबल की वैल्यू मैं अपनी मर्जी से कुछ भी एज्यूम कर सकता हूं। अब सबसे पहले तो मेरे दिमाग में यही आता है कि एक वेरिएबल को जीरो बना दूं, लेकिन मान लो मैंने सोचा कि बी को जीरो बना लेते हैं <clears throat> sorry, अगर मैं बी को जीरो बनाऊंगा तो ये वन अपॉन जीरो की फॉर्म हो जाएगी, मेरा क्वेश्चन हो जाएगा गलत। तो बी को जीरो तो नहीं बनाना, यहाँ पे कुछ और वैल्यू रखेंगे। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे सारे square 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 power six power six power six, मैं ए स्क्वायर को वन मान लूं क्या, मैं बी स्क्वायर को भी वन मान लेता हूं, और मैं क्या कर लेता हूं यहाँ पे सी स्क्वायर की वैल्यू क्या आ जाएगी, अगर ए स्क्वायर और बी स्क्वायर वन है तो आप कहोगे सी स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास वन प्लस वन और ये हो जाएगा टू। ठीक है, ए स्क्वायर बी स्क्वायर की वैल्यू वन मानिए तो सी स्क्वायर की वैल्यू आ रही है टू, यहाँ पे पुट कर दो टू, एक की पावर सिक्स है तो ए स्क्वायर की पावर थ्री होगी, तो मैं कहूंगा वन की पावर थ्री। अगर मैं यहाँ पे बी रख बी की पावर सिक्स की बात करता हूँ तो ये मेरे पास वन की पावर थ्री बचेगा क्योंकि बी स्क्वायर वन है, और सी मेरे पास किसके बराबर है, सी स्क्वायर दो के बराबर है, तो ये हो जाएगा माइनस दो की पावर तीन, यही होगा, डिवाइडेड बाय मेरे पास थ्री इंटू में ये वैल्यू बचेगी मेरे पास एक इंटू एक इंटू दो। सोल्व कर लो, आपका आंसर आ जाएगा, ये मेरे पास हो जाएगा दो, दो माइनस यहाँ पे क्या करूंगा आठ करूंगा तो वैल्यू आएगी मेरे पास माइनस छः, और भाग में कितना बचेगा छः, मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरे पास आंसर आएगा minus two, minus two is the right answer. चारों ऑप्शन जो दे रखे हैं गलत है, एग्जाम में सेम क्वेश्चन आया था, एग्जाम में भी ऑप्शन गलत है। अगर ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है तो सभी एस्पिरेंट्स को पूरे नंबर मिलते हैं जब चारों ऑप्शन ही गलत होते हैं। ठीक है, चाहे आपने अटेम्प्ट करा हो या ना करा। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा माइनस टू। चलूँ आगे, जानबूझ के मैंने इसके ऑप्शन भी चेंज नहीं करे थे इसी वजह से, जिससे कि आपको ये भी पता चले। अब देखो ये क्वेश्चन आया मेरे पास cgl दो हज़ार उन्नीस टीयर वन में, अगेन वैल्यू पुटिंग से कर सकते हैं। A plus B minus C का whole cube plus A minus B plus C का whole cube minus eight A cube है। हमें बताना है इसकी वैल्यू क्या होगी, मतलब ये इन चारों में से किसके बराबर होगा। ठीक है, अच्छा क्या कर सकते हैं, मेरे पास अगेन तीन वेरिएबल है, जीरो इक्वेशन है, इक्वेशन मतलब जहां इक्वल्स टू का साइन दिख जाए, इक्वल्स टू तो कहीं भी नहीं है यहाँ पे, तो तीनों वेरिएबल की वैल्यू कुछ भी एज्यूम कर लो, चार ऑप्शन में से चेक करोगे आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, अच्छा कौन सी सबसे पहला टारगेट तो ये होता है कुछ वेरिएबल्स को जीरो बना लूं। मान लो मैंने यहाँ पे क्या करा, ए को तो मैं जीरो नहीं करूंगा क्योंकि अगर ए को जीरो कर दिया तो चारों ऑप्शन मेरा सेम बन जाएगा, तो ए की वैल्यू तो जीरो एज्यूम नहीं कर सकता, और मैं कोशिश करूंगा ए को छेड़ूंगा ही नहीं क्योंकि सब में ये आ रहा है ना, देखो छेड़ो ही मत। बी और सी पे काम करते हैं, बी और सी को क्या बना लूं, क्या बी और सी को मैं जीरो मान सकता हूँ यहाँ पे?
बी और सी को जीरो करने से कोई दिक्कत तो आ नहीं रही, ये मेरा जीरो बन जाएगा, ये जीरो बन जाएगा, मेरे पास बचेगा क्या, a cube plus a cube, a cube plus a cube minus eight a cube आएगा, तो मेरे पास बचेगा माइनस सिक्स ए क्यूब। अब सारे ऑप्शंस में बी और सी को जीरो कर दोगे, चेक कर लो माइनस सिक्स ए क्यूब किस में आ रहा है, वरना ए को भी वन मान लो यहाँ पे, तो माइनस सिक्स किस में आ रहा है ये चेक कर लेना, ठीक है, जैसे मर्जी कर सकते हो। बी और सी जीरो, और यहाँ पे आ, ये मेरे पास बी और सी जीरो, तो ये माइनस ए बचेगा, ठीक है, तो मेरे पास बचा माइनस सिक्स ए स्क्वायर आ रहा है, ठीक है। अगर six minus six a cube sorry, यहाँ पे बी और सी को जीरो करूंगा तो मेरे पास थ्री ए क्यूब आएगा। थ्री ए क्यूब क्या हो सकता है, नहीं हो सकता, ये वाला हो सकता था। यहाँ पे बी और सी को जीरो करा, बी और सी को जीरो करा तो मेरे पास आएगा सिक्स ए क्यूब। क्या ये मेरा आंसर हो सकता है, नहीं हो सकता, मुझे माइनस सिक्स ए क्यूब चाहिए। यहाँ पे बी और सी को जीरो करूंगा तो मेरे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पे फिर ए को काट दिया, ये माइनस ए रहेगा, ये सी कट जाएगा, तो ये three a into a into minus a, ये मेरे पास हो जाएगा माइनस थ्री ए क्यूब। कौन सा ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा है, ऑप्शन नंबर वन, यही करेक्ट हो जाएगा। ये मेरा इस क्वेश्चन का आंसर है, क्वेश्चन हो गया खत्म, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने क्या लॉजिक लगाया, किस्मत अच्छी थी कि बी और सी को जीरो करके एक ही ऑप्शन क्लियर हुआ। अगर नहीं होता तो मैं क्या कर सकता था, बी और सी की अलग वैल्यू मान लेता, बी को वन रख लेता, सी को भी वन रख लेता, ठीक है, ए की वैल्यू भी टू मान लेता अगर ज्यादा कंफ्यूजन है तो। ये ऐसे रख लो, तीनों डिफरेंट वैल्यू रख लो, ये बी को वन रख लिया, सी को माइनस वन रख लो, ए को टू रख लो। उस केस में क्या होगा, आपका एक ही ऑप्शन मैच करेगा हर बार, ठीक है, अलग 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 वैल्यू रख रहे हो। वरना आप इस तरह से अगर वैल्यू दिमाग में आ जाती है कि बी और सी को जीरो करके चेक कर लेते हैं और एक ही ऑप्शन बन रहा है तो बहुत अच्छा है। यहाँ पे दो ऑप्शन मैच कर जाते हैं तो उन दोनों में अलग अलग वैल्यू से चेक कर लेते हैं। क्लियर हो गया ये पॉइंट, चलता हूँ आगे। अब ये वाला क्वेश्चन भी एसएससी में पूछा गया है अभी लेटेस्ट। मुझे टू एक्स की power eight x cube minus eight ये पूरा एक्सप्रेशन दे रखा है, ठीक है, हमें बताना है किसके बराबर होगा, ठीक है। एक्स की वैल्यू दे रखी है माइनस वन टू और फाइव के बराबर नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा अगर मैं बात करूँ, ये सारी मेरे पास इंटीजर वैल्यू है, ये एक्सप्रेशन है, एक वेरिएबल है, जीरो इक्वेशन, तो एक्स की वैल्यू को कुछ भी मान सकता हूं मैं। अच्छा कुछ भी मानूंगा तो किससे शुरुआत करूंगा मैं मानने की, मैं शुरुआत करूंगा जीरो से, जीरो करके देख लेते हैं, बस डिनोमिनेटर में जीरो ना बचे, बाकी सब कुछ ठीक है। तो ये पहले तो मेरे पास यहाँ पे अगर मैं इस वाले पार्ट को सोल्व करता हूँ, डिवीजन वाले पार्ट को बाद में सोल्व करेंगे। अगर मैं एक्स को जीरो कर रहा हूँ, ये जीरो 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 कट जाएगा, यहाँ जरूरत ही नहीं है कुछ, ये जीरो खत्म, ये जीरो खत्म, तो यहाँ पे तो जरूरत है ही नहीं किसी की। तो यहाँ पे सोल्व करने के बाद two into minus eight minus सोलह आएगा डिवाइडेड बाय माइनस टू, और यहाँ पे मेरे पास इंटू में बचेगा वन अपॉन में माइनस फाइव, ठीक है। अब डिवाइडेड बाय जो ये वाला पार्ट है इसे उल्टा करके लिख रहा हूं मैं, three x minus fifteen divided by x square plus two x plus four. अब यहाँ पे भी क्या करूंगा, अगर x को जीरो कर दूंगा तो इसकी कोई जरूरत नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं, ठीक है, ये सारा जीरो बन गया। अब यहाँ पे मैंने रेसिप्रोकल में लिखा था तो मल्टीप्लाई का साइन आना चाहिए था, तो ये सारा कट गया मेरे पास, ये बचेगा minus fifteen by four. Solve कर लो, यहाँ पे काटा तो मेरे पास आठ अपॉन में माइनस पांच बचेगा, यहाँ से काटने पे आठ आया और भाग माइनस पांच, इंटू में मेरे पास यहाँ पे बचा माइनस पंद्रह भाग में चार। माइनस पांच से काटूंगा माइनस पंद्रह को तो तीन, और आठ से काटूंगा चार से आठ को तो दो, दो इंटू तीन कितना आ गया छह। यही मेरा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया, क्वेश्चन हो गया खत्म। ठीक है, वरना बेसिक से करते तो आपको सबको फैक्टर्स में स्प्लिट करना पड़ता, फिर इंडिविजुअल वैल्यूज को काटते, आंसर आपका फाइनली तब भी क्या आता, छह ही आता। तो x की वैल्यू मान लेते, मान लो x zero रखने पे डिनोमिनेटर में मेरे पास जीरो की फॉर्म बनती, तो फिर क्या करते हैं x को वन रख लेते हैं, सिंपल वैल्यू रखते सबसे, जिसमें कोई दिक्कत ना, एक्स स्क्वायर करने पे भी वन ही रह जाए, राइट। कई बार क्या होता है इस तरह के क्वेश्चंस में हमारे पास ऑप्शन में भी वेरिएबल देते थे, मान लो ऑप्शन दे देते x plus one divided by x, x square plus one divided by x cube, इस तरह के भी ऑप्शन हो सकते थे, तो ऑप्शन में भी फिर वैल्यू रख के चेक करना पड़ता हमें। चलो आगे, अब मेरे पास ये क्वेश्चन है रिसेंटली chsl दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया है। X plus Y सात के बराबर है, एक्स वाई दस के बराबर है, हमें इसकी वैल्यू बतानी है। अब अच्छा इस तरह के क्वेश्चंस में देखो थोड़ा सा एक तो हम बेसिक से कर सकते हैं, बेसिक भी बताऊंगा, लॉजिक भी लगा सकते हैं। अच्छा आप देखोगे यहाँ पे एक्स वाई अगर मेरे पास दस के बराबर और एक्स प्लस वाई सेवन के बराबर है, क्या आपके दिमाग में दो वैल्यू हिट एंड ट्रायल से आ सकती हैं? दस के फैक्टर्स में स्प्लिट करो, दस के फैक्टर्स क्या होंगे? आप कहोगे या तो ये मेरे पास एक इंटू दस हो सकता है, ठीक है, अगर एक्स और वाई इंटीजर वैल्यू हम जनरली कंसिडर कर लें क्योंकि मैक्सिमम केसेस में वही हो जाता है, तो ये एक इंटू दस हो सकता है, दो इंटू पांच हो सकता है मेरे पास, ऐसे ही माइनस एक इंटू माइनस दस हो सकता है और माइनस दो इंटू माइनस पांच हो सकता है। यही वैल्यू दिमाग में आएंगी इसे देखने के बाद। और सबसे जो कॉमन वैल्यू आपके दिमाग में आएगी एक्स वाई दस देखने के बाद वो क्या होगी, दो इंटू पांच। आप देखोगे दो इंटू पांच अगर दस के बराबर है और एक्स प्लस वाई मेरे पास सात है, तो क्या मैं कह सकता हूँ एक्स की वैल्यू दो हो सकती है और वाई की वैल्यू पांच हो सकती है। दो प्लस पांच सात दे रहा है और यहाँ पे दो इंटू पांच दस दे रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। उल्टा भी हो सकता है, आप कह सकते हो कि x की वैल्यू पांच हो सकती थी मेरे पास और x की वैल्यू पांच होती तो y की वैल्यू दो हो जाती, तब भी सेटिस्फाई कर रहा है। तो यहाँ पे दो वैल्यूज मेरे पास x और y की सेटिस्फाई कर रही है। x दो होगा तो y पांच होगा, y दो होगा तो x पांच होगा। हमें वैल्यू किसकी बतानी है, वन अपॉन में x cube plus one upon y cube की। तो एल सी एम ले लूंगा मैं, एक्स वाई का होल क्यूब बच्चा आएगा और यहाँ पे बचेगा x cube plus y cube. Value put कर दें, एक्स वाई का होल क्यूब कितना, दस का होल क्यूब, तो दस का होल क्यूब हो गया ये, और x का होल क्यूब मतलब दो का क्यूब और यहाँ पे पांच का होल क्यूब करेंगे करेंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, एक सौ पच्चीस जमा आठ, ये हो जाएगा एक सौ तैंतीस भाग हजार और वैल्यू आ जाएगी zero point one three three. Question हो गया खत्म, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो गया। क्लियर है सभी को क्वेश्चन ये? तो हमने हिट एंड ट्रायल से करा, वैल्यू देखते ही दिमाग में आ गई, वैल्यू आने के बाद तो क्वेश्चन में फिर कुछ रह ही नहीं गया। अब मैं इसे मिटा के इसे क्वेश्चन को बेसिक से भी कर सकता हूँ, बेसिक से भी आना चाहिए क्योंकि यहाँ पे तो हमने वैल्यू रख ली। इस क्वेश्चन में अगर क्वेश्चन में क्या दे देता, एक्स प्लस वाई मुझे क्या दे देता, यहाँ पे मान लो ग्यारह दे देता, तो मैं क्या लेता, एक्स और वाई की वैल्यू दस और एक ले लेता।
यहाँ पे इस क्वेश्चन में मॉडिफाई करके x plus Y की वैल्यू मुझे क्या बना सकते हैं, माइनस ग्यारह भी बना सकते थे और x plus Y की वैल्यू मेरी माइनस सात भी बना सकते थे। तो उस हिसाब से मैं अलग अलग वैल्यूज x और y की चूज कर सकता था। उसके लिए क्या करते हैं, जब भी वैल्यू चूज करनी है हिट एंड ट्रायल में सबसे बेस्ट होता है कि आप एक्स वाई वाले कंपोनेंट को देखो। एक्स वाई वाले कंपोनेंट को देखते ही आपको टेन के फैक्टर्स में स्प्लिट करना, उससे आइडिया लग जाएगा एक्स और वाई की क्या वैल्यू पॉसिबल हो सकती है। ये तरीका होता है हिट एंड ट्रायल भी यूज करने का। तो इन सभी वैल्यू केसेस में हम एक्स और वाई की वैल्यू डायरेक्टली निकाल लेते हैं और पुट कर देते हैं। इसमें से अलावा कोई केस बन जाता, मान लो मुझे दे देता है x plus y equals to nine, फिर क्या करता मैं, फिर तो इनमें से कोई केस नहीं बनता, तो फिर तो मुझे बेसिक से करना पड़ता। तो अब बेसिक से समझेंगे इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है। अब मैं इसे मिटा रहा हूं पूरा का पूरा। ये मेरे पास है one upon x cube plus one upon y cube, तो ये x cube plus y cube divided by x y का होल क्यूब, ये तो मुझे दिख गया कि मुझे इसकी वैल्यू निकालनी है। एक्स वाई के होल क्यूब की वैल्यू पता है, एक्स वाई दस दे रखा है तो दस का क्यूब। अब मुझे x cube plus y cube की वैल्यू चाहिए किसी भी तरीके से, बस ये मिल जाए मुझे, मेरा काम चल जाएगा। ठीक। अच्छा, एक्स क्यूब और वाई क्यूब की वैल्यू कैसे निकाल सकता हूं मैं, अगर मुझे एक्स प्लस वाई की वैल्यू दे रखी है, एक्स वाई की वैल्यू दे रखी है। आपको पता है x cube plus y cube का एक फॉर्मूला होता है, ये होता है मेरे पास एक्स प्लस वाई इंटू में x square plus y square, और यहाँ पे हम इसमें कर सकते हैं माइनस एक्स वाई। क्या ये फॉर्मूला पुट कर सकता हूँ यहाँ पे? तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, यहाँ पे मुझे एक्स स्क्वायर की वैल्यू प्लस वाई स्क्वायर की वैल्यू नहीं पता, लेकिन एक्स वाई की वैल्यू पता है। इसे भी थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं, या फिर इस फॉर्मूले से अच्छा मेरे पास एक फॉर्मूला भी और भी होता है x cube plus y cube का, ये होता है मेरे पास एक्स प्लस वाई का whole cube minus three x y x plus y. ठीक है, ये वाला यूज कर लेते हैं, ये बेस्ट रहेगा। ठीक है, तो ये वाला फॉर्मूला यूज कर लेंगे यहाँ पे। तो मेरे पास x plus Y का होल क्यूब मतलब सेवन का whole cube minus three x y की वैल्यू दस है और x plus Y की वैल्यू अगेन सेवन है, डिवाइडेड बाय टेन का होल क्यूब। ये हो जाएगा थ्री फोर्टी थ्री माइनस दस तीस दो सौ दस डिवाइडेड बाय हजार, one thirty three divided by हजार, वैल्यू आ जाएगी मेरे पास zero point one three three. Clear है? चलूं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास, देखो मुझे क्या दे रखा है यहाँ पे, ए बी की वैल्यू मुझे साठ के बराबर दे रखा है। क्वेश्चन में कहता है ए बड़ा है मेरा बी से, a square minus b square की वैल्यू बता दो, अगर a square plus b square की वैल्यू मेरे पास कितनी है, वन सिक्सटी नाइन है। ठीक, अच्छा वन सिक्सटी नाइन आपने कहीं देखा है क्या? पहला वन सिक्सटी नाइन होता क्या है? आपके दिमाग में आएगा सर ये तो तेरह का स्क्वायर होता है, और अगर आपने ज्योमेट्री पढ़ी है तो ट्रिपलेट भी पढ़े होंगे, a square plus b square तेरह के बराबर, तेरह किसके साथ ट्रिपलेट बनाता है? आप कहोगे पांच और बारह के साथ। तो मैं कह सकता हूँ ए की वैल्यू पांच हो सकती है, बी की वैल्यू बारह हो सकती है, पांच स्क्वायर प्लस बारह स्क्वायर तेरह के बराबर। चेक करके देख लो। यहाँ पे ए बी कितना दे रखा है, साठ के बराबर, तो पांच इंटू बारह सेटिस्फाई कर रहा है या नहीं कर रहा। देखो एग्जाम में कहीं कोई भी चीज आपकी हिट कर सकती है। ठीक है, तो मैंने जैसे ही देखा यहाँ पे ये पांच और बारह हो सकते हैं, पांच स्क्वायर प्लस बारह स्क्वायर मेरे पास तेरह स्क्वायर के बराबर होता है।
और यहाँ पे मेरे पास साथ के साथ पांच इंटू बारह साठ के बराबर हो सकता है। तो मेरे पास ए और बी में से एक वैल्यू पांच होगी, एक वैल्यू बारह होगी। क्वेश्चन में कहता है ए बड़ा है बी से, तो मैं कहूंगा ए की वैल्यू बारह होगी और बी की वैल्यू मेरे पास कितनी होगी, पांच होगी। हमें a square minus b square की वैल्यू बतानी है, तो मेरा आंसर कितना हो जाएगा यहाँ पे, ए की वैल्यू अगर बारह है तो बारह स्क्वायर माइनस मेरे पास पांच का स्क्वायर, बारह स्क्वायर कितना हो जाएगा मेरे पास एक सौ चौवालीस माइनस पच्चीस, और ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास one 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 nine. Option number C correct हो जाएगा। ये हो गया हिट एंड ट्रायल से कि क्वेश्चन के देखा दिमाग में वैल्यू आ गई, मैंने सोल्व कर लिया। बेसिक से भी आना चाहिए। अच्छा, बेसिक से करने के लिए मैं आपको एक छोटा सा फॉर्मूला बता रहा हूँ जो बहुत काम आएगा। ये chsl दो हज़ार उन्नीस में इस टाइप के काफी क्वेश्चन एसएससी ने पूछे हैं। ठीक है, मुझे a square minus b square की वैल्यू चाहिए। ठीक है, a square minus b square क्या होता है मेरे पास, ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी होता है या नहीं होता? तो अगर मैं ए प्लस बी और ए माइनस बी की वैल्यू निकाल लूं मेरा काम चल जाएगा। अच्छा, ये a square plus b square की वैल्यू इतनी दे रखी है, a square plus b square plus two a b कर दूं अगर मैं, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, ये हो जाएगी one sixty nine plus two ice into में ए बी की वैल्यू कितनी है साठ। तो ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर बनेगा और ए प्लस बी का होल स्क्वायर किसके बराबर, वन सिक्सटी नाइन प्लस एक सौ बीस टू एट्टी नाइन के बराबर। ए प्लस बी की वैल्यू क्या कह सकते हो आप, ए प्लस बी की वैल्यू क्या बनेगी मेरे पास यहाँ पे, ये सेवनटीन के स्क्वायर के बराबर, तो ए प्लस बी की मेरे पास वैल्यू होगी प्लस माइनस सेवनटीन। ऐसे ही अगर मैं सोल्व करता हूँ यहाँ पे, अगर यहाँ पे मैं a square plus b square जो कि मेरा बराबर दे रखा था वन सिक्सटी नाइन के, इसमें से माइनस टू ए बी कर देता, तो माइनस टू ए बी मतलब माइनस टू इंटू में सिक्सटी, तो वैल्यू कितनी बनती मेरे पास, ये बनती ए माइनस बी का होल स्क्वायर, और ये किसके बराबर होता मेरे पास, ए माइनस बी का होल स्क्वायर, वन सिक्सटी नाइन में से एक सौ बीस को घटाते तो ये फोर्टी नाइन के बराबर होता, तो ए माइनस बी की वैल्यू कितनी आ जाती, ये आ जाती मेरे पास प्लस माइनस सेवन। अच्छा, ए बड़ा है अगर बी से, तो मेरे पास यहाँ पे ए माइनस बी की वैल्यू क्या कभी माइनस सेवन आ सकती है, नहीं आ सकती। तो मैं कहूंगा यहाँ पे मैंने इरेजर को यूज करा तो मैंने कहा ये वैल्यू होगी प्लस अगर ए बड़ा है बी से, ठीक है। तो यहाँ पे ए माइनस बी की वैल्यू मेरे पास कितनी आ गई, सेवन आ गई। तो इसका मतलब एक पॉजिटिव वैल्यू रहा होगा तभी सेवन आ रहा है, और बी भी एक पॉजिटिव वैल्यू रहा होगा, या बी नेगेटिव भी हो सकता है, लेकिन मैंने मैंने ये कहा कि ए क्या रहेगा मेरे पास, एक पॉजिटिव वैल्यू रहेगा, उसमें से अगर मैं बी को घटाऊंगा तो वैल्यू आएगी मेरे पास सेवन। तो ए की वैल्यू क्या होगी हमारे पास यहाँ पे, यहाँ पे ए प्लस बी की वैल्यू मेरे पास प्लस माइनस सेवनटीन दे रखी थी। इस तरह के केसेस में मैक्सिमम में हम पॉजिटिव वैल्यू को ही कंसिडर करके क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं। तो मैंने कहा ए प्लस बी सेवनटीन है, ए माइनस बी मेरे पास सेवन है। आप देखोगे a plus b into a minus b पूछा, कुछ नहीं करना, यहाँ पे ए प्लस बी की जगह सेवनटीन रख दिया, ए माइनस बी की जगह आपने रख दिया सेवन, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, अगर मैं ऑप्शन की मदद से करता हूँ तो मेरे पास वैल्यू यहाँ पे बन जाएगी सेवनटीन इंटू सेवन, ये हो जाएगा वन वन नाइन। अच्छा, वैसे इस क्वेश्चन में अगर हम कंसिडर करें तो ए प्लस बी की वैल्यू मेरे पास माइनस सेवनटीन भी हो सकती थी, उस केस में मेरा आंसर क्या हो जाता, ये माइनस वन वन नाइन भी मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आ सकता था।
क्लियर है ये पॉइंट? जैसे कि अगर आप यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे a की वैल्यू मेरे पास होती से माइनस फाइव और b की वैल्यू होती मेरे पास कितनी, माइनस ट्वेल्व, तो इनका स्क्वायर करने के बाद तब भी मेरे पास वन सिक्सटी नाइन बचता, minus five into minus twelve करता मैं तब भी मेरे पास वैल्यू कितनी बनती, सिक्सटी बनती। और इस केस में भी माइनस फाइव अगर a बड़ा है b से तो a minus five हो गया और मेरा b कितना हो जाएगा, मेरे पास माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। अगर इस केस को कंसिडर करते हैं तब भी मेरे पास क्या वैल्यू हो जाएगी, यहाँ पे मेरे पास वैल्यू आ जाएगी दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद a plus b into a minus b, तो उस केस में मेरे पास minus one one nine answer बन जाता। क्लियर? चलूँ आगे, तो दोनों ऑप्शंस करेक्ट हो सकते हैं यहाँ पे। अच्छा, यहाँ पे मैंने बोला था ना ये पॉजिटिव, पॉजिटिव नहीं मतलब हमें a बड़ा है किससे, अगर b से, तो मैंने कहा a minus B क्या होगा, एक पॉजिटिव वैल्यू होगा, ये याद रखना। अगर a बड़ा है किससे, b से, तो a minus B हमेशा क्या होगा, पॉजिटिव वैल्यू होगी। a plus B की दो वैल्यू थी तो मेरे दो आंसर बन सकते थे यहाँ पे, प्लस सेवनटीन या माइनस सेवनटीन किसी से भी मल्टीप्लाई करता आपका आंसर आ जाता। ये इसका बेसिक वर्जन हो गया, ठीक है। अच्छा, एक फॉर्मूला और लिखवा रहा हूं मैं साथ के साथ, यहाँ पे नोट कर लेना। A plus B अगर आपको n दे रखा हो तो a माई और ए बी की वैल्यू आपको कुछ दे रखी हो क्वेश्चन में, तो मेरे पास क्या होता है, a minus B की वैल्यू होती है प्लस माइनस अंडर रूट में n square minus four a b, ठीक है। सिमिलरली अगर मुझे a minus B की वैल्यू दे रखी हो k और मुझे ए बी की वैल्यू दे रखी हो क्वेश्चन के अंदर और हमसे पूछ ले a plus B की वैल्यू क्या होती है, तो ये होती है मेरे पास अंडर रूट में k square plus four a b, ठीक है। ये फॉर्मूला भी आपके कहीं ना कहीं किसी क्वेश्चन में काम आ सकता है। चलूं आगे। अब मेरे पास क्वेश्चन में यहाँ पे क्या दे रखा है, a cube minus b cube की वैल्यू दे रखी है मुझे eight ninety nine, a minus b की वैल्यू इकतीस दे रखी है, हमें इसकी वैल्यू बतानी है कि क्या होगी, ठीक। थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो, जब इस तरह का आपको राइट हैंड साइड में दे रखा हो ना, सिंप्लीफाई कर लिया करो। A minus B का होल स्क्वायर क्या होगा, a square plus b square minus two a b, और यहाँ पे मेरे पास प्लस थ्री ए बी होगा, तो मेरे पास बचेगा a square plus b square plus a b. अच्छा, a cube minus b cube क्या होता है मेरे पास, ये होता है a minus b, a square plus b square plus a b, यही होता है। और ये किसके बराबर, एट नाइनटी नाइन। हमें वैल्यू किसकी बतानी है, हमें इसकी वैल्यू बतानी है, इसकी वैल्यू गिवन है, ठीक है। यूज कर लेंगे a minus B की वैल्यू थर्टी वन यहाँ पे, तो a square plus b square plus a b की वैल्यू क्या हो जाएगी, eight ninety nine divided by thirty one, और आंसर कितना आ जाएगा मेरे पास यहाँ पे, पहले तो मेरा टू टाइम्स जाएगा और फिर मेरा नाइन टाइम्स जाएगा, ट्वेंटी नाइन मेरा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन हो गया खत्म।
अब a square plus b square की वैल्यू दे रखी है मुझे अट्ठासी, ए बी जीरो से बड़ा है, बी भी जीरो से बड़ा है, ए बी की वैल्यू बता, ए बी की वैल्यू छह दे रखी है, हमें वैल्यू बतानी है a cube plus b cube की वैल्यू क्या होगी। अच्छा कैसे करेंगे, ठीक है, a cube plus b cube की वैल्यू बतानी है यहाँ पे, और ये सारे पार्ट दे रखे हैं मुझे, ये चार ऑप्शंस दे रखे हैं। कोई वैल्यू दिमाग में आ रही है क्या ए बी को यूज करते हुए कि a square plus b square मेरे पास एट्टी एट बन जाए? नहीं आ रही कोई भी वैल्यू दिमाग में, तो हमें क्या करना पड़ेगा, पूरा बेसिक से सोल्व करना पड़ेगा। अच्छा यहाँ पे a cube a square plus b square plus a b, यहाँ पे a cube plus b cube है, ठीक है। आप एक चीज बताओ मेरे पास, एक तो मैंने फॉर्मूला पढ़ा है a cube plus b cube का फॉर्मूला क्या होता है मेरे पास, ये होता है ए प्लस बी इंटू में a square plus b square minus a b. तो यहाँ पे मुझे किसकी वैल्यू पता है, मुझे a square plus b square की वैल्यू पता है, माइनस ए बी की वैल्यू भी पता है। तो यहाँ पे पुट करेंगे तो मैं कहूंगा मेरा आंसर क्या होगा, ए प्लस बी इंटू में a square plus b square अट्ठासी माइनस छः, क्या मेरा answer a plus b into में बयासी का मल्टीपल होगा? क्या सारे ऑप्शन में चेक कर सकते हैं बयासी का मल्टीपल कौन सा ऑप्शन है और वही मेरा आंसर आ जाएगा। आप देखोगे ओरली बयासी का मल्टीपल सिर्फ एक ही ऑप्शन दिख रखा है, तो यही मेरे ऑप्शन के सही होने के चांसेस रहेंगे। ठीक है, बेसिक से निकालना चाहो तो a plus B की वैल्यू हम बिल्कुल बेसिक से निकाल सकते हैं। आप कहोगे a square plus b square इतना दे रखा है, a square plus b square की वैल्यू गिवन है अट्ठासी के बराबर, क्या इसमें टू ए बी को जोड़ सकता हूँ यहाँ पे भी और यहाँ पे भी? तो ये मेरे पास a plus B का होल स्क्वायर बनेगा और ये किसके बराबर अट्ठासी प्लस टू ए बी मतलब बारह, और वैल्यू आ जाएगी मेरे पास ये सौ, और a plus B की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास, क्या ये प्लस माइनस दस हो जाएगी? आप कहोगे सर ए भी जीरो से बड़ा है, बी भी जीरो से बड़ा है, तो ये भी पॉजिटिव ये भी पॉजिटिव, पॉजिटिव जमा पॉजिटिव हमेशा पॉजिटिव आंसर देगा, तो ए प्लस बी की वैल्यू क्या होगी मेरे पास, सिर्फ दस होगी। ए प्लस बी दस आ गया, यहाँ पे पुट कर दो तो दस इंटू में बयासी, आंसर हो जाएगा आठ सौ बीस। चलता हूं आगे। अब ये मेरे पास x plus one by x वाली फॉर्म के क्वेश्चंस आ गए कुछ, S S C C G L दो हज़ार उन्नीस टीयर वन का क्वेश्चन है, ठीक है। रूट में वैल्यू दे दी तो कई बार थोड़ा दिमाग घूम जाता है इस तरह के क्वेश्चन देखने में, लेकिन बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी, बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन को करो, आपका आंसर बिल्कुल निकल के आएगा, ठीक है। ए की power four plus one by a की पावर फोर पचास दे रखा है, ए ग्रेटर देन जीरो दे रखा है, a cube plus one by a cube की वैल्यू बतानी है। आपको पता है यहाँ से ए की पावर फोर से ए की क्यूब तक पहुंचने का सीधा रास्ता तो है नहीं, पहले यहाँ से पीछे करके मैं a plus one by a तक पहुंचूंगा, फिर वहां से आगे जाके a cube plus one by a cube तक पहुंचूंगा, ठीक है। तो स्टेप्स दिमाग में क्लियर है तो क्वेश्चन भी आराम से हो जाएगा। अब बेसिक से करेंगे तो हम क्या कहेंगे, आप कहोगे यहाँ पे a की power four plus one by a की पावर फोर है, प्लस टू कर लूँ और यहाँ पे भी टू कर लूँ, तो मेरे पास नीचे क्या बनेगा, ये a square plus one by a square का होल स्क्वायर बनेगा।
और ये किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा fifty plus two that is fifty two के। स्क्वायर हटा दूंगा तो ये रूट आ जाएगा मेरे पास। Since a greater than zero तो a square plus one by square positive value देगा, तो ये सिर्फ प्लस का साइन आएगा, ठीक है। और इसे सोल्व करूंगा तो ये आ जाएगा टू रूट थर्टीन। यहाँ तक क्लियर है। अब दोबारा सेम स्टेप को फॉलो करेंगे तो मैं कह सकता हूँ a plus one by a की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे दो को ऐड करा था फिर रूट लगाया था, तो यहाँ पे इसमें दो को ऐड करूंगा रूट लगा दूंगा तो ये हो जाएगा two root thirteen plus two, ये a plus one by a की वैल्यू आएगी। अगेन प्लस माइनस वन का साइन आता, लेकिन यहाँ पे जरूरत क्या है, जब a मेरा किससे बड़ा है, जीरो से बड़ा है, तो यहाँ पे a भी पॉजिटिव वन बाई ए भी पॉजिटिव, तो ये आंसर क्या होगा, सिर्फ पॉजिटिव। क्लियर हो गया, ठीक है। मैं दोबारा लिख रहा हूँ क्या होता है मेरे पास, a square plus one by a square अगर k के बराबर होता है तो a plus one by a की वैल्यू होती है plus minus under root k plus two, ठीक है। ये पढ़ रखा होगा आपने, वरना दोनों जगह टू करोगे सोल्व करके अपनी वैल्यू निकाल लोगे। तो यहाँ पे ये वैल्यू आ गई। अब a cube plus one by a cube क्या होता है, अगर मेरे पास a plus one by a v के बराबर होता है तो a cube plus one by a cube होता है v into में we square plus three के बराबर, we square minus three के बराबर। तो यहाँ पे यूज करेंगे, इसे मैंने v मान लिया तो a cube plus one by a cube क्या हो जाएगा मेरे पास, ये हो जाएगा अंडर रूट में two root thirteen plus two, और इसके अंदर मल्टीप्लाई करूंगा two root thirteen plus two whole root है, इसका स्क्वायर करूंगा तो ये two root thirteen plus two बचेगा और माइनस में क्या कर दूंगा थ्री। तो आंसर कितना आया, a cube plus one by a cube, ये हो जाएगा मेरे पास। यहाँ पे अब मैं देख रहा हूँ सारे ऑप्शंस में रूट के अंदर जो वैल्यू है टू बाहर ले रखा है, तो इसमें भी टू बाहर ले लूंगा मैं, तो two root thirteen plus one और इंटू में क्या है मेरे पास, ये मेरे पास माइनस वन बचेगा यहाँ पे और two root thirteen, two root thirteen minus one. कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, two root thirteen minus one और यहाँ पे ये वाला ऑप्शन नंबर सी से मैच कर गया, ये मेरा इस क्वेश्चन का आंसर होगा, ठीक है। तो स्टेप्स क्लियर होनी चाहिए, एग्जाम में आंसर आ जाएगा, वन मिनट में डूएबल क्वेश्चन है। रूट में देख के हो सकता है थोड़ा सा मुश्किल लगे, लेकिन मुश्किल नहीं है। अगला क्वेश्चन मेरे पास x plus one by x चार के बराबर दे रखा है, nine x square plus one by nine x square की वैल्यू बतानी है। इस तरह के क्वेश्चन में पहले आप थोड़ा सा सिंप्लीफाई करो, जैसे नाइन एक्स का होल स्क्वायर है ना, जैसे मैं थ्री एक्स का square plus one by three x का स्क्वायर लिख सकता हूँ या नहीं लिख सकता, लिख सकता हूँ, ठीक। तो हमें क्या करना है, हमें न्यूमरेटर में थ्री एक्स और डिनोमिनेटर में थ्री एक्स चाहिए, इसे इस फॉर्म में कन्वर्ट करना है, क्योंकि जिससे कि मैं स्क्वायर करूँ तो मैं इस वैल्यू तक पहुंच जाऊँ। तो मैं क्या करूंगा, इसमें पूरे में थ्री से मल्टीप्लाई करते ही क्या मुझे न्यूमरेटर में थ्री एक्स मिल जाएगा, डिनोमिनेटर में अपने आप ही मैच कर जाएगा, तभी वैल्यू निकाल पाएंगे, वरना निकाल नहीं पाएंगे। तो मैंने कहा ये हो जाएगा three x plus one upon three x, ये किसके बराबर, चार तिया बारह के बराबर, ठीक है। आप चाहो तो इस थ्री एक्स को क्या मान सकते हो, वाई मान सकते हो। मैं कहूंगा y plus one by y की वैल्यू बारह आ गई, मुझे वैल्यू किसकी बतानी है, y square plus one by y square की। तो y square plus one by y square की वैल्यू क्या होगी, ये होगी बारह का होल स्क्वायर माइनस टू, और ये एक सौ चौवालीस माइनस दो, एक सौ बयालीस मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया ये पॉइंट, ठीक। चलते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं।
अब मुझे क्या दे रखा है, three x plus one by five x तीन के बराबर है, one twenty five x cube divided by twenty seven x cube की वैल्यू बतानी है। ठीक है, आप इसे सिंप्लीफाई करोगे, आप कहोगे फाइव एक्स का होल क्यूब है और ये मेरे पास वन अपॉन में थ्री एक्स का होल क्यूब है। तो मुझे न्यूमरेटर में फाइव एक्स चाहिए और डिनोमिनेटर में थ्री एक्स चाहिए। तो यहाँ पे मेरे पास न्यूमरेटर में थ्री है, डिनोमिनेटर में फाइव है, उल्टा हो गया। अब मैं क्या करूंगा, न्यूमरेटर में फाइव पहुंचाने के लिए इसे थ्री एक्स को मुझे फाइव एक्स में कन्वर्ट करना है, तो किससे मल्टीप्लाई कर दूं, आप कहोगे इस पूरे में मल्टीप्लाई कर दो किससे, फाइव बाई थ्री से। अब जैसे ही फाइव बाई थ्री से मल्टीप्लाई करा तो ये मेरे पास फाइव एक्स बाई बनेगा और इसमें मल्टीप्लाई करूंगा तो one by five x into five by three, ये हो जाएगा वन बाई थ्री एक्स। ये किसके बराबर, three into five by three, five के बराबर। इतना आ गया। आप दोनों साइड क्यूब कर दूंगा तो मेरे पास क्या होगा, a plus B का होल a plus B का होल क्यूब क्या होता है मेरे पास, ये होता है a cube plus b cube plus three a b a plus b. तो ये फॉर्मूला यूज करोगे आप तो मेरे पास ये आएगा फाइव एक्स का whole cube plus one by three x का whole cube plus three into में फाइव एक्स इंटू में वन बाई थ्री एक्स, और ये हो जाएगा मेरे पास five x plus one by three x. तो five x plus one by three x जो मुझे लिखना है इसकी जगह डायरेक्टली फाइव को पुट कर दूं, क्योंकि ये फाइव के बराबर है, ये किसके बराबर, दोनों साइड क्यूब कराता तो फाइव के क्यूब के बराबर होगा। तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा, फाइव एक्स का होल क्यूब मतलब वन ट्वेंटी फाइव एक्स का whole cube plus one by twenty seven x cube, ये बराबर हो जाएगा, एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, तीन से तीन कट गया, ये आ गया पच्चीस। और यहाँ पे मेरे पास वैल्यू बचेगी, यहाँ पे फाइव का होल क्यूब कितना हो जाएगा मेरे पास एक सौ पच्चीस, और यहाँ पे माइनस पच्चीस इधर जाके बनेगा और ये आंसर दे देगा मुझे सौ। Hundred is the right answer, option number B correct हो जाएगा। क्लियर हो गया क्वेश्चन। अच्छा, अब यहाँ पे मैंने तो क्या करा, इसे बेसिक से बताया, वरना आपको क्या करना होगा इस तरह के क्वेश्चन में, अगर मुझे दे रखा हो a x plus one upon b y equals to v के बराबर, कुछ इस तरह की फॉर्म हो, और मुझसे पूछ ले a x cube plus one upon में बी वाई का होल क्यूब क्या होता है, तो इसका फॉर्मूला होता है मेरे पास, अगर डायरेक्टली यूज करना है तो ये होता है v cube minus three a by b into में मेरे पास क्या होता है v। This is my formula. तो इस क्वेश्चन में अगर मैं यहां तक निकाल चुका था, इसके बाद डायरेक्टली मुझे इसकी वैल्यू बतानी थी, तो ये बराबर होता मेरे पास पांच क्यूब माइनस थ्री इंटू में मेरे पास फाइव, ए की वैल्यू फाइव के बराबर है, बी की वैल्यू तीन के बराबर है, इंटू में वी की वैल्यू किसके बराबर है, पांच के बराबर। तो यहाँ पर डायरेक्टली एक सौ पच्चीस माइनस मैं करता पच्चीस, तो वैल्यू आ जाती मेरी सौ। क्लियर हो गया क्वेश्चन। चलता हूं आगे।
अब मुझे क्या दे रखा है, x plus one by sixteen x तीन के बराबर है। मुझसे वैल्यू पूछे sixteen x cube plus one upon में two fifty six x cube की। ठीक, तो यहाँ पे जब भी इस तरह की फॉर्म में जैसे मैंने बताया कन्वर्ट करना होता है तो हमें क्या करना पड़ता है, एक पार्ट को कॉमन लेना पड़ता है। इसमें एक पार्ट को मतलब क्या बनाना पड़ेगा, परफेक्ट क्यूब में कन्वर्ट करना पड़ेगा। दो तरीके हैं परफेक्ट क्यूब में कन्वर्ट करने के लिए, या तो यहाँ पे दोनों में सिक्सटीन कॉमन ले लूँ तो यहाँ पे खाली एक्स क्यूब बचेगा, वरना मैं यहाँ पे अगर टू कॉमन ले लूँ तो टू कॉमन लेने के बाद मेरे पास ये एट एक्स क्यूब आएगा और यहाँ पे मेरे पास क्या हो जाएगा, टू कॉमन लेने का मतलब यहाँ पे दोनों जगह टू टू को मल्टीप्लाई कर दूं, टू कॉमन लिया तो यहाँ पे एट एक्स क्यूब, यहाँ पे क्या बचेगा वन अपॉन में five one two x cube. तो ये हो जाएगा टू टू एक्स का whole cube plus one upon में मेरे पास एट एक्स का होल क्यूब। क्लियर है, इसकी वैल्यू मुझे बतानी पड़ेगी। अच्छा ये टू एक्स और वन बाई एट एक्स चाहिए तो इस इसमें कन्वर्ट करने के लिए मैं किससे मल्टीप्लाई कर दूंगा, यहाँ पे भी दो से मल्टीप्लाई कर दूंगा। ये two x plus one upon में मेरे पास एट एक्स इक्वल्स टू किसके बराबर, सिक्स के बराबर। अब मुझे डायरेक्टली वैल्यू बतानी है, इस वाले पार्ट की वैल्यू क्या होगी। मैं कहूंगा टू एक्स का whole cube plus one upon में एट एक्स का होल क्यूब किसके बराबर हो जाएगा, six cube minus three into में ए वाला पार्ट क्या है मेरे पास टू, और यहाँ पे डिनोमिनेटर में ये मेरे पास क्या है आठ, इंटू में ये वाला पार्ट that is six. तो ये वैल्यू आ जाएगी मेरे पास सिक्स क्यूब हो जाएगा दो सौ सोलह माइनस यहाँ पे दो से काटूंगा तो चार और यहाँ से काटूंगा तो दो, तो ये मेरे पास नौ बाय बचेगी वैल्यू दो। अच्छा दो सौ सोलह नौ बाय दो है, यहाँ पे सोल्व करूंगा नौ सौ, ये मेरे पास दो सौ सोलह इंटू में दो, चार सौ बत्तीस माइनस नौ करूंगा तो चार सौ तेईस भाग दो देगा, और अगर ये चार सौ तेईस भाग दो आ गया तो यहाँ पे मुझे इसकी वैल्यू बतानी थी, तो ये टू इंटू में चार सौ तेईस भाग दो, ये आंसर दे देगा चार सौ तेईस। क्लियर है, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ता हूं। अब यहाँ पे देखो क्वेश्चन सिंपल है, लेकिन यहाँ पे x minus one by x पूछा है। ठीक है, सोल्व कैसे करेंगे, मैंने कहा x की पावर फोर प्लस वन upon में x की पावर फोर, तो ये हो गया मेरे पास वन फोर फोर टू के बराबर। ठीक है, अच्छा x square plus one by x square पे जाना हो तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया आपको क्या करना है, इसमें क्या कर दोगे, टू को ऐड कर दोगे, रूट लगा दोगे, ये वैल्यू हो जाएगी अंडर रूट में वन ट्रिपल फोर, और ये स्क्वायर किसका होता है, ये मेरे पास होता है अड़तीस का स्क्वायर। एक से चालीस तक के स्क्वायर याद करने को मैं हमेशा बोलता हूँ कि याद रखो। अगर x square plus one by x square मेरे पास अड़तीस के बराबर आ गया तो x square plus one by x square minus two कर दूंगा तो ये अड़तीस माइनस टू हो जाएगा। अब ये माइनस टू क्यों करा है, आप देखोगे माइनस टू इंटू में x into one by x कर देंगे तो ये मेरे पास x minus one by x का होल स्क्वायर बन जाएगा, और ये किसके बराबर, छत्तीस के बराबर हो जाएगा। और यहाँ पे अगर मैं x minus one by x की बात करूँ तो मेरे पास क्या हो जाएगा, प्लस माइनस छः।
आप एक चीज बताओ मुझे, x minus one by x plus minus छः, x तो दे रखा है जीरो से बड़ा, तो मेरे पास ये वैल्यू जीरो से बड़ी होगी, तो यहाँ पे मेरे पास ये प्लस माइनस छः रहेगा या खाली छः बचेगा। इस क्वेश्चन के एक्चुअली में मेरे पास दो आंसर आएंगे, प्लस माइनस छः मेरा इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा। ऑप्शन में अगर मुझे खाली छः दे रखा है तो मैं छः को मार्क कर दूंगा। अच्छा प्लस माइनस छः क्यों होगा? आपका होगा सर एक्स जीरो से बड़ा है तो ये पॉजिटिव वैल्यू है, ठीक है, बिल्कुल पॉजिटिव वैल्यू है। ये मेरे पास एक पॉजिटिव वैल्यू है, मान लो ये मेरे पास मान लो कोई वैल्यू होती मेरे पास zero six point one something, ठीक है, माइनस वन अपॉन में एक्स की वैल्यू यहाँ पे मैं लिखता six point one, so solve करता तो वैल्यू मेरे पास कितनी आती थी, ये वन जीरो पॉइंट समथिंग कुछ आता मेरे पास, six point one minus zero point one something कुछ आता और मेरे पास वैल्यू आ जाती सिक्स। मैंने अप्रॉक्सीमेट वैल्यू मानी तो सेटिस्फाई कर रहा है, मेरे पास वैल्यू बन रही है पॉजिटिव सिक्स। क्या नेगेटिव सिक्स भी पॉसिबल अगर एक्स मेरा जीरो से बड़ा है? बिल्कुल पॉसिबल है। इसे मैं रिप्लेस कर देता हूँ, ठीक है, मैं एक्स को क्या मान लेता हूँ, एक्स को मैं मान लेता हूँ वन अपॉन में zero point six one, six point one मान लो, चलो ये भी तो एक पॉजिटिव वैल्यू है, ये जीरो से बड़ी भी है वन अपॉन में सिक्स पॉइंट वन, तो मेरे पास रिवर्स केस भी ट्रू हो सकता है। एक्स की जगह अगर मैं वन अपॉन में सिक्स पॉइंट वन लिखूंगा तो यहाँ पे भी आ जाएगा मेरे पास वन पॉइंट वन अपॉन में सिक्स पॉइंट वन माइनस में, और यहाँ पे एक्स की जगह वन अपॉन में सिक्स पॉइंट वन लिखूंगा तो माइनस में सिक्स पॉइंट वन अप्रोक्सीमेटली, और इसे सोल्व करोगे तो अप्रोक्सीमेट अप्रोक्सीमेट वैल्यू क्या आएगी, माइनस छः आएगी। तो इस केस में मेरे दोनों केसेस ट्रू होंगे, एक्स की वैल्यू मेरे पास प्लस छः भी हो सकती है, माइनस छः भी हो सकती है। तो ऑप्शन नंबर सी फिलहाल क्वेश्चन के हिसाब से करेक्ट है, बाकी दोनों केसेस होंगे। अगर क्वेश्चन दे देता मुझे x greater than one, तो उस केस में सिर्फ एक ही केस बनता मेरे पास। अगर x one से बड़ा होता तो आप देखते, जब मेरा x one से बड़ा होता है तो मैं कहता हूं हमेशा x क्या होगा मेरा बड़ा होगा वन बाई एक्स से। क्यों बड़ा होगा? आप कोई भी वैल्यू रख के देख लो, मान लो मैंने x को रख लिया टू और यहाँ पे रखूंगा वन बाई टू बड़ा है, x को मैंने रख दिया वन पॉइंट वन, क्या वन पॉइंट वन मेरा हमेशा बड़ा होगा वन अपॉन में वन पॉइंट वन से? क्योंकि ये वाली वैल्यू वन बाई एक्स फिर हमेशा क्या होगी मेरी वन से छोटी होगी, ये वाली वैल्यू मेरी हमेशा वन से बड़ी होगी, तो ये वाली वैल्यू हमेशा बड़ी रहेगी। तो उस केस में ये वाली वैल्यू बड़ी बन जाती, ये वाली वैल्यू छोटी हो जाती, बड़े में से छोटे को हटाऊंगा तो हमेशा क्या आएगा, पॉजिटिव वैल्यू आएगी। तो उस केस में मेरा इस तरीके से चलता। क्लियर है ये पॉइंट? तो अगर x greater than zero है तो मेरे पास दो केसेस बन रहे थे यहाँ पे प्लस माइनस छह, और अगर एक मेरे पास वैल्यू क्या होती, x की वैल्यू सिर्फ ग्रेटर देन मेरे पास होता वन, तो मेरे पास सिर्फ एक केस बनता, that is x minus one by x की वैल्यू छह। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करता हूँ। अब देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, x की power four plus one by x की power four one one five four x greater than zero, हमें वैल्यू बतानी है टू एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर। जब भी इस तरह का क्वेश्चन दे आप क्या करो, इसे सिंप्लीफाई कर लिया करो। मैंने कहा ये मेरे पास टू है, x square minus six x plus nine के बराबर होगा, ये खोल दूंगा ए माइनस बी के होल स्क्वायर का फॉर्मूला लगा के, इसकी वैल्यू बतानी है। X की power four plus one by x की पावर फोर किसके बराबर है, वन वन फाइव फोर के बराबर है। क्या मैं कह सकता हूँ x square plus one by x square की वैल्यू क्या होगी, तो ये हो जाएगा अंडर रूट में इसमें दो जोड़ देंगे one one five four plus two, और ये हो जाएगा one one five six, one one five six किसका स्क्वायर होता है मेरे पास, ये स्क्वायर होता है यहाँ पे मेरे पास चौंतीस का, ये हो जाएगा x square plus one by x square. अच्छा यहाँ पे प्लस माइनस क्यों नहीं लगाया, आपको पता है यहाँ पे स्क्वायर कर रहे हैं, किसी भी नंबर का स्क्वायर करेंगे पॉजिटिव, इसका स्क्वायर करेंगे पॉजिटिव, तो ये सिर्फ प्लस वैल्यू होगी, ठीक है। प्लस माइनस करता तब भी मेरे पास यहाँ पे प्लस वैल्यू बचती। अब मुझे क्या वैल्यू बतानी है, x plus one by x. देखो x plus one by x जब हम निकालते हैं, मान लो ये मेरे पास से तीन के बराबर है, तो क्या इक्वेशन होती है, क्या ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन होती है? आप इसे सिंप्लीफाई करो, क्या ये x square plus one equals to three x, क्या ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई? क्वाड्रेटिक इक्वेशन मतलब जिसमें वेरिएबल की मैक्सिमम पावर क्या हो, टू हो। तो ये क्वाड्रेटिक फॉर्म में कन्वर्ट हो रही है और यहाँ पे क्वाड्रेटिक में ही चाहिए, तो मुझे x plus one by x तक जाना पड़ेगा। तो मैंने कहा x plus one by x की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास यहाँ पे, अगेन यहाँ पे मैं क्या करूंगा, अंडर रूट में थर्टी फोर में प्लस टू करूंगा, यहाँ पे प्लस माइनस आ जाएगा बाहर, प्लस माइनस बाहर आ रहा है, x greater than zero, तो ये भी पॉजिटिव वैल्यू होगी, ये भी पॉजिटिव वैल्यू होगी, तो दोनों पॉजिटिव पॉजिटिव का सम करूंगा तो हमेशा सिर्फ पॉजिटिव मेरा आंसर बचेगा, तो वैल्यू आएगी पॉजिटिव, और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, छत्तीस को रूट में से बाहर निकालूंगा तो आ जाएगा छः। X plus one by x की वैल्यू मेरे पास कितनी हो जाएगी, छः हो जाएगी, ठीक है। आगे बढ़ता हूं मैं, अब मेरे पास ये वाली वैल्यू है, ठीक है, टू इंटू में x minus इसकी वैल्यू बतानी है। अगर x plus one by x छः है तो इसे थोड़ा सिंप्लीफाई करो, एक्स स्क्वायर प्लस वन मैंने एल सी एम ले लिया तो किसके बराबर, सिक्स एक्स के बराबर, और यहाँ से x square minus six x की वैल्यू निकाल सकते हैं, ये किसके बराबर, माइनस वन के बराबर। X square minus six x को माइनस वन रख दूंगा तो two into minus one plus nine, ये हो जाएगा एट इंटू टू, आंसर आ जाएगा सिक्सटीन। क्लियर है क्वेश्चन? इस तरह के क्वेश्चंस आजकल algebra में पूछ रहे हैं। पहले क्या देते थे, x की power four plus one by x की पावर फोर इतना दे दिया, हमसे पूछ लेते थे सिर्फ x plus one by x या फिर x minus one by x, जैसे इससे पिछला क्वेश्चन पूछा था। अब ऐसे मॉडिफाई करके पूछना है कि थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, यहाँ पे ये निकालना पड़े फिर ये निकालना पड़े, डायरेक्टली ना कर पाए। मेरे पास क्वेश्चन क्या दे रखा है, x equals to two plus two minus root three x cube minus one by x cube की वैल्यू बतानी है कि क्या होगी, ठीक है। अगर मेरे पास ध्यान से समझना इस पूरे प्रोसेस को, x मेरे पास किसके बराबर हो, अगर a plus B के बराबर हो तो वन बाई एक्स किसके बराबर होगा, ये होगा वन अपॉन में a plus B, और मैं कह सकता हूँ इसे सिंप्लीफाई थोड़ा सा करूंगा, a minus B से ऊपर भी मल्टीप्लाई नीचे भी मल्टीप्लाई, तो वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास a square minus b square और ऊपर आ जाएगा a minus B. यहाँ तक क्लियर है, ठीक। अगर मैं कहूँ इस वाले पार्ट में मेरे पास a square minus b square किसके बराबर हो जाए, वन के बराबर हो जाए, तो मेरे पास क्या हो जाएगा, one by x a minus b हो जाएगा। अब मुझे बताओ x plus one by x की वैल्यू क्या आएगी, क्या ये मेरे पास इन दोनों को जोड़ दूंगा तो वैल्यू टू ए बचेगी, और x minus one by x की वैल्यू क्या आएगी मेरे पास, इन दो इसमें से इसे घटा दूंगा तो मेरे पास वैल्यू क्या बचेगी, ये मेरे पास टू बी बचेगी, मतलब ये वाले पार्ट का ट्वाइस, ठीक। तो अगर मैं इस क्वेश्चन में देखता हूं, आप देखोगे x दे रखा है मुझे x cube minus one by x cube की वैल्यू बतानी है, तो सबसे पहले तो मुझे x minus one by x चाहिए, तभी x cube minus one by x cube बता पाऊंगा। तो x minus one by x की वैल्यू क्या होगी, आप इससे कंपेयर करो, ये मेरे पास टू है, ये मेरे पास माइनस रूट थ्री है, इसका स्क्वायर करूंगा टू का स्क्वायर फोर, रूट थ्री का स्क्वायर करूंगा तीन, a square minus b square one आ रहा है, वन आ रहा है। तो मेरे पास जो वैल्यू होगी x minus one by x की वो क्या होगी, ट्वाइस बी। अब यहाँ पे देखोगे मैंने यहाँ पे x को a plus B माना था, तो इसे a plus B में कन्वर्ट करूंगा तो ये two plus minus root three होगा। तो x minus one by x की वैल्यू क्या हो जाएगी, two into minus two root minus root three. ये रिजल्ट जो मैंने लिखे है ना ये सारा याद रखना, ये दिमाग में होना चाहिए। एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा ना ये मैं यहीं से स्टार्ट करूंगा कि मैंने कहा x की वैल्यू ये है तो x minus one by x कितना होगा, two into minus root three. ये सब algebra की जो अट्ठारह घंटे की वीडियो सब पढ़ा रखा है। तो ये मेरे पास हो जाएगा माइनस टू रूट थ्री, और मुझे x cube minus one by x cube बचाना है, तो ये क्या हो जाएगा मेरे पास, अगर x cube minus one by x x minus one by x अगर v के बराबर होता है तो x cube minus one by x cube होता है v, और यहाँ पे होता है मेरे पास अंदर में we square plus three. तो ये वैल्यू मेरी किसके बराबर हो जाएगी, अगर ये v के बराबर है तो x cube minus one by x cube यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास minus two root three minus two root three का whole square plus three. Answer क्या बनेगा, माइनस टू रूट थ्री और यहाँ पे आठ तिया सॉरी चार तिया बारह और तीन पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस माइनस तीस रूट तीन। क्लियर है? चलूं आगे। देखो क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, x की वैल्यू इसके बराबर दे रखी है, हमें वैल्यू बतानी है x की पावर फाइव प्लस x की power four plus x square plus x divided by x cube की वैल्यू क्या होगी। ठीक है, अब ध्यान से समझना इस चीज को, मैं दोबारा यही चीज समझाने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले तो इस तरह के क्वेश्चन में मुझे क्या दे रखा है, x equal to root two plus one divided by root two minus one दे रखा है। ठीक है, cgl दो हज़ार सत्रह का है, cgl दो हज़ार अठारह में भी ऐसे पूछे गए हैं क्वेश्चन। ठीक है, अगर मैं इसे देखता हूँ, इसे थोड़ा सिंप्लीफाई करो, एक्स क्यूब से डिवाइड कर दूंगा तो मेरे पास क्या बचेगा, एक्स स्क्वायर बचेगा, यहाँ पे मेरे पास एक्स बचेगा, प्लस मेरे पास वन अपॉन में एक्स बचेगा, प्लस मेरे पास वन अपॉन में एक्स स्क्वायर बचेगा। आप ये फॉर्म देखते पहचान जाओगे, तो x square plus one by x square की वैल्यू चाहिए और यहाँ पे मुझे x plus one by x की वैल्यू चाहिए। तो इस तरह के क्वेश्चन में जो मेरा आंसर होता है वो मैं बेसिक से आपको बता रहा हूँ कैसे सोल्व करना है, आपको एंड रिजल्ट याद रखना है और एग्जाम में वही पुट करोगे। अगर मैं यहाँ पे बेसिक करता हूँ, मैं मान लेता हूँ ये मेरे पास x के बराबर है, तो x को मैं a plus B upon में a minus B मान सकता हूँ। ठीक है, तो वन बाई एक्स कितना हो जाएगा, वन बाई एक्स हो जाएगा मेरे पास a minus B upon में a plus B. और अगर मैं कहूँ x plus one by x क्या हो जाएगा, तो आप सोल्व करोगे इसे तो मेरे पास a plus B upon में a minus b plus a minus b upon में a plus B बनता है, और इन दोनों को ऐड कर दूंगा तो ये मेरे पास a square minus b square नीचे, और यहाँ पे a plus B का होल स्क्वायर और माई प्लस में मेरे पास a minus B का होल स्क्वायर। ये फॉर्मूला भी पढ़ा होगा, a plus B का whole square plus a minus b का होल स्क्वायर क्या होता है, twice a square plus b square ये होता है, और डिवाइडेड बाय मेरे पास आएगा a square minus b square.
क्लियर है ये चीज। सिमिलरली अगर इसी फॉर्मूले से आप x square minus one by x square निकालते तो हमारे पास वैल्यू क्या बनती, हमारे पास वैल्यू बनती यहाँ पे, तो ये a plus B का whole square minus a minus b का whole square divided by a square minus b बचता। उस केस में मेरे पास वैल्यू क्या आ जाती, मैं लिख देता हूँ a plus B का whole square minus a minus b का होल स्क्वायर बचता उस केस में, divided by a square minus b square मेरा एज it is आता, और ये वैल्यू हो जाती ए प्लस बी का whole square minus a minus b का होल स्क्वायर होता है फोर ए बी, तो ये हो जाता मेरे पास four a b divided by a square minus b square, ठीक है, जिसमें ऊपर ए प्लस बी था, ठीक। तो यहां से अगर मैं सोल्व करता हूं तो डायरेक्टली x plus Y की वैल्यू निकाल सकता हूँ। ये मेरा पूरा बेसिक पार्ट हो गया जो मैंने समझाया आपको। सिंप्लीफाई करना हमारे लिए आसान हो गया। यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे मेरे पास x plus one by x की वैल्यू कितनी हो जाएगी इस क्वेश्चन में, ये हो जाएगी मेरे पास, ये a है ये b है, तो ट्वाइस इंटू में रूट टू का whole square plus one divided by root two का होल स्क्वायर माइनस वन, तो ये मैं माइनस वन का होल स्क्वायर, ये तो दो प्लस एक तीन, दो इंटू तीन डिवाइडेड बाय मेरे पास आ जाएगा दो माइनस एक एक, और x plus one by x की वैल्यू होगी छः। अगर x plus one by x की वैल्यू मेरे पास इस क्वेश्चन में आ गई छः, तो मेरे पास आगे मैं सोल्व करूंगा x square plus one by x square की वैल्यू क्या आएगी, क्या ये छः स्क्वायर माइनस दो होगी और ये वैल्यू छत्तीस माइनस दो चौंतीस हो जाएगी। तो यहाँ पे ये वाली वैल्यू तो चौंतीस है मेरे पास, और ये x plus one by x की वैल्यू छः है, तो चौंतीस जमा छः कितना हो गया चालीस, चालीस मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, ठीक है। ये बहुत छोटी वैल्यू थी root two plus one divided by root two minus one. अगर एग्जाम में कोई और मुश्किल वैल्यू आ जाती तो हम डायरेक्टली कर सकते हैं इस फॉर्मूले को यूज करके, उसमें फिर थोड़ा मुश्किल पड़ता कि रेशनलाइज पर करके पहले इसके आंसर निकाले, इसे सोल्व करा, फिर आगे बढ़ रहे हैं, ठीक। आगे बढ़ता हूं मैं, जैसे अभी एक और क्वेश्चन आएगा उसमें हम डायरेक्टली यूज करेंगे तो हमारी आसानी कितनी हो जाएगी। मुझे क्या दे रखा है, x दे रखा है root five minus root three divided by root five plus root three, ऐसे y की वैल्यू दे रखी है root five plus root three divided by root five minus root three, ठीक है। रेसिप्रोकल है एक दूसरे का, आप कह सकते हो देखते ही एक्स वाई की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास वन। मुझे वैल्यू बतानी है x square plus y square plus x y divided by x square plus y square minus x y. तो एक्स वाई तो मेरा रिप्लेस कर सकता हूँ वन से, तो मुझे एक्चुअली में वैल्यू किसकी बतानी है, x square plus y square minus plus x y divided by x square plus y square minus x y, यही बतानी है वैल्यू। एक्स वाई की वैल्यू तो वन है तो इसे वन से रिप्लेस भी कर सकते हैं। क्या मैं यहाँ से एक्स प्लस वाई की वैल्यू बता सकता हूँ? अच्छा आप देखोगे ये एक्स है, अगर ये वाई है, वाई क्या है मेरे पास ऑटोमेटिकली वन बाई एक्स ही है, इसका रेसिप्रोकल ही है, तो मेरे पास एक्स प्लस वाई की वैल्यू क्या होगी, या फिर वाई को मैं रिप्लेस कर देता हूँ सीधा वन बाई एक्स से क्योंकि इसका रेसिप्रोकल ही है। तो एक्स की वैल्यू अगर मेरे पास ये है, x plus one by x की वैल्यू क्या होगी, अभी मैंने थोड़ी देर पहले पढ़ाया, ही हो जाएगा ट्वाइस इंटू में this square plus this square, मतलब रूट फाइव का whole square plus root three का whole square divided by root five का whole square minus root three का होल स्क्वायर। क्या एक बार की आंसर निकाल सकते हैं? आप कहोगे पांच जमा तीन आठ दूनी सोलह, और यहाँ पे भाग में कितना आएगा पांच माइनस तीन दो, और ये वैल्यू हो जाएगी मेरे पास आठ। अगर x plus one by x आठ के बराबर है तो x square plus one by x square ये किसके बराबर हो जाएगा, एट स्क्वायर माइनस टू के बराबर, मतलब चौसठ माइनस दो ये हो जाएगा बासठ के बराबर। और यहाँ पे अगर मैं बात करूंगा ये x square plus one by x square, one by x क्या है, वाई है, तो x square plus y square की वैल्यू है। तो आंसर कितना हो जाएगा मेरे पास, ये हो जाएगा बासठ x square plus y square, x y की वैल्यू वन और यहाँ पे बासठ माइनस एक, तो ये हो जाएगा तिरसठ भाग इकसठ। क्लियर है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पार्ट में मूव करता हूं। अब मेरे पास ये क्या दे रखा है यहाँ पे, three x root y plus two y root x divided by this minus this divided by this दे रखा है। ये सेम दे रखा है किसके, रूट एक्स और रूट वाई के। हमें बताना है एक्स और वाई के बीच में कौन सा रिलेशन करेक्ट रहेगा। आप इसे ध्यान से देखो इस इक्वेशन को। ये अगर मैं ए मान लूं किसे, थ्री एक्स रूट वाई को, और अगर मैं बी मान लूं किसे, टू वाई रूट एक्स को, तो मेरे पास क्या बन रहा है ये, क्या मेरे पास a plus b divided by a minus b plus minus में मेरे पास a minus b divided by a plus b वाली फॉर्म बन रही है। आप सोल्व करोगे नीचे क्या आ जाएगा मेरे पास, a square minus b square, और ऊपर क्या बचेगा, ए प्लस बी का whole square minus a minus b का होल स्क्वायर, यही बचेगा। और ए प्लस बी का whole square minus a minus b का होल स्क्वायर क्या होता है, ये होता है फोर ए बी, एक फॉर्मूला होता है। ये मेरे पास a square minus b square, directly simplify करके मैं लिख सकता हूँ, मेरा आंसर क्या बचेगा, ये हो जाएगा फोर इंटू में three x root y into में मेरे पास क्या हो जाएगा, ए बी की वैल्यू क्या है, टू वाई रूट एक्स, ये किसके बराबर मेरे पास three y root three x root y का होल स्क्वायर माइनस मेरे पास टू वाई रूट एक्स का होल स्क्वायर। सोल्व कर लो, मेरे पास वैल्यू कितनी आएगी, चार इंटू तीन इंटू दो, चार तिया बारह दूनी चौबीस, और यहाँ पे मेरे पास एक्स वाई इंटू में रूट एक्स वाई आएगा डिवाइडेड बाई मेरे पास यहाँ पे वैल्यू बचेगी नौ एक्स स्क्वायर वाई माइनस मेरे पास चार वाई स्क्वायर एक्स, और ये किसके बराबर दे रखा है हमें, रूट एक्स वाई के बराबर दे रखा है। तो रूट एक्स वाई से रूट एक्स वाई कैंसिल, मेरे पास क्रॉस यहाँ पे आप देखोगे इन दोनों में एक्स वाई को कॉमन ले सकता हूँ, मेरे पास बचेगा twenty four x y divided by x y common ले लिया, मेरे पास nine x minus four y बचेगा, ये किसके बराबर, वन के बराबर, एक्स वाई से x y cancel, twenty four किसके बराबर, nine x minus four y के। ऑप्शन नंबर मेरा बी करेक्ट हो जाएगा, क्वेश्चन हो गया खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमें इसका कोएफिशिएंट बताना है three minus x minus three y के होल क्यूब का, ठीक है। अच्छा, ए प्लस बी का होल क्यूब क्या होता है, क्या ये मेरे पास a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square होता है, ये पढ़ रखा है। अच्छा, अगर मुझे कोफिशिएंट बताना है x का, तो आप देखोगे अगर मैं इसे कंपेयर करता हूँ a और b से, तो आप कहोगे a की वैल्यू मेरे पास कितनी है, x है, और मेरे पास b की वैल्यू कितनी है, माइनस थ्री वाई है। इस इक्वेशन को कंपेयर करूंगा, मुझे किसका कोफिशिएंट चाहिए, मुझे x, x का कोफिशिएंट चाहिए, मतलब सिंगल x चाहिए, तो वो कब आएगा इन चारों में, ठीक है। मुझे सिंगल a की पावर वन चाहिए, तो a की पावर वन तो यहाँ पे मिलेगी मुझे थ्री ए बी स्क्वायर, वहीं पे मुझे x का कोफिशिएंट मिलेगा। तो आप कहोगे हमें देखना है थ्री ए बी स्क्वायर को, तो तीन इंटू ए की वैल्यू x है, बी स्क्वायर मतलब माइनस थ्री वाई का होल स्क्वायर, तो वैल्यू आ जाएगी मेरे पास थ्री इंटू एक्स इंटू में नाइन वाई स्क्वायर, नौ या सत्ताईस, सत्ताईस वाई स्क्वायर इंटू में एक्स लिख सकता हूँ, तो एक्स का कोफिशिएंट क्या आ गया, सत्ताईस वाई स्क्वायर। तो आंसर क्या होगा मेरा, सत्ताईस y square, option number B. Same type का क्वेश्चन हमें एक और पूछा गया था cgl दो हज़ार उन्नीस टीयर वन में ही। ये वाली वैल्यू मुझे बराबर दे रखी है इसके, हमें p की वैल्यू बतानी है। तो p क्या है मेरे पास, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट, कोफिशिएंट से कोफिशिएंट मैच करके इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। तो मुझे बताना है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या होगा, इस वाले पार्ट में डायरेक्टली ये देख सकता हूँ, ठीक। अगर इसमें एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट बनाना है, आप अगेन कंपेयर करो, a plus B का होल क्यूब आपको पता है, दिमाग में वैल्यू होनी चाहिए वैसे तो, a cube plus b cube plus three a square b plus three a b square. अब मुझे क्या चाहिए, यहाँ पे a की वैल्यू कंपेयर करने पे वन मिल रहा है और b की वैल्यू मुझे मिल रही है माइनस फोर एक्स, ठीक है। मुझे किसका कोफिशिएंट चाहिए, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट चाहिए, वो p है। तो एक्स स्क्वायर मतलब बी स्क्वायर की वैल्यू चाहिए तब एक्स स्क्वायर मिलेगा, और बी स्क्वायर कहाँ पे मिल रहा है, थ्री ए बी स्क्वायर में, तो ये हो जाएगा थ्री इंटू में ए की वैल्यू वन और बी मतलब माइनस फोर एक्स का होल स्क्वायर, तो तीन इंटू चार का स्क्वायर सोलह इंटू में एक्स स्क्वायर, और ये हो जाएगा मेरे पास अड़तालीस एक्स स्क्वायर, ठीक है। और एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है मेरे पास, यहाँ पे अड़तालीस आया है, तो यहाँ पे अगर मैं पूरे को सोल्व करता तो यहाँ पे पी एक्स स्क्वायर अड़तालीस एक्स स्क्वायर होता, तो पी की वैल्यू कितनी होगी मेरे पास, अड़तालीस। कंपेयर करने पे मैं अपना आंसर बता सकता हूँ। क्लियर है क्वेश्चन, वरना पूरा का पूरा सोल्व कर लेते हैं। आप इसमें ये फॉर्मूला लगाते तो आपके पास ये वाला पूरा सिंप्लीफाई करने के बाद वैल्यू क्या बनती, ये बनती one minus sixty four x cube minus twelve x plus p x square, p x की जगह मतलब forty eight x square. Compare करते काटते तो पी की वैल्यू फोर्टी एट आ जाती। A plus b plus c छह के बराबर है, a square plus b square plus c square अड़तीस के बराबर है। हमें इसकी वैल्यू बतानी है कि इसकी वैल्यू क्या होगी। मेरे पास दो इक्वेशन दे रखी है, एक और एक दो, तीन वेरिएबल है, तो एक वेरिएबल की वैल्यू कुछ भी मान सकते हैं। तो मेरे पास c की वैल्यू को क्या कर देता हूँ, जीरो मान लेता हूँ। c को एलिमिनेट करने से फायदा क्या होगा कि a और b में तो देखने की आदत है मुझे क्वेश्चन को, तो मेरे पास क्या बचेगा, ये एलिमिनेट हो गया। A plus B की वैल्यू कितनी, छह, a square plus b square की वैल्यू कितनी मेरे पास, अड़तीस। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अगर c को जीरो कर दिया तो मेरे पास यहाँ पे क्या बचेगा, ये c हट जाएगा, मेरे पास बचेगा ए बी स्क्वायर। यहाँ पे c को जीरो कर दिया तो मेरे पास बचेगा बी ए स्क्वायर, और यहाँ पे c को जीरो कर दिया तो ये जीरो बन जाएगा, यहाँ पे c को जीरो करा ये जीरो। तो मुझे इसकी वैल्यू बतानी है। ए बी कॉमन ले लिया तो मेरे पास बचा ए प्लस बी।
ठीक, ए प्लस बी की तो वैल्यू पता है छः है, तो मेरे पास ये बचा ए बी इंटू में छः, इसकी वैल्यू बतानी है क्या होगी, तो ए बी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। अच्छा कैसे निकालेंगे ए बी की वैल्यू, ए प्लस बी की वैल्यू छः दे रखी है, a square plus b square दे रखा है, रिलेशन है क्या कुछ? हमें पता है अगर मैं इसका स्क्वायर कर दूं तो ये आ जाएगा a square plus b square plus two a b, ये किसके बराबर, छह का स्क्वायर छत्तीस के बराबर। ठीक है, अगर ए बी की वैल्यू निकालनी है, a square plus b square की वैल्यू अड़तीस दे रखी है, प्लस टू ए बी किसके बराबर, छत्तीस के बराबर, अड़तीस घटाऊंगा छत्तीस में तो माइनस दो, तो टू बी की वैल्यू माइनस दो के बराबर और बी की वैल्यू माइनस एक के बराबर। ठीक है, ये टू ए बी है सॉरी, तो ए बी की वैल्यू माइनस एक, तो यहाँ पे माइनस एक इंटू में छः, आंसर कितना आ जाएगा माइनस छः, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। चलता हूं आगे, कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है मैं आपको वो बता देता हूं एक बार, ठीक है, ध्यान से समझना। मैंने कहा x square plus y square plus x y into में अगर मैं मल्टीप्लाई कर देता हूं इसमें x square plus y square minus x y से, तो आप क्या कहोगे, इसे मैं a मान लेता हूं, इसे b मान लेता हूं, तो a plus B ये हो जाएगा a minus B, तो ये क्या बन जाएगा मेरे पास a square minus b square, तो आप कहोगे ये हो जाएगा मेरे पास x square plus y square का whole square minus x y का होल स्क्वायर, और ये सोल्व करोगे तो x square plus y square plus two x y minus x, ये x square plus y square का होल स्क्वायर था, तो x की पावर फोर प्लस वाई की power four plus two x square y square minus x square y square, तो वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, x की पावर फोर प्लस वाई की पावर फोर माइनस प्लस में एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, ये बचेगा। ठीक है, ये वाला पार्ट मेरा किसके बराबर आ गया, ये इसके पार्ट के बराबर आ गया। इसी तरह से अगर मेरे पास कोई भी फॉर्म दे रखी हो, आप क्या कह सकते हो, अगर मैं कहूं x की power two n plus y की पावर टू एन प्लस x की पावर n y की पावर n, इसे मैं किस में गुना करूंगा, अगर मैं इसे गुना करूंगा x की power two n plus y की power two n minus x की पावर n y की पावर n, तो ये बराबर होगा मेरे पास x की power four n plus y की power four n plus x की पावर टू एन वाई की पावर टू एन। ठीक है, n कोई भी वैल्यू ले सकता है, n मेरी एक नेचुरल नंबर की वैल्यू ले सकता है, n कोई भी एक नेचुरल नंबर हो सकता है। नेचुरल नंबर मतलब प्राकृतिक संख्या, मतलब एक दो तीन चार कोई भी वैल्यू ले, सब जगह ये सेटिस्फाई करेगा। क्लियर है? अच्छा, यहाँ पे x को अगर मैं रिप्लेस कर दूं, ठीक है, x को मैं ax भी मान सकता हूं यहाँ पे, या कोई और कलर दे दूं, मान लो मैं यहाँ पे इसे मैं मान लूं ax, ठीक है, x ax के बराबर हो गया पूरा, तो ax की power two n plus a y की पावर टू एन या बी वाई की पावर टू एन, ये मेरे पास प्लस में यहाँ पे ए एक्स की पावर n into में बी वाई की पावर n, ये किसके बराबर हो जाएगा मेरे पास, ये वाला पार्ट मैंने मल्टीप्लाई करा किसके अंदर, ए एक्स की power two n plus b y की power two n minus a x की पावर एन बी वाई की पावर एन, ये किसके बराबर हो जाएगा? आप कहोगे सर यहाँ पे हर जगह आपने x को ए एक्स से रिप्लेस कर दिया, x को मैंने ए एक्स से रिप्लेस करा, y को मैंने बी वाई से रिप्लेस करा, तो यहाँ पे भी x की जगह ए एक्स हो जाएगा और y की जगह बी वाई हो जाएगा। तो यहाँ पे मेरे पास ए एक्स की power four n plus b y की पावर फोर एन और यहाँ पे प्लस एक्स की पावर ए एक्स की पावर टू एन और बी वाई की पावर भी टू एन। ठीक है, ये तब होता है जब हमारे पास यहाँ पे क्या दे रखा हो, इनका कोफिशिएंट में कुछ वैल्यू भी दे रखी हो, एक्स के साथ कुछ एक वैल्यू अटैच कर दी, four x plus three y ऐसा कुछ दे दिया, कोफिशिएंट भी ऐड कर दिए, तो उस केस में हम ये वाला फॉर्मूला भी यूज करते हैं। ठीक है, ये सारी इसी की सिंप्लीफाइड फॉर्म है। अब मेरे पास देखो ये क्वेश्चन है cpo दो हज़ार उन्नीस का, x की power four plus x square y square plus y की पावर फोर इक्कीस दे रखा है, x square plus x y plus y square तीन दे रखा है। हमें इस फोर एक्स वाई की वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। फॉर्मूला अगर आप देखोगे ये एक्स स्क्वायर एक्स की पावर फोर ये किसके बराबर होता है, ये आप कहोगे इसकी पावर आधी कर दो, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पे y square plus x y into में अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा ये x square plus y square minus x y के बराबर होता है। ठीक है, सारी पावर हाफ हाफ करते चलेगा, यहाँ पे प्लस में पहले लिख दिया सारा का सारा, फिर दोबारा लिखेंगे तो यहाँ पे जो एक्स वाई वाला पार्ट है इसे माइनस में लिख दोगे, तो ये मेरा इक्कीस के बराबर दे रखा है। आप इसी क्वेश्चन में देखोगे x square plus x y plus y square की वैल्यू कितनी है मेरे पास, ये वाली वैल्यू तीन के बराबर दे रखी है, तो ये तीन इंटू ये हो जाएगा सत्ताईस इक्कीस के बराबर, और x square plus y square minus x y की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये मेरे पास आ जाएगी इक्कीस भाग तीन सात। ठीक है, अब दो चीज मैं आपको बताने वाला हूं, वो ध्यान रखना। मान लो मेरे पास दो इक्वेशन है, x square plus x y plus y square है, दूसरी equation x square minus x y plus y square. ये मैंने मान लिया, मान लो ये ए के बराबर है, ये मेरे पास बी के बराबर है, इन दोनों को ऐड करूंगा तो क्या आएगा, ये आएगा ट्वाइस में x square plus y square. ठीक है, एक्स वाई कट जाएगा और यहाँ पे मेरे पास वैल्यू बचेगी ए प्लस बी। ठीक है, तो two x square plus y square किसके बराबर, ए प्लस बी के बराबर होता है, ये याद रखना। और अगर मैं इन दोनों को आपस में सब्ट्रैक्ट करूंगा तो मेरे पास टू एक्स वाई की वैल्यू किसके बराबर होगी, ठीक है, तो मेरे पास वैल्यू होगी ये बराबर ए माइनस बी के। क्या ये चीज याद रह जाएगी? अगर ये चीज याद होगी तो एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन को हम सोल्व कर पाएंगे। जैसे मेरे पास क्या दे रखा है, हमें फोर एक्स वाई की वैल्यू बतानी है। अच्छा, अब मुझे x square plus y square minus x y की वैल्यू पता है, x square plus y square plus x y की वैल्यू पता है तीन। ठीक है, तो यहाँ पे ये मैं लिख देता हूँ x square plus y square plus x y तीन के बराबर है, x square plus y square minus x y मेरे पास किसके बराबर है, ये सात के बराबर है। तो एक्स वाई की वैल्यू क्या होगी, यहाँ से इन दोनों को घटा के मुझे पता है टू एक्स वाई की वैल्यू क्या देगा मुझे, तीन में से सात को घटाऊंगा तो माइनस चार देगा। मुझसे फोर एक्स वाई की वैल्यू पूछिए तो इसमें भी दो से गुना, इसमें भी दो से गुना, और ये वैल्यू आ जाएगी माइनस आठ।
क्वेश्चन हो गया खत्म, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। हार्डली पंद्रह सेकंड लगेंगे एग्जाम में इस क्वेश्चन को करने के। आपने जैसे ये वाला पार्ट देखा, ये इक्कीस है, अगर मुझे x square plus x y plus y square बताना है तो क्या कर लेंगे, ये दे रखा है तो यहाँ से मुझे x square plus x y minus x y plus y square की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, और माइनस एक्स वाई की वैल्यू निकालने के लिए मुझे इसको भाग देना पड़ेगा इससे, तो ये मेरे पास इक्कीस भाग तीन ये सात आ जाएगा, और जैसे ही मैंने ये सात देखा तो इसमें से इसे घटाऊंगा तो मेरे पास टू एक्स वाई की वैल्यू आएगी और वो कितना हो जाएगा माइनस चार, और मुझे चार एक्स वाई की वैल्यू बतानी है तो इंटू दो कर दूंगा तो माइनस आठ। ठीक है, एग्जाम में डायरेक्टली करेंगे, अभी बस समझाया कंसेप्ट इसलिए टाइम लगाया। अब मेरे पास ये क्वेश्चन है, जल्दी से फटाफट से आंसर। मेरे पास x की power four plus x square y square plus y की पावर फोर इसके बराबर x square plus x y plus y square इसके बराबर दे रखा है, two x square plus y square की वैल्यू बतानी है। तो सबसे पहले तो मैं क्या निकालूंगा, यहाँ पे x square plus x y plus y square है, x square plus x y minus x y plus y square की वैल्यू क्या होगी, this divided by this, तो इक्कीस भाग दो सौ छप्पन डिवाइडेड बाई मेरे पास तीन भाग सोलह, सोलह से काटूंगा तो ये सोलह, तीन से काटूंगा तो ये सात, आंसर आ गया मेरे पास सात भाग सोलह। ठीक है, अब ये वैल्यू मिल गई, ये वैल्यू मिल गई, इन दोनों को ऐड करने पे मुझे पता है क्या मिलता है, two x square plus y square मिलता है। तो two x square plus y square की वैल्यू क्या हो जाएगी, तीन भाग सोलह जमा सात भाग सोलह, ये हो जाएगा दस भाग सोलह, और आंसर कितना हो जाएगा मेरे पास, दो से काट दो तो पांच भाग आठ। क्वेश्चन हो गया खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ठीक है, ये cgl दो हज़ार अठारह में इसका क्वेश्चन है, इसी क्वेश्चन को देखो कैसे पूछ लिया। फोर पॉइंट सिक्स की पावर फोर, ठीक है, फाइव पॉइंट फोर की power four, twenty four point eight four का स्क्वायर, फोर पॉइंट सिक्स का स्क्वायर, फाइव पॉइंट फोर का square plus twenty four point eight four. आप देखोगे अगर मैं ए मान लूं फोर पॉइंट सिक्स को और बी मान लूं मैं फाइव पॉइंट फोर को, तो ये ए स्क्वायर, ए की पावर फोर, बी की पावर फोर, आप इन दोनों को मल्टीप्लाई भी करोगे तो आप चेक कर सकते हो ए बी की वैल्यू क्या आएगी। यहाँ पे आप इसे कह सकते हो five minus zero point four, five plus zero point four, तो आपका आंसर क्या बचेगा, five minus zero point four into में five plus zero point four, तो ये हो जाएगा मेरे पास five square minus zero point four का स्क्वायर, और ये हो जाएगा मेरे पास पच्चीस minus zero point one six, ये आ जाएगा twenty four point eight four ही। सेटिस्फाई कर रहा है। तो मैं कह सकता हूँ यहाँ पे मेरे पास क्या है, ए की पावर फोर प्लस बी की power four plus A B का होल स्क्वायर दे रखा है, यहाँ पे a square plus b square plus a b दे रखा है, तो ये किसके बराबर, a square plus b square minus a b के बराबर होगा डिवाइड करने पे। तो ये हो जाएगा मेरे पास फोर पॉइंट सिक्स का whole square plus five point four का होल स्क्वायर माइनस मेरे पास क्या हो जाएगा ये twenty four point eight four. क्या यूनिट डिजिट से कर सकते हैं? आप देखोगे यहाँ पे इसकी यूनिट डिजिट मतलब पॉइंट के बाद जो सबसे लास्ट डिजिट है मैं उसकी बात कर रहा हूँ, तो ये वाले डिजिट, ये वाले डिजिट, ये वाले डिजिट, ये वाले डिजिट, तीन डिफरेंट टाइप्स हैं, तो हो सकता है इनमें से आंसर आ जाए। अगर मैच करेंगे तो, तो फिर पूरा बेसिक से कर लेंगे। ठीक है, बेसिक से करने के लिए भी फोर्टी सिक्स का स्क्वायर आपको याद होना चाहिए, कितना होता है टू वन वन सिक्स। ठीक है, इसकी ट्रिक बता रखी है मैंने, जो पचास कैलकुलेशन ट्रिक्स वाली वीडियो, उसमें डिटेल में समझा रखा है। चौवन का स्क्वायर करूंगा तो टू नाइन वन सिक्स आएगा मेरे पास, ठीक है। तो यहाँ पे वैल्यू डायरेक्टली करके भी पूरी वैल्यू से आप निकाल सकते हो, बेसिक से करना है। वरना आप क्या करोगे, यहाँ पे पॉइंट सिक्स है, सिक्स का स्क्वायर करोगे फोर पॉइंट सिक्स का, तो पॉइंट के बाद दो वैल्यू जाएंगी और सिक्स की लास्ट डिजिट क्या होगी, सिक्स का स्क्वायर करने पे छत्तीस होती है तो लास्ट डिजिट आएगी छह। ऐसे ही यहाँ पे सोल्व करूंगा, फाइव पॉइंट फोर का होल स्क्वायर करूंगा तो पॉइंट के बाद दो वैल्यू आएंगी और जो लास्ट डिजिट आएगी चार का स्क्वायर में लास्ट डिजिट होती है छह, तो यहाँ पे आएगा छह। और यहाँ पे माइनस करूंगा तो मेरे पास ट्वेंटी फोर पॉइंट, यहाँ पे मेरे पास लास्ट डिजिट क्या है फोर। तो आप देखोगे छह और छह कितना हो गया बारह, बारह में से चार घटाऊंगा तो आठ, यही आएगा ये, क्योंकि ये प्लस में है, ये प्लस में है, ये माइनस में है। तो लास्ट में मेरे पास यहाँ पे पॉइंट स्पेस, यहाँ पे लास्ट डिजिट आएगी एट। ऑप्शन में चेक करा तो ये वैल्यू हो जाएगी मेरे पास करेक्ट, ऑप्शन नंबर वन। चलूं आगे। अब देखो जैसा मैंने बताया ना कोएफिशिएंट वाली फॉर्म, ये वही बन गया, ठीक है। मेरे पास सिक्सटीन ए की पावर फोर है, मेरे पास thirty six a square b square है, मेरे पास एट्टी वन बी की पावर फोर नाइनटी वन के बराबर, four a square nine b square minus six a b तेरह के बराबर दे रखा है। हमें थ्री ए बी की वैल्यू बतानी है कि थ्री ए बी की वैल्यू क्या होगी। cgl दो हज़ार उन्नीस टीयर वन का क्वेश्चन है। आप डायरेक्टली बताओ मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, टू ए की होल पावर फोर प्लस मैं यहाँ पे अगर इसे देखूँ तो थ्री बी की होल पावर फोर है, ये तो दिख गया मुझे, ये नाइनटी वन भी दिख रहा है। अब क्या मैं इसे टू ए टू ए का होल स्क्वायर इंटू में थ्री बी का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, क्या यही आएगा thirty six a square b square? बिल्कुल आएगा, ठीक। अच्छा अगर मैं यहाँ पे लिखूँ टू, ये फोर ए स्क्वायर है तो ये टू ए का होल स्क्वायर है मेरे पास, प्लस यहाँ पे आप देखोगे मेरे पास नाइन बी स्क्वायर है तो मैं इसे थ्री बी का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, और यहाँ पे मेरे पास ये माइनस में क्या है सिक्स ए बी, इसे लिख सकता हूँ two a into three b, वही है। ये किसके बराबर दे रखा है आपको, दे रखा है थर्टीन के बराबर। अच्छा अगर ये वैल्यू दे रखी है तो आप देखोगे ये फॉर्मूला वही बन रहा है, ए एक्स की power four plus a x square b x square plus b x की पावर फोर किसके बराबर, इसके बराबर। फिर इसकी वैल्यू दे रखी है हमें। अगर मैं डायरेक्टली इससे इसे डिवाइड करता हूं तो मैं कह सकता हूं टू ए का whole square plus two a into में थ्री बी प्लस मेरे पास थ्री बी का होल स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा इक्यानवे भाग तेरह, और ये वैल्यू आ जाएगी मेरे पास सात के बराबर, ठीक है। कौन सा फॉर्मूला लगाया देखो पीछे जाओ, यहाँ पे ये फॉर्मूला जो बताया था ये वही है, एक सेकेंड, हाँ जो यहाँ पे बताया था, जब हम x को किससे रिप्लेस कर रहे थे ए एक्स से, और y को रिप्लेस कर रहे थे बी वाई से, तो हम जो इस सोल्व करके जो वैल्यू निकल के आई थी वही वाला फॉर्मूला मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ।
तो मैंने कहा ये वैल्यू वैल्यू क्या होगी मेरे पास, two a square plus two a into three b plus three b का होल स्क्वायर इसके बराबर आ जाएगा, ये हो जाएगा this divided by this, ठीक। अच्छा, अब मुझे किसकी वैल्यू बतानी है, थ्री ए बी की वैल्यू बतानी है। आप देखोगे ये दोनों इक्वेशन है, ठीक है। नीचे वाली इक्वेशन में से अगर मैं ऊपर वाली इक्वेशन को हटा दूं, ये सेकंड इक्वेशन है, ये मेरे पास फर्स्ट इक्वेशन है, सेकंड में से अगर फर्स्ट को हटाऊंगा तो ये किसके बराबर बचेगा, three b square, three b square cut जाएगा, two a square, two a square cut जाएगा। मेरे पास जो वैल्यू निकल के आएगी वो हो जाएगी यहाँ पे two a into three b six a b, और यहाँ पे ये माइनस माइनस प्लस बन जाएगा तो सिक्स और सिक्स ए बी ये मेरे पास हो जाएगा ट्वेल्व ए बी, और ये किसके बराबर हो जाएगा सेवन माइनस थर्टीन, और ये हो जाएगा मेरे पास माइनस सिक्स के बराबर, ठीक है। हमें थ्री ए बी की वैल्यू बतानी है तो दोनों जगह चार से भाग दे देंगे तो ये माइनस तीन बाय दो और ये वैल्यू मेरे पास कितनी हो जाएगी थ्री ए बी के बराबर। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, क्वेश्चन हो गया खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है मुझे, ए बी इंटू में a minus b plus b c into b minus c plus c a into c minus a दे रखा है, ये किसके बराबर है ये बताना है। क्या कर सकते हैं अगेन इस क्वेश्चन में हम, तीन वेरिएबल हैं, जीरो इक्वेशन है, ठीक है, तीनों वेरिएबल की वैल्यू कुछ भी मान लो, ठीक है। आप चाहो तो इसमें ए को वन मान लो, बी को टू मान लो, सी को माइनस वन मान लो या सी को जीरो मान लो। आंसर जो आएगा वो तीनों ऑप्शन में सेटिस्फाई करना चाहिए, कोई भी वैल्यू अपनी मर्जी से एज्यूम कर सकते हो। तो मैंने क्या करा, ए को वन, बी को टू और सी को जीरो करके देख लो या तो। तो जैसे ही मैंने सी को जीरो करा तो मेरे पास क्या हो जाएगा, ये पूरा जीरो बन गया, ठीक है। यहाँ पे भी ये भी पूरा जीरो बन गया, मेरे पास बचा a b into a minus b. A b into a minus b की फॉर्म में चेक करना है, डायरेक्टली कर लो, वरना वैल्यू पुट करके देखनी है, वैल्यू पुट करके देख लो, एक ही बात है। तो मैंने कहा a b into a minus b बचा है, सी को जीरो करते ही इसे छोड़ देते हैं, a b a minus b में चेक कर लेते हैं, अगर फिर भी दिक्कत आई तो कर लेंगे। जैसे ही मैंने यहाँ पे सी को जीरो करा, यहाँ पे सी को जीरो करा, तो मेरे पास क्या बचा, ये बचा माइनस ए बी और यहाँ पे बचा मेरे पास बी माइनस, ठीक है। माइनस को अंदर ले जाऊंगा तो मेरे पास ये a b a minus b बचा, पहली कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। दूसरा रख लो, अब यहाँ पे मेरे पास क्या है, मैंने सी को जीरो करा तो ये जीरो हो गया मेरे पास, ये जीरो हो गया, तो ये मेरे पास minus a b a minus b ये दे रखा है, तो ये तो नहीं चाहिए मुझे, ठीक है। मुझे a b a minus b चाहिए, minus a b a minus b नहीं चाहिए। अगर यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे सी को जीरो कर देता हूँ, तो सी को देखो जीरो करने का मतलब ये होता है हमें ए बी में काम करने की आदत होती है हमेशा, ठीक है। ए सी में तो कभी काम नहीं करते हम, या मतलब ए सी में पढ़ाते हैं वो चीज अलग है, बैठते हैं ए सी में, लेकिन हम जब क्वेश्चन सोल्व कर रहे होते हैं ए प्लस बी में ही तो फॉर्मूला पढ़ते हैं ना, ए प्लस बी का whole square a square plus b square plus two a b, या हम ये फॉर्मूला पढ़ते हैं ए प्लस सी का होल स्क्वायर क्या होगा, a square plus c square plus two a c, ये तो नहीं पढ़ते हम, ये बी की फॉर्म में। तो इसलिए जनरली मैं सी को एलिमिनेट करता हूँ हमेशा, जिससे कि कंडीशन मेरी आसान हो जाए थोड़ी। अब जब पहले सी को एलिमिनेट करते हैं, फिर बी को, फिर ए को, तो ये ए में काम करना सबसे आसान होता है। ऐसे एक्स वाई जेड में एक्स में काम करना सबसे आसान होता है, आदत पड़ी होती है, ठीक। तो यहाँ पे हमने करा, यहाँ पे मल्टीप्लाई करूंगा माइनस ए बी, मेरे पास यहाँ पे ए माइनस बी आएगा, ठीक है। मुझे प्लस का a b a minus b चाहिए था तो ये भी कट गया, और यहाँ पे अगर सी को जीरो करूंगा तो ये minus a b a plus b, तो ये भी मेरा गिवन इक्वेशन के बराबर नहीं है, तो ऑप्शन नंबर ए ही सेट बैठ रहा है, यही आंसर हो जाएगा, ठीक।
ये मैंने करा, एग्जाम में अगर आ रहा है हमारे पास cgl टीयर टू का क्वेश्चन है दो हज़ार अठारह का, तो हम ऐसे कर सकते हैं। वरना बेसिक क्या होता है मेरे पास, ये A B A minus B है plus B C B minus C plus C A C minus B C minus A. ये डायरेक्ट फॉर्मूला होता है किसका, ये साइक्लिक अगर आपने फैक्टर्स पढ़े हो तो ये होता है मेरे पास minus A minus B into में बी माइनस सी इंटू में सी माइनस ए, ठीक है। ये इसका फॉर्मूला होता है। अभी सारे फॉर्मूला दिखा दूंगा साइक्लिक वाले क्या होते हैं। तो ये डायरेक्ट एक फॉर्मूला होता है, फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है। आपको लूसेंट की मैथ्स की जो बुक आती है उसमें मिल जाएगा, और और भी बुक्स हैं जिसमें अवेलेबल है ये फॉर्मूला, ठीक है। मैंने भी पहले एक बार algebra की आइडेंटिटी रिवाइज कराई थी आपको सारी की सारी एक वीडियो के अंदर, तीस मिनट की वीडियो है, उसमें भी मैंने ये फॉर्मूला आइडेंटिटी बताई थी। तो ये इसके बराबर होता है। आप देखोगे यहाँ पे अगर मैं माइनस को अंदर ले जाऊँ तो मेरे पास बन जाएगा ये, इस वाले में अंदर ले गया माइनस को तो बी माइनस ए, और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास बी माइनस सी हो जाएगा सी माइनस ए, जो कि हमारे पास ऑप्शन नंबर ए दे रखा है, ठीक है। तो थोड़ा सा फास्ट ही चल रहा हूँ मैं, जिससे कि सारी चीज़ें आपकी जल्दी जल्दी कवर होती रहे। तो ये मेरे पास इसके बराबर हो जाएगा। ये साइक्लिक फैक्टर्स है, याद करना चाहो याद कर लो। साइक्लिक फैक्टर्स का मतलब क्या है, साइकिल में चलेंगे। जैसे मैंने कहा ए बी और सी, ये क्या बनाएंगे साइकिल, ए के बाद बी, बी के बाद सी, सी के बाद ए, ऐसे ही चलता रहेगा। तो यहाँ पे मैंने देखा A square A square A ये ले लिया तो बी और सी की बारी आएगी बी माइनस सी। फिर मैंने क्या करा बी स्क्वायर ले लिया तो फिर मेरी बारी आएगी सी माइनस ए की। फिर मैंने सी स्क्वायर ले लिया तो फिर बारी किसकी आएगी ए माइनस बी की। ये किसके बराबर, यहाँ पे फिर again A minus B, A से बी पे गए, फिर बी से सी पे जाएंगे बी माइनस सी, फिर सी से ए पे जाएंगे। बस यहाँ पे ध्यान रखना ये माइनस का साइन आएगा। यही ये था एक एक प्रॉपर्टी ऐसी जो हमने अभी क्वेश्चन में करी, ये था B C into B minus C. B C ले लिया, इसमें से बी में से सी को घटाया, फिर सी ए ले लेंगे, सी में से एक को घटाएंगे, फिर ए बी ले लेंगे, ए माइनस बी करेंगे, तो ये भी किसके बराबर होता है, ये भी बिल्कुल सेम माइनस में A minus B into B minus C into में सी माइनस ए के बराबर होगा। फिर तीसरा है मैंने ए को लिया B square minus C square, फिर बी को लिया C square minus A square, फिर सी को लिया A square minus B square. यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे माइनस का साइन नहीं आएगा, यहाँ पे यहाँ पे माइनस का साइन था, यहाँ पे नहीं आएगा, ये होगा A minus B into B minus C into C minus A, ठीक है। याद रख सकते हो तो याद रख लेना, एग्जाम में क्वेश्चन बनेगा डायरेक्ट तो डायरेक्टली कर पाओगे, जैसे ये वाला क्वेश्चन अचानक से आ गया था एग्जाम में। कुछ और इंपॉर्टेंट फॉर्मूला होते हैं जो मैं आपको एक बार बता देता हूँ। एक फॉर्मूला होता है मेरे पास a plus B plus C का होल स्क्वायर, जो होता है A square plus B square plus C square plus two A B plus B C plus C A, ठीक है, आपने सबने पढ़ा होगा। एक फॉर्मूला होता है मेरे पास A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ये बराबर होता है half ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर, ठीक है। अगर एक चीज बताओ, अगर ये वाला पार्ट मेरे पास जीरो के बराबर हो जाए, जस्ट इन केस ये मेरे पास जीरो के बराबर हो जाए, तो इसका मतलब ये वाला पार्ट भी जीरो के बराबर होगा, और अगर ये वाला पार्ट भी मेरे पास जीरो के बराबर होगा तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि जो ए माइनस बी का होल स्क्वायर, ये तो पॉजिटिव वैल्यू देगा, ये भी पॉजिटिव वैल्यू देगा और ये भी पॉजिटिव वैल्यू देगा। तीन पॉजिटिव वैल्यू का सम मेरा जीरो के बराबर है, तो ये भी जीरो होगा अपने आप में, ये भी जीरो होगा और ये भी जीरो होगा। तो मैं कह सकता हूँ ए माइनस बी का होल स्क्वायर जीरो के बराबर, तो ए माइनस बी मेरा जीरो के बराबर होगा, तो ए की वैल्यू बी के बराबर। सिमिलरली यहाँ से कहूंगा बी माइनस सी मेरा जीरो के बराबर होगा, तो बी की वैल्यू किसके बराबर, सी के बराबर। अगर ए बी के भी बराबर, सी के भी, बी सी के बराबर, तो मैं कह सकता हूँ equals to B equals to C होगा। तो मैंने कहा अगर ये वाला पार्ट मेरा जीरो के बराबर हो गया तो मेरे पास A equals to B equals to C आएगा, ये मेरा एंड रिजल्ट होगा। या फिर A equals to B equals to C दे दिया तो ये वाला पार्ट जीरो बन जाएगा। क्लियर है? इसी में थोड़ा सा ये याद रख लेना। अगली प्रॉपर्टी क्या होती है मेरे पास, फिर प्रॉपर्टी आती है A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. ये बराबर होता है मेरे पास A plus B plus C, A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ठीक है। तो ये वाला पार्ट लिखा है मैंने और यहाँ पे आगे A plus B plus C. अब ये वाला पार्ट इसके बराबर भी होता है तो यहाँ से भी रिप्लेस कर सकता हूँ। ये होगा मेरे पास A plus B plus C, ये हो जाएगा हाफ इंटू में ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर, ठीक है। और ऐसे ही ये एक और प्रॉपर्टी के बराबर होता है, ये बराबर होता है A plus B plus C. ये होगा मेरे पास, अगर A square plus B square plus C square की वैल्यू इस वाले फॉर्मूले से निकाल के रिप्लेस कर दूं यहाँ पे, तो वैल्यू आ जाएगी मेरे पास a plus b plus c का whole square minus three A B plus B C plus C A. तीनों पार्ट्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। अच्छा, अगर जस्ट इन केस मुझे ये वाला पार्ट बना दे जीरो, क्वेश्चन में मुझे यहाँ पे कह दे A cube plus B cube plus C cube minus three A B C zero के बराबर है, तो मैं कहूंगा मेरे पास दो केस बनेंगे, या तो ये जीरो बने या ये जीरो बने, ठीक है। अगर ये जीरो बन गया तो हमने अभी देखा ये जब जीरो होता है तो किसके बराबर, ए मेरा बराबर होता है बी के और मेरा बराबर होता है सी के। तो ये दो केस में बनेगा, एक तो मेरे पास अगर ये जीरो हो, अगर ये जीरो हो रहा है तो A equals to B equals to C के बराबर होगा। अगर मेरा ये वाला पार्ट जीरो हो गया तो मैं कहूंगा A plus B plus C किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर होगा। तो दो केसेस में मेरे पास A cube plus B cube minus C cube zero के बराबर होता है, sorry A cube plus B cube plus C cube minus three A B C zero के बराबर, या तो A plus B plus C zero या फिर A equals to B equals to C, ठीक है। दोनों चीजें याद रखनी है।
इस क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, a plus b plus c equals to five के बराबर है, a square plus b square plus c square सत्ताईस, a cube plus b cube plus c cube एक सौ पच्चीस। हमें वैल्यू बतानी है फोर ए बी सी की क्या होगी। तो कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, क्वेश्चन देखते हैं हमें पता चल जाएगा कि ए बी सी हमारा सिर्फ एक ही फॉर्मूले में आता है, ये आता है a cube plus b cube plus c cube minus three a b c. ये किसके बराबर होगा, ये बराबर होगा a plus b plus c, और यहाँ पे होगा मेरे पास a square plus b square plus c square minus a b plus b c plus c a, यही फॉर्मूला है। अच्छा, यहाँ पे मुझे a cube plus b cube plus c cube की वैल्यू पता है, a plus b plus c की भी वैल्यू पता है, a square plus b square plus c square की वैल्यू भी पता है। इसकी वैल्यू मुझे नहीं पता, ठीक है, और इसकी वैल्यू मुझे ए बी सी की निकालनी है। तो कहीं ना कहीं मुझे ये वैल्यू अब फाइंड आउट करनी है कि ये वैल्यू मिल गई तो मेरा क्वेश्चन आसान हो जाएगा। तो क्या आपको पता है a plus b plus c, a square plus b square plus c square, और यहाँ पे इस वाली वैल्यू को यूज करते हुए हमारे पास एक फॉर्मूला बनता है। फॉर्मूला क्या होता है, हमारे पास फॉर्मूला होता है a plus b plus c का होल स्क्वायर, जो कि बराबर होगा a square plus b square plus c square plus twice a b plus b c plus c a. अच्छा, मुझे ये वाली वैल्यू फाइंड आउट करनी है, तो फिलहाल मैं इसे x से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। तो मैं कह सकता हूँ ये टू एक्स मेरा किसके बराबर हो जाएगा, a square plus b square plus c square की वैल्यू ट्वेंटी सेवन है, और यहाँ पे a plus b plus c का होल स्क्वायर किसके बराबर है, पांच का स्क्वायर पच्चीस के बराबर हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ से इसे घटा दूंगा सत्ताईस में से तो माइनस दो, और दो से भाग दे दूंगा तो माइनस एक किसके बराबर हो जाएगा, एक्स के बराबर। यहाँ पे माइनस क्या कर दूंगा, एक पुट कर दूंगा तो यहाँ पे ये प्लस का वन बन जाएगा, इधर जाके minus minus one plus one, और यहाँ पे a square plus b square plus c square ये है मेरे पास सत्ताईस, और यहाँ पे a plus b plus c की वैल्यू पाँच है, और यहाँ पे a cube plus b cube plus c cube एक सौ पच्चीस minus three a b c. Solve हो गया क्वेश्चन। यहाँ से ए बी सी की वैल्यू निकाल के यहाँ पे फोर ए बी सी की वैल्यू बता देंगे। अच्छा, यहाँ पे सिंप्लीफाई करूंगा तो अट्ठाईस पंजे एक सौ चालीस हो जाएगा, और एक सौ चालीस यहाँ पे एक सौ पच्चीस इधर जाके सब्ट्रैक्ट हो जाएगा, ये वैल्यू बचेगी मेरे पास minus three A B C की, और आप देखोगे ये माइनस ये प्लस पंद्रह बचेगा minus three A B C, तो ए बी सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, क्या ये वैल्यू मेरे पास माइनस पाँच आ जाएगी। हमें वैल्यू की फोर ए बी सी की बतानी है तो चार से गुना कर देंगे और आंसर कितना आ जाएगा मेरे पास माइनस का बीस। ये मेरा इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर होगा, option number D correct, B A correct हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन हो गया यहाँ पे खत्म। अच्छा, एक चीज और देखो आप, ये पहली बार एस एस सी ने इस वैल्यू पे क्वेश्चन पूछा है, ठीक है, ये रिसेंट का ही क्वेश्चन है। अगर आपको a plus b plus c कहीं पांच दिख जाए, a square plus b square plus c square सत्ताईस के आसपास दिख जाए, तो ये किस वैल्यू पे सेटिस्फाई करेगा आप देखोगे। अगर मैं इनमें से एक वैल्यू को माइनस वन मान लूँ, एक वैल्यू को वन मान लूँ और एक वैल्यू को फाइव मान लूँ, ठीक है, सिमिलर सी इक्वेशन है तीनों के तीनों, यहाँ पे प्लस का साइन है, ठीक है, बस यहाँ पे पावर चेंज हो रही है ए की, बी की और सी की। यहाँ पे a plus b plus c, a square plus b square plus c square है, a cube plus b cube plus c cube है ना। तो इसमें किसी भी एक की वैल्यू माइनस वन, एक की वैल्यू वन और तीसरे की वैल्यू पांच ले लोगे तो ये इक्वेशन सेटिस्फाई कर जाएगी, ठीक है। जैसे मैंने सोल्व करा, जैसे इन तीनों को ऐड करूंगा पांच आ जाएगा, यहाँ पे स्क्वायर करके ऐड करूंगा तो ये वन का स्क्वायर वन, पांच का स्क्वायर पच्चीस और माइनस वन का स्क्वायर कितना वन, तो यहाँ पे वैल्यू आ जाएगी सत्ताईस। और यहाँ पे अगर मैं पुट करूंगा माइनस वन का होल क्यूब माइनस वन, पांच का होल क्यूब एक सौ पच्चीस और वन का होल क्यूब करूंगा तो प्लस वन, तीनों को ऐड करूंगा तो वैल्यू आ जाएगी एक सौ पच्चीस, ठीक है। तो ये इस पे सेटिस्फाई करता है। तो इन केस अगर सेम वैल्यू पे दोबारा क्वेश्चन बनाया जा रहा है तो आपका थोड़ा काम बच जाए, टाइम बच जाएगा एग्जाम में, आप डायरेक्टली पुट कर पाओगे। लेकिन पहली बार कर रहे हो तो दिखेगा नहीं एकदम ये वैल्यूज। ऐसे ही एसएससी इस तरह के क्वेश्चन में एक वैल्यू पे और बहुत क्वेश्चन पूछता है, आपको दे देगा a plus b plus c equals to nineteen. जब भी आपको a plus b plus c nineteen दिखे तो मैक्सिमम केसेस में जो क्वेश्चन बनता है एसएससी जो बना रहा है वो बनाता है इसमें से एक की वैल्यू आपकी नाइन होगी, एक की वैल्यू फोर होगी और एक की वैल्यू सिक्स होगी। जनरली इनमें से किसी ना किसी वैल्यू पे सेटिस्फाई कर रहा होगा, एक की वैल्यू नौ, एक की वैल्यू चार और एक की वैल्यू छह, ठीक है। काफी बार पूछ चुका है ये वाले पे, इन वैल्यूज पे तो कम से कम बीस, कम से कम आठ या नौ बार पूछा होगा क्वेश्चन, ठीक है। आप देखोगे पिछले तीन साल के अंदर ही, तो ये याद रख लेना, टाइम बच जाएगा एग्जाम में, जल्दी आंसर आ जाएगा। चलें आगे। अब देखो ये क्वेश्चन cpo दो हज़ार उन्नीस में पूछा गया था। हमें x cube plus y cube minus three x y z की वैल्यू बतानी है। एक्स वाई जेड की वैल्यू हमें दे रखी है ये, ठीक। अच्छा, अगर मैं इसे सोल्व करता हूँ तो मेरे पास ये किसके बराबर होगा, हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z किसके बराबर हो जाएगा, x plus y plus z. और यहाँ पे कौन सा फॉर्मूला बेस्ट रहेगा आगे, या तो मैं x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x रखूँ, या फिर मैं उसे ये भी लिख सकता हूँ one by two x minus y का whole square plus y minus z का whole square plus z minus x का होल स्क्वायर। ये फॉर्मूला लगा सकते हैं यहाँ पे। आप देखोगे यहाँ पे ये तीनों वैल्यूज बहुत पास पास है, इसलिए मैंने ये फॉर्मूला लगाया जिससे कि सोल्व करने में दिक्कत ना आए, वरना इसका स्क्वायर करना बहुत मुश्किल पड़ता है बेसिक से करता तो, राइट। अच्छा, अब इन तीनों को ऐड करना है तो x plus y plus z, इन तीनों का सम कितना हो जाएगा, आप देखोगे सीधा सीधा ये फाइव पॉइंट फाइव तीनों जगह अगर है तो मेरे पास तीनों ऐड करने के बाद मेरे पास वैल्यू बन जाएगी यहाँ पे सिक्सटीन पॉइंट फाइव और उसके बाद point zero one, point zero two, point zero seven, तो वन बन जाएगा। तो कहीं ना कहीं सिक्सटीन पॉइंट सिक्स बनेगा ये ऐड होने के बाद, इंटू में वन बाई टू। अब यहाँ पे मुझे x minus Y करना है तो इसमें से ये घटा दूं तो मेरे पास क्या बचेगा, minus zero point zero one का होल स्क्वायर। फिर इसमें से ये घटा दूंगा, y minus Z करूंगा तो वैल्यू आ जाएगी मेरे पास प्लस माइनस का मेरे पास बचेगा यहाँ पे जीरो पॉइंट जीरो फाइव का होल स्क्वायर, और नेक्स्ट पार्ट में z minus x करूंगा तो मेरे पास बचेगा जीरो पॉइंट जीरो सिक्स का होल स्क्वायर।
क्लियर। अब इसे सोल्व कर लो, ये तो मेरे पास एट पॉइंट थ्री आ गया और यहाँ पे वैल्यू कितनी बचेगी, zero point zero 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 one plus zero point zero zero two five plus zero point zero zero three six, यही बनेगी वैल्यू। अच्छा चारों ऑप्शन दे रखे हैं, आप देखो डिजिटल सम लगाना चाहो तो नहीं लगा सकते क्योंकि फाइव वन सिक्स फोर सब में दे रखा है तो सबका डिजिटल सम बराबर है। मेन खेल का है पॉइंट का कि पॉइंट कितनी वैल्यूज के बाद आएगा, हमें वो चेक करना है। अच्छा सबसे पहले एक चीज बताओ, अगर मुझे इसे सिंप्लीफाई करना होगा मैं क्या कर सकता हूँ, क्या ऊपर नीचे टेन की पावर फाइव से मल्टीप्लाई कर दूं? टेन की पावर फाइव से मल्टीप्लाई करने का मतलब ये देखो चार जीरो यहाँ पे, एक जीरो यहाँ पे, ठीक है, एक पॉइंट यहाँ पे, पॉइंट के बाद एक वैल्यू यहाँ पे, चार वैल्यू, सारा हट जाएगा। मेरे पास क्या आ जाएगा, ये टेन की पावर फाइव अंदर मल्टीप्लाई होगा तो ये बनेगा एट्टी थ्री और यहाँ पे बचेगा one plus twenty five plus thirty six divided by ten की पावर फाइव। एक बार की में सिंप्लीफाई हो गया ना। अब इन तीनों को ऐड कर दूंगा तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास, छत्तीस और पच्चीस इकसठ और एक बासठ, तिरासी इंटू में बासठ है, ठीक है, डिवाइडेड बाय टेन की पावर फाइव है। अब यहाँ सारी वैल्यूज अगर सेम दिख रही है तो आप कह सकते हो सर तिरासी इंटू बासठ करोगे तो ये फाइव वन फोर सिक्स ही बनेगा, तो five one four six divided by ten की पावर फाइव होगा और आंसर कितना आ जाएगा, पांच जीरो है तो पॉइंट के बाद पांच वैल्यू आएगी, zero point zero five one four six. Option number मेरा डी करेक्ट हो जाएगा, क्वेश्चन हो गया खत्म। ठीक, चलें आगे। अब ये वाला क्वेश्चन है सी एच एस एल दो हज़ार उन्नीस टीयर वन का क्वेश्चन है ये। अब इस क्वेश्चन को अगर मैं बेसिक से सोल्व करता हूं तो कैसे सोल्व करूंगा, आप देखोगे यहाँ पे क्या है, ए की power one by three, B की पावर वन बाई थ्री और सी की पावर वन बाई थ्री। हमें a plus B plus C की पावर सिक्स चाहिए, तो सबसे पहले तो इसे a b और c में ब्रेक करना पड़ेगा, a plus B plus C की वैल्यू चाहिएगी और उसके बाद उसकी पावर सिक्स करनी पड़ेगी, राइट। अब इसके लिए क्या मैं a की पावर वन बाई थ्री को x मान सकता हूँ, b की पावर वन बाई थ्री को y और c की पावर वन बाई थ्री को z। अगर x plus y plus z मेरा जीरो के बराबर हो गया तो क्या मेरे पास x cube plus y cube plus z cube बराबर हो जाएगा थ्री एक्स वाई जेड के, अभी बताया थोड़ी देर पहले। तो हम कह सकते हैं x cube किसके बराबर है, क्या ये a के बराबर होगा, y cube क्या b के बराबर होगा और z cube क्या c के बराबर होगा, और ये मेरे पास बराबर हो जाएगा थ्री एक्स वाई जेड मतलब थ्री ए की power one by three, b की पावर वन बाई थ्री और c की पावर वन बाई थ्री। या फिर मैं कह सकता हूं ये बराबर हो जाएगा थ्री ए बी सी की whole power one by three, three बाहर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब मुझे a plus B plus C का होल क्यूब चाहिए, तो ये होल क्यूब क्या हो जाएगा, ये होल पावर सिक्स चाहिए तो पावर सिक्स कर दूंगा तो थ्री और यहाँ पे ए बी सी की पावर वन बाई थ्री की होल पावर क्या हो जाएगी सिक्स। तीन की पावर छह निकालनी है, देखो आपको पता है तीन का स्क्वायर कितना होता है, नौ होता है, और अगर छह निकालनी है तो मुझे इसका क्यूब करना पड़ेगा और नौ का क्यूब कितना होता है सेवन ट्वेंटी नाइन, तो यहाँ आ गया सेवन ट्वेंटी नाइन। अब देखोगे एबीसी की पावर वन बाई थ्री है, इंटू सिक्स करूंगा, एबीसी की one power one by three into में पावर सिक्स कर रहा हूं तो यहाँ पे ये ऐसे होगा और ये वैल्यू बचेगी एबीसी की होल पावर टू, और इसे मैं कह सकता हूँ a square b square c square, तो ये हो जाएगा a square b square c square. ये मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर हो गया, इसका बेसिक वर्जन हो गया। इसी तरह का एक और क्वेश्चन पूछा गया था, ये थोड़े नए फॉर्मूले पे है, क्यूब वाले पे, ये वाला क्वेश्चन ट्राई करो।
ठीक। अच्छा, अगर जैसे ये वाला क्वेश्चन आपके दिमाग में आ सकता है, सर वैल्यू पुटिंग मेथड से भी तो कर सकते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। मेरे पास एक इक्वेशन है, तीन वेरिएबल हैं, दो वेरिएबल की वैल्यू कुछ भी एज्यूम करके क्वेश्चन को सोल्व कर ले, ठीक है, कर सकते हो, लेकिन बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। इसके लिए रिकमेंडेड यही है कि आप बेसिक से क्वेश्चन को सोल्व करो, वो ज्यादा बेस्ट रहेगा as compare to value putting method, ठीक। चलूं आगे, बाकी वैल्यू पुटिंग मेथड से अगर ट्राई करना ही चाहते हो <clears throat> तो क्या कर सकते हैं हम इसमें, आप कह सकते हो सर सी को जीरो बना लेते हैं, ट्राई करके देखते हैं एक बार। सी को जीरो मान लिया हमने तो मेरे पास आ जाएगा ए की पावर वन बाई थ्री, ये बराबर हो जाएगा माइनस बी की पावर वन बाई थ्री के, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कर दूंगा मैं, अगर a की पावर वन बाई थ्री b की पावर माइनस बी की पावर वन बाई थ्री के बराबर, दोनों साइड क्यूब कर दो, तो मैं कह सकता हूं a किसके बराबर होगा, ये मेरे पास माइनस बी के बराबर हो जाएगा। और यहाँ पे अगर मैं पुट करता हूँ a equals to minus b और c को जीरो पुट करूंगा तो ये तो मेरा जीरो बन जाएगा और ये जीरो की पावर सिक्स आएगा। चार ऑप्शन में अगर आप चेक करोगे तो हर ऑप्शन में जैसे ही आप c को जीरो करोगे सारे ऑप्शन जीरो बन जाएंगे, तो सेटिस्फाई नहीं करेगा, ठीक है। इस तरह से आप अलग अलग वैल्यूज पर ट्राई करोगे तो और ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो मैंने दो मेथड बताई, या तो आप डिग्री मेथड से कर लो, ठीक है, और पावर सिक्स से देख लो तो आपको ऑप्शन नंबर बी दिख जाएगा, वरना बेसिक से कर लोगे तब भी आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास यहाँ पे क्या दे रखा है, x plus Y की power one by three, z plus y की पावर वन बाई थ्री और बराबर दे रखा है माइनस x plus Z की पावर वन बाई थ्री, बिल्कुल सेम टाइप का ही है। हमें x cube plus y cube plus z cube की वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। क्लियर। अच्छा, इसे सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे चार ऑप्शन भी दे रखे हैं कि कौन सा ऑप्शन बेस्ट बैठेगा, ठीक। अच्छा, यहाँ पे होल पावर तो कुछ नहीं है ना, तो मैं कोई कह नहीं सकता कि जो मेरा आंसर होगा परफेक्ट पावर ये होगा, परफेक्ट पावर छह होगा, परफेक्ट पावर तीन होगा, नहीं कह सकते कुछ भी, क्योंकि यहाँ पे क्या है होल पावर कुछ नहीं दे रखा, अलग अलग पावर्स है, तो बेसिक से सोल्व करना पड़ेगा। वैल्यू पुटिंग मेथड ट्राई करोगे फिर से फंस जाओगे इस क्वेश्चन में, इससे अच्छा है बेसिक से करो, ठीक। बेसिक से करेंगे, देखो ये मेरे पास अगर इधर चला जाएगा तो मेरे पास क्या बनेगा, ये बनेगा x plus Y की power one by three plus z plus y की पावर वन बाई थ्री और प्लस x plus Z की पावर वन बाई थ्री और ये किसके बराबर, जीरो के। अच्छा, अगर पावर वन बाई थ्री है और यहाँ पे मुझे पावर थ्री में की फॉर्म में चाहिए तो मुझे पावर को एलिमिनेट करना पड़ेगा, ठीक है। ये कम से कम x plus Y पे फॉर्म में चाहिए, ये z plus Y की फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। इसके लिए क्या करूंगा, अगेन जैसे पिछले क्वेश्चन में करा था, मैं इसे a मान सकता हूं, इसे b मान सकता हूं और इसे c मान सकता हूं। मैं कह सकता हूं a plus b plus c अगर जीरो के बराबर है तो a cube plus b cube plus c cube three a b c के बराबर होगा। तो यहाँ पे अगर आप इसे सोल्व करोगे तो मेरे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, मेरे पास यहाँ पे वैल्यू बनेगी इसका क्यूब a का क्यूब तो x plus Y आ जाएगा, प्लस यहाँ पे y plus Z आ जाएगा और यहाँ पे मेरे पास x plus z आ जाएगा, ये बराबर हो जाएगा थ्री ए बी सी के, मतलब थ्री यहाँ पे x plus Y की power one by three, y plus z की पावर वन बाई थ्री और यहाँ पे x plus z की पावर one by three, ठीक है। इसकी whole power one by three लिख दो, तीनों मल्टीप्लीकेशन में है तो बात एक ही है, है ना। अब यहाँ पे इसे ऐड करूंगा तो मेरे पास क्या बनेगा, ये क्या, ये मेरे पास two x plus y plus z आ गया, ठीक। अच्छा यहाँ पे अगर ये x plus y plus z इतना आ गया तो इस टू को नीचे भी ले जा सकता हूँ, मैं कह सकता हूँ x plus y plus z की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास, ये हो जाएगा थ्री बाई टू और ये आ जाएगा मेरे पास x plus y, y plus z और यहाँ पे आ जाएगा z plus x, इसकी whole power one by three. Clear है। अब हमें क्या बताना है, हमें वैल्यू बतानी है x cube plus y cube plus z cube के इसकी होल वैल्यू, ठीक। और हमारे पास आंसर आप देखोगे एक्स वाई जेड की फॉर्म में दे रखा है, x plus y, y plus z, z plus x, x plus y, y plus z, z plus x और एक्स वाई जेड। देखो एक तो आप इसका क्यूब करना है, हमें ये चीज समझ आ गई कि मुझे क्या करना पड़ेगा, इसका क्यूब करना पड़ेगा, ठीक है, तभी जाके कहीं ना मुझे x cube y cube z cube मिलेगा। अच्छा अगर x plus y, y plus z और जेड प्लस एक्स की फॉर्म में आंसर चाहिए तो हमने एक फॉर्मूला और पढ़ा होता है, हमने फॉर्मूला पढ़ा था x plus y plus z का होल क्यूब क्या होता है, ये होता है x cube plus y cube plus z cube plus three x plus y, y plus z और जेड प्लस एक्स, ठीक है। अब जब यहाँ पे इन दोनों का क्यूब करूंगा तो ये power one by three eliminate हो जाएगी मेरे लिए, तो simple x plus y, y plus z, z plus x की फॉर्म में बचेगा। तो इस वाले पार्ट को x plus y, y plus z और जेड प्लस एक्स को मैं फिलहाल यहाँ पे कैपिटल वाई से डिनोट कर रहा हूं, तो मैं कहूंगा ये मेरे पास कैपिटल वाई की पावर वन बाई थ्री है। इन तीनों को अगर मैं होल क्यूब कर दूंगा तो वैल्यू क्या बचेगी मेरे पास, ये बचेगा x cube plus y cube plus z cube, जिसकी वैल्यू निकालनी है, प्लस थ्री और इसका होल पावर वाई, ये किसके बराबर हो जाएगा मेरे पास, थ्री बाई टू का होल क्यूब करूंगा तो वैल्यू आ जाएगी मेरे पास ये ट्वेंटी सेवन बाई एट, और यहाँ पे अगर मैं इसका one by three into three करूंगा तो ये मेरे पास सिर्फ वाई बचेगा, और यहाँ पे सोल्व कर लोगे तो x cube plus y cube plus z cube की वैल्यू कितनी आ जाएगी, इसमें मुझे तीन घटाना पड़ेगा तो सत्ताईस भाग आठ माइनस तीन करूंगा तो सत्ताईस में से चौबीस घटेगा और मेरे पास वैल्यू बचेगा तीन बाय आठ वाई, ठीक है। और y की वैल्यू क्या है मेरे पास, ये y बराबर है x plus y, y plus z, z plus x के, तो ये बचेगा थ्री भाग तीन भाग आठ x plus y, y plus z और z plus x. ये मेरा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ये बेसिक से करना पड़ेगा आपको, ठीक है। फॉर्मूले सारे के सारे याद होंगे तभी एग्जाम में क्वेश्चंस कर पाओगे, वरना नहीं हो पाएगा। आपका कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए किस तरह से आपको फ्लो में आगे बढ़ना है, ठीक है। जैसे पावर वन बाई थ्री उसे एलिमिनेट करने के लिए क्यूब करना पड़ेगा, फिर आप बेसिक पे पहुंच गए, फिर आपको क्यूब में आंसर चाहिए तो फिर क्यूब करना पड़ेगा, ठीक है। इस तरीके से आप चलोगे तो आंसर आ जाएगा, कंसेप्ट क्लियरिटी होगी तो क्वेश्चन कर पाओगे। चलो आगे, पहली बार इस फॉर्मूले पे एसएससी ने क्वेश्चन पूछा है chsl दो हज़ार उन्नीस में, उससे पहले नहीं पूछते थे इस फॉर्मूले पे क्वेश्चन, ठीक है। एक सिंप्लीफिकेशन में इस फॉर्मूले पे क्वेश्चन आया, एक ये वाला क्वेश्चन आया, तो बस दो क्वेश्चन आए।
अब देखो मेरे पास क्या दे रखा है यहाँ पे, this cube plus this cube plus this cube equals to three, this this this. हमें वैल्यू बतानी है एक्स की वैल्यू क्या होगी। चलो अगर मैं इसे ए कंसिडर कर लूं, इसे बी कंसिडर कर लूं, इसे सी कंसिडर कर लूं, तो ये मेरे पास थ्री इंटू में ए, यहाँ पे ये बी है और यहाँ पे मेरे पास ये सी है। तो क्या ये मेरे पास फॉर्मूला बन रहा है a cube plus b cube plus c cube equals to three a b c. और अगर ये थ्री ए बी सी के बराबर है तो दो तरीकों से ये हो सकता है मेरे पास, या तो मेरा a equals to b equals to c हो, या फिर मेरे पास a plus b plus c equals to zero. देखो ये वाली कंडीशन भी हो सकती है, ये वाली कंडीशन भी। अभी यहाँ पे अगर मेंशन नहीं कर रखी कि कौन सी कंडीशन है तो आपको ये वाली कंडीशन लेनी होगी, क्योंकि इस वाली कंडीशन में आपको x की एक सीधी सादी वैल्यू मिल जाएगी। तीनों को ऐड करना है, तीनों पार्ट को ए बी सी को, और उसे जीरो के इक्वल करोगे x की वैल्यू आ जाएगी। अगर आप ये वाली कंडीशन यूज भी करते हो तो आप देखोगे आपका रिजल्ट मैच नहीं करेगा मैक्सिमम क्वेश्चंस में जो एग्जाम में पूछे जाएंगे। दोनों कंडीशन से एक बार ट्राई करके देखते हैं। पहले तो मैं इस वाली कंडीशन पे जाऊंगा, सबसे पहला मेरा टारगेट यही कंडीशन रहेगी एग्जाम में, ठीक। तो मैंने कहा तीनों को ऐड करूंगा तो मेरे पास क्या आएगा, three x minus seven plus three x minus eight plus three x minus six plus six equals to zero के बराबर होगा। Three x three x three x nine x हो गया, माइनस आठ माइनस सात माइनस पंद्रह प्लस का छह है तो माइनस नौ बचेगा मेरे पास, और ये किसके बराबर, जीरो के बराबर। एक्स की वैल्यू नौ भाग नौ एक आ जाएगी। क्या एक ऑप्शन में है, है तो ये मेरा आंसर हो गया। अब इसे कोई डिनाई नहीं कर सकता कि एक ऑप्शन गलत है। सबसे पहले ये वाला मेथड यूज करना। अब इसमें तो कुछ नहीं करना था, इन तीनों को सम करना था, सेकंड्स लगी होंगी मुझे एग्जाम में। जैसे ही ये फॉर्म देख ली मुझे क्या करना है, इन तीनों को ऐड करना है। ऐड करेंगे, पहले एक्स वाला फॉर्म ऐड करेंगे, three x three x three x nine x minus seven minus eight minus fifteen plus nine minus nine, मेरे पास nine x minus nine zero के बराबर। ओरली कर सकते हैं, बस एग्जाम में लिखना होगा तो ये लिखना होगा आपको इस क्वेश्चन के लिए। हार्डली दस से पंद्रह सेकंड में इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। और बहुत बार पूछे गए हैं इस फॉर्म पे क्वेश्चन। अब दूसरा क्या हो सकता है, मैंने कहा अगर यही वाली फॉर्म दे रखी है तो A equals to B equals to C भी हो रखा है, इस पे भी एक क्वेश्चन आ रखा है, वो भी देखेंगे अभी। तो इस केस में क्या होता है, मेरे पास थ्री एक्स माइनस सेवन बराबर होना चाहिए मेरा किसका, थ्री एक्स माइनस एट के। और आप देख सकते हो जैसे three x minus seven three x minus eight के कभी बराबर हो सकता है क्या? आप इसे सोल्व करोगे आपके पास क्या आ जाएगा, zero equals to one, that is not possible. Three x से थ्री एक्स काट दो, माइनस से माइनस कट गया, सेवन इक्वल्स टू एट आ जाएगा वरना, या फिर इधर ले जाओगे तो जीरो इक्वल्स टू वन आ जाएगा, that is not possible. इसका मतलब ये वाली कंडीशन ट्रू नहीं है। आप चाहो तो चेक कर सकते हो, जरूरत नहीं है, एग्जाम में आपको यही कंडीशन लगानी है मैक्सिमम क्वेश्चंस में, अनलेस क्वेश्चन में कोई कंडीशन गिवन ना हो, ठीक। चलो आगे। अब देखो मेरे पास क्वेश्चन क्या दे रखा है, अब इसे घुमा के कर दिया, मतलब यहाँ पे three x minus plus one का होल क्यूब है, एक्स माइनस थ्री का होल क्यूब है, four x four minus two x का होल क्यूब है, प्लस सिक्स इंटू में three x plus one, x minus three और x minus two equal to zero दे रखा है। हमें वैल्यू बतानी है कि एक्स की वैल्यू क्या होगी, ठीक है। अच्छा अब हम इसे अगर मैं ए मान लूं, इसे बी मान लूं, इसे सी मान लूं, जब भी क्यूब दिखे तो आप ऐसे ही मान लिया करो। ये a cube plus b cube plus c cube तो दिख रहा है, अगर मैं इसे इधर ले जाता तो आप देखते हैं मेरे पास माइनस में six three x plus one x minus three और x minus two है, ठीक है। अब यहाँ पे three x plus one a as it is दिख रहा है, x minus three b as it is दिख रहा है, c यहाँ पे फोर माइनस टू एक्स है और यहाँ पे x minus two दे रखा है, तो चेंज करना पड़ेगा। अच्छा, हमारे पास थ्री ए बी सी की फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है ना, तो इसे मैं थ्री इंटू माइनस टू में ब्रेक कर सकता हूँ और इस माइनस टू को अगर मैं इधर मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मेरे पास बचेगा three three x plus one x minus three और यहाँ पे माइनस टू मल्टीप्लाई कर दिया तो ये मेरे पास बन जाएगा फोर माइनस टू एक्स। क्या यही वाली फॉर्म आ गई? और मैं कह सकता हूँ ये थ्री ए बी सी के बराबर आ गया, सेटिस्फाई कर रहा है, मतलब a plus b plus c zero के बराबर होगा, मतलब हमारे पास three x plus one plus x minus three plus four minus two x किसके बराबर, जीरो के बराबर, ठीक है। ये क्वेश्चन में दिख जाएगा आपको, आपको ये पूरा चेक करने की भी जरूरत नहीं है। अगर ऐसा क्वेश्चन बनता है तो हमारे पास यही इक्वेशन बनेगी, इसमें कोई चेंज आएगा नहीं। क्लियर हो गया ये पॉइंट। अब आगे बढ़ते हैं, इसे अगर मैं सोल्व करता हूं तो मेरे पास क्या आ जाएगा, थ्री एक्स यहाँ पे है, ये प्लस वन है, three x plus x minus two x, तो four x minus x two x बचेगा, plus one minus three minus two है, माइनस टू प्लस फोर है मेरे पास, तो प्लस टू बचेगा। ये किसके बराबर, जीरो के बराबर, टू एक्स की वैल्यू माइनस टू और एक्स की value minus one, minus one is my right answer, option number A correct हो जाएगा। सारे के सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के, chsl दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है ये भी। अब मेरे पास देखो क्वेश्चन आ गया ये, ठीक है, दो हज़ार अठारह का क्वेश्चन है ये cgl का। थ्री एक्स माइनस वन का whole cube, four x minus three का whole cube, two x plus one का होल क्यूब, ये इसके बराबर दे रखा है। दिख रहा है ए क्यूब बराबर है किसके, b plus b cube plus c cube बराबर दे रखा है मुझे थ्री ए बी सी के, ठीक है। सेम फॉर्म दिख रही है। हमें वैल्यू किसकी बतानी है, हमें क्या रखा है, एक्स मेरा वन बाई थ्री के बराबर नहीं है, तो एक्स की वैल्यू बताओ क्या होगा, ठीक। तो हम क्या करते हैं, देखो मैंने कहा कि दो चीजें होती हैं, या तो a plus b plus c zero के बराबर या a equals to b equals to c। अब ये x इन्होंने वन बाई थ्री के बराबर नहीं दे रखा, तो कौन सी फॉर्म से आएगा आपको चेक करना पड़ेगा। यहाँ पे मैंने कहा सबसे पहले हम ये वाला फॉर्मूला लगाते हैं, a plus b plus c equals to zero. तो अगर मैं इन तीनों को ऐड कर दूंगा तो मेरे पास वैल्यू क्या आएगी, three x plus four x seven x plus two x nine x, minus one minus three और प्लस वन, तो माइनस थ्री बचेगा और ये जीरो के बराबर। और मैं कह सकता हूँ यहां से सोल्व करेंगे एक्स की वैल्यू तीन भाग नौ मतलब एक भाग तीन। क्वेश्चन में कह रहा है ये इसके बराबर नहीं है, मतलब ये वाली फॉर्म नहीं लेनी, अब हमें ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, क्वेश्चन में एक्सप्लिसिटली मेंशन्ड है, ठीक है। अब ये फॉर्मूला यूज करोगे तो आप देखोगे three x minus one equals to four x minus three equals to two x plus one. कोई सा भी दो यूज कर लो आपका आंसर आ जाएगा, या तो ये दोनों यूज कर लो या ये दोनों यूज कर लो। अगर मैं इन दोनों को यूज कर लेता हूँ पहले दोनों को, तो मेरे पास क्या बचेगा, आपका हो गया यहाँ पे फोर एक्स थ्री एक्स है, तो इधर जाके एक्स बचेगा और ये माइनस थ्री है, इधर जाके प्लस का थ्री बन जाएगा, तो ये बचेगा टू, एक्स की वैल्यू आ गई टू, ठीक है। आप चाहो तो अब इन दोनों से भी चेक कर लो, आंसर टू ही आएगा आपका। फोर एक्स माइनस थ्री अगर आप किसके बराबर रख देते हो टू एक्स प्लस वन के, तो भी मेरे पास फोर एक्स में टू एक्स घटाऊंगा तो two x, three plus one four और एक्स की वैल्यू टू, ठीक है। तो सेटिस्फाई कर रहा है, तो हमारे पास क्या होगा, ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें ये वाली फॉर्म पूछ ली, अच्छा, अगर हमें दे देता है यहाँ पे जैसे ये three x minus one, four x minus three और यहाँ पे दे देता टू एक्स प्लस वन, इन तीनों को कह देता कि ये सारे के सारे हमारे क्या है, नेचुरल नंबर्स हैं। तीनों के तीनों नेचुरल नंबर्स हैं। नेचुरल नंबर्स क्या होंगे, प्राकृतिक संख्या है, मतलब ये वन से स्टार्ट होंगे, वन टू थ्री फोर, कहां तक जाएंगे, इनफाइनाइट तक। ठीक है, अगर ये मेंशन कर रखा होता क्वेश्चन के अंदर तो कौन सा केस लेते हम हम उस केस में ये वाला केस लेते। क्यों? क्योंकि अगर नेचुरल नंबर है तो पॉजिटिव होंगे और तीनों का जब मैं सम करूंगा वो कभी भी जीरो के बराबर नहीं आएगा, क्योंकि ए भी पॉजिटिव होगा उस केस में, बी भी पॉजिटिव होगा क्योंकि ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव होगा। तो अगर ये केस देते थे मुझे तब भी मैं क्या आता, मुझे ये वाला केस लगाना पड़ता और मेरा आंसर आ जाता। ठीक है, नेचुरल नंबर्स के केस में ये होता मेरे पास। चलो आगे, अब देखो हमारे पास ये अलग तरह का क्वेश्चन दे गया। हमें क्या रहा है, एक्स वाई जेड क्या है, पॉजिटिव रियल नंबर है, एक्स प्लस वाई का whole square minus z square equals to eight दे रखा है, वाई जेड प्लस वाई का whole square minus x square ten दे रखा है और एक्स प्लस जेड का whole square minus y square सात के बराबर दे रखा है। हमें x plus y plus z की वैल्यू बतानी है। तो हमने देखा तीन इक्वेशन है, तीन वेरिएबल है, तो वैल्यू तो एज्यूम नहीं कर सकते, बेसिक से ही सोल्व करना पड़ेगा। अच्छा, बेसिक से सोल्व करेंगे तो क्या कर सकते हैं, अब अगर x plus y plus z की वैल्यू चाहिए और इस तरह का कुछ भी आपको दिखे एग्जाम में, तो आप क्या कर लिया करो, तीनों इक्वेशन को ऐड करना है आपको कहीं ना कहीं कैसे भी करके कर लो, या तो आप डायरेक्ट ऐड कर लो, अभी डायरेक्ट ऐड करके सोल्व कर लो, या फिर पहले थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो फिर सोल्व कर लो। पहले सिंप्लीफाई करेंगे तो कैसे करेंगे, क्या इसे मैं कैपिटल ए मान सकता हूँ, इसे कैपिटल बी मान सकता हूँ, क्या ये a square minus b square का फॉर्मूला लगेगा और ये a plus b a minus b हो जाएगा, है ना, ये वाला पार्ट। अगर ये हो गया तो मैं कह सकता हूँ ये मेरे पास ए प्लस बी लगाऊंगा तो x plus y plus z और यहाँ पे मेरे पास x plus y minus z, ये किसके बराबर हो जाएगा, ये एट के बराबर। सिमिलरली इसमें भी यही फॉर्मूला लगा दूंगा मैं, तो मेरे पास हो जाएगा ये z plus y plus x और यहाँ पे आ जाएगा z plus y minus x, ये किसके बराबर, ये दस के बराबर। और थर्ड पार्ट में चलूंगा तो मेरे पास हो जाएगा x plus z minus plus y और यहाँ पे आ जाएगा x plus z minus y equals to किसके बराबर, ये मेरा सात के बराबर। तीनों में क्या x y z, x plus y plus z, x plus y plus z common आ रहा है, तीनों इक्वेशन को आप ऐड कर दो तो मेरे पास x plus y plus z किसके बराबर होगा, इन तीनों को ऐड करूंगा आप देखोगे x plus y minus z, x plus y minus x, x plus z minus y, तीनों में एक दो मेरे पास पॉजिटिव आएंगे, यहाँ पे पॉजिटिव x है, यहाँ पे पॉजिटिव x है और एक नेगेटिव x है, तो एक x बचेगा। और ऐसे ही इसमें ये ऐड करूंगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, एक पॉजिटिव y बचेगा और एक पॉजिटिव z बचेगा, और ये किसके बराबर, इन तीनों के सम के बराबर, आठ जमा दस जमा सात ही हो जाएगा पच्चीस। तो x plus y plus z का होल स्क्वायर किसके बराबर हो गया, पच्चीस के बराबर। तो x plus y plus z की वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, प्लस माइनस पांच, यही आएगी। अच्छा, यहाँ पे ऑप्शन में हमें क्या दे रखा है, सिर्फ प्लस पांच दे रखा है, तो ये आंसर हो जाएगा, वरना एक्चुअली में प्लस माइनस पांच दो वैल्यू एग्जिस्ट करेंगे x plus y plus z की। क्लियर है सबको?
ठीक है। और यहाँ पे दो वैल्यू एग्जिस्ट इसलिए भी नहीं करेंगी, यहाँ पे क्वेश्चन में मेंशन कर रखा है x y z positive real number है। अगर ये पॉजिटिव नंबर्स हैं तो इसका मतलब क्या होगा, x भी पॉजिटिव, y भी पॉजिटिव और z भी पॉजिटिव, तीनों पॉजिटिव होंगे तो तीनों पॉजिटिव का सम कभी नेगेटिव तो आ नहीं सकता। तो मेरे पास इस क्वेश्चन का एक्चुअली में आंसर जो होगा x plus y plus z equals to five ही होगा, यही आंसर होगा, माइनस फाइव नहीं होगा। क्लियर। अगर खाली रियल नंबर होता तो दोनों आंसर पॉसिबल होते हैं। अगर आप बेसिक से करते, आप इसे पहले सिंप्लीफाई नहीं करते, पहले आप ऐड कर देते फिर सोल्व करते। मान लो x plus Y को होल स्क्वायर को आपने स्प्लिट कर दिया x square plus y square plus two x y में और माइनस जेड स्क्वायर कर दिया, फिर ऐसे यहाँ पे कर देते, यहाँ पे कर देते, तीनों को ऐड करके तब भी आपके पास फॉर्मूला बनता किसका, x plus y plus z के होल स्क्वायर का। ठीक है, इस तीनों को अगर खोल के आप ऐड कर देते तब भी सेम चीज रहती मेरे पास, तब भी क्वेश्चन को कर सकते थे। तो मल्टीपल तरीके होते हैं क्वेश्चन को सॉल्व करने के, जो आपके दिमाग में पहले आ जाए एग्जाम में उसी फॉर्मूले को, उसी मेथड को आगे लेके जाएं और अपना आंसर निकालें। नेक्स्ट पार्ट में मूव करता हूं। X into में x plus y plus z बीस के बराबर दे रखा है, y into में y plus x plus y plus z तीस के बराबर है और z into में x y plus x plus z ये पचास के बराबर है। हमें two x plus y plus z की वैल्यू बतानी है। तो इसका मतलब क्या है, खाली मुझे x plus y plus z की वैल्यू मिल जाए तो मैं बता सकता हूँ। तीनों में x plus y plus z common आ रहा है तो तीनों इक्वेशन को ऐड कर लो। x y plus z तीनों में कॉमन आ गया, यहाँ पे एक्स्ट्रा क्या है x है, फिर यहाँ पे एक्स्ट्रा क्या है y है, और यहाँ पे एक्स्ट्रा क्या है z है, और ये किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा बीस जमा तीस जमा पचास के। सोल्व करूंगा x plus y plus z का होल स्क्वायर किसके बराबर हो जाएगा, ये मेरा सौ के बराबर हो जाएगा, और x plus y plus z की वैल्यू कितनी हो जाएगी, प्लस माइनस टेन आ जाएगी। अगर x plus y plus z plus minus ten है तो यहाँ पे मेरे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, हमें वैल्यू बतानी है two x plus y plus z की, तो ये होगी वैल्यू टू इंटू में प्लस माइनस टेन और ये वैल्यू हो जाएगी प्लस माइनस ट्वेंटी। देखो हमें क्या दे रखा है यहाँ पे, टू एक्स प्लस वन का whole square plus three y minus two का whole square plus five z minus one का whole square plus alpha square equal to zero. हमें वैल्यू बतानी है एक्स वाई जेड और अल्फा की वैल्यू क्या होगी। ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन नहीं है, लेकिन ये कंसेप्ट को समझाने के लिए मैंने बनाया। अच्छा, क्या एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है? हमें पता है जो स्क्वायर नंबर होता है वो हमेशा क्या होता है, पॉजिटिव होता है या फिर जीरो के बराबर होता है। मान लो मैंने कहा वन, वन का स्क्वायर क्या होगा, वन होगा। माइनस वन का स्क्वायर करता तो भी मेरे पास वन आता। ऐसे ही मैं अगर जीरो का स्क्वायर करूंगा तो जीरो आएगा, माइनस फाइव का स्क्वायर करूंगा तो भी मेरे पास क्या आएगा, प्लस का ट्वेंटी फाइव आएगा। तो मैं कह सकता हूं कोई भी एक perfect square number a square हमेशा क्या होगा, या तो ग्रेटर देन होगा या बराबर होगा जीरो के, कोई भी पॉजिटिव कोई भी नंबर हो मेरे पास, where a is a real number कह सकता हूं।
अगर ए रियल नंबर है तो वो हमेशा या तो जीरो होगा या जीरो से बड़ा होगा अगर उसका स्क्वायर करता हूं। ठीक, तो यहाँ पे अगर इस क्वेश्चन पे आता हूं, मैं ये मिटा रहा हूं, ये ये कंसेप्ट यूज होगा, तो मैं कह सकता हूं किसी भी परफेक्ट स्क्वायर की मिनिमम वैल्यू क्या होगी मेरे पास, जीरो होगी। और यहाँ पे मुझे क्या दे रखा है, एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर फिर प्लस का साइन है, फिर परफेक्ट स्क्वायर नंबर फिर प्लस का साइन, फिर परफेक्ट स्क्वायर नंबर फिर प्लस का साइन, फिर परफेक्ट स्क्वायर नंबर फिर प्लस का साइन, और यहाँ पे जीरो। तो ये सब पे अपनी मिनिमम वैल्यू लेंगे जीरो, तभी ये जीरो के बराबर आ सकता है, क्योंकि अगर जीरो से बड़ी कोई भी वैल्यू ये ले लेते तो उस केस में क्या हो जाता मेरे पास, उस केस में ये जीरो के इक्वल आते ही नहीं कभी भी, क्योंकि अगर मान लो ये वन बन जाता मेरे पास, वन का स्क्वायर ये आ जाता वन, बाकी तो सारे पॉजिटिव, मैं या तो जीरो देंगे या उससे बड़ी वैल्यू देंगे, तो आंसर कभी भी मेरा जीरो नहीं बनता, तो चारों को ही जीरो होना पड़ेगा। और ये उस टाइप की इक्वेशन है जिसमें मेरे पास एक इक्वेशन है और यहाँ पे आपको कितने वेरिएबल दिख रहे हैं, चार वेरिएबल दिख रहे हैं, लेकिन ये सिंगल इक्वेशन सफिशिएंट है चारों वेरिएबल्स की वैल्यू बताने के लिए। तो इसमें वैल्यू पुटिंग मेथड काम नहीं करेगा। अगर आप पुट भी करते हो अपनी मर्जी से किसी की वैल्यू, तो होगा क्या, आपके पास बाकी जो वैल्यू होगी वो कॉम्प्लेक्स वैल्यूज में चली जाएंगी, तो यहाँ पे वैल्यू पुटिंग नहीं यूज कर सकते। तो मैंने कहा ये भी जीरो होगा, ये भी जीरो, ये भी जीरो और ये भी जीरो, तब जाके मेरा आंसर जीरो आएगा। तो मैं कह सकता हूँ टू एक्स प्लस वन भी मेरा जीरो के बराबर है, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस वन बाई टू। फिर मैंने कहा यहाँ पे थ्री वाई माइनस टू भी जीरो के बराबर है, तो वाई की वैल्यू टू बाई थ्री हो जाएगी। और फिर मैं आगे बढ़ा तो five z minus one equal to zero के बराबर है, तो यहाँ पे मेरे पास z की वैल्यू वन बाई फाइव आ जाएगी और अल्फा स्क्वायर जीरो के बराबर है, तो अल्फा की वैल्यू क्या रही होगी, जीरो रही होगी। तो यहाँ पे आप चारों ऑप्शन में चेक कर लो कौन सा ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा है। ऑप्शन नंबर मेरे ख्याल से ये सी सेटिस्फाई कर रहा है, आपका आंसर आ जाएगा। वरना एक वैल्यू भी जैसे आपने मान लो इसकी वैल्यू निकाल ली थी एक्स की, तो एक्स की वैल्यू जैसे ही आप चेक करते एक ही ऑप्शन था जिसमें माइनस वन बाई टू आ रहा था, यही आंसर हो जाता। ठीक है, बस ये समझाने के लिए था कि कंसेप्ट पता होना चाहिए। अब इस पे बेस्ड क्वेश्चन घुमा के बनेंगे एग्जाम में, वो देखते हैं कैसे क्वेश्चन बन रहे हैं आजकल। जैसे मेरे पास क्वेश्चन है ये, क्या मुझे दे रखा है a square plus b square plus c square plus ninety six equals to eight, a plus b plus c minus two c, ये दे रखा है, तो a root a b minus b c plus c की वैल्यू बतानी है। cgl दो हज़ार अठारह टी टू का क्वेश्चन है ये। ठीक, ये उन इक्वेशंस में से है जिसमें आप वैल्यू एज्यूम नहीं कर सकते, बेसिक से सोल्व करना। अब आप देखोगे यहाँ पे क्या होगा, ये स्क्वायर दे रखा है ना, तो कहीं ना कहीं परफेक्ट स्क्वायर नंबर बन सकता है, तीन परफेक्ट स्क्वायर नंबर के सम में कन्वर्ट करना पड़ेगा हमें इसे सोल्व करने के लिए। आप वैल्यू एज्यूम करोगे, मान लो आपने कहा सर आप, मैं आपकी बात नहीं मानूंगा, मैं तो वैल्यू रखूंगा अपनी मर्जी से, एक इक्वेशन तीन वेरिएबल है, मैं क्या कर देता हूँ सी और बी को जीरो बना देता हूँ। सी और बी को जीरो कर दिया आपने, दो वैल्यू की दो वेरिएबल्स की वैल्यू अपनी मर्जी से मान ली, तो मेरे पास बचेगा क्या, मेरे पास बचेगा a square plus ninety six equals to eight a.
आ गया। अगर मैं इधर ले जाऊंगा तो मेरे पास बचेगा a square minus eight a plus ninety six equals to zero. अच्छा ए की वैल्यू निकालोगे तो ए की वैल्यू क्या आएगी, आप कहोगे ए की वैल्यू हो जाएगी मेरे पास, जो फॉर्मूला होता है हमारे पास इक्वेशन होती है a x square plus b x plus c equals to zero. तो इसमें एक्स की वैल्यू क्या होती है, minus b plus minus under root b square minus four a c divided by two a. पढ़ा हुआ है क्वाड्रेटिक इक्वेशन में, तो यहाँ पे पुट करूंगा, इससे कंपेयर करके इस इक्वेशन को कंपेयर करेंगे तो एक्स स्क्वायर का मान क्या कर रहा है, छोटा स्मॉल ए स्क्वायर काम कर रहा है। इसका कोएफिशिएंट क्या है, कैपिटल ए इसका कोएफिशिएंट होगा, ये वन है, इसका माइनस एट है, इसका मेरे पास नाइनटी सिक्स है, नाइनटी सिक्स के बराबर है सी के बराबर। पुट कर दोगे तो माइनस माइनस एट होगा मेरे पास यहाँ पे, plus minus under root b square मतलब माइनस एट का whole square minus four into में नाइनटी सिक्स इंटू में वन डिवाइडेड बाय मेरे पास क्या होगा टू इंटू में ए मतलब वन। यही होगा कंपेयर करने के बाद। अच्छा आप देखो ये रूट के अंदर क्या वैल्यू आएगी मेरे पास, ये sixty four minus four into ninety six, तो क्या ये नेगेटिव वैल्यू आएगी, नेगेटिव वैल्यू रूट के अंदर आएगी। अगर नेगेटिव वैल्यू होगी तो कॉम्प्लेक्स वैल्यू होगी, मतलब रियल वैल्यू नहीं होगी किसी की भी, ए की रियल वैल्यू नहीं बता सकते हम यहाँ पे। तो ये वो केस हो गया जिसमें ये एक इक्वेशन है लेकिन तीनों वेरिएबल्स की वैल्यू इस इक्वेशन से मिल जाएगी, हम वैल्यू एज्यूम नहीं कर सकते। आप करके ट्राई करोगे हर केस में आपको कॉम्प्लेक्स वैल्यूज मिलती रहेंगे, आप कोई भी वैल्यू रख लो ए बी और सी की, एज लॉन्ग एज आप एग्जैक्ट वैल्यू तक नहीं पहुंचते बी और सी की। पॉइंट क्लियर हो गया मेरा। तो इसके जितने भी केसेस हैं हम सारे के सारे अभी देख लेते हैं। अब मैं इसे मिटा रहा हूं, पहले मैं इसे बेसिक से बताऊंगा, फिर कुछ सेकंड लूंगा, बस कुछ सेकंड में आपको ट्रिक से बता दूंगा। ये क्वेश्चन इतना आसान है, पंद्रह सेकंड के अंदर आप इसका आंसर बता सकते हो। चलो पहले ट्रिक बताता हूं मैं आपको। अगर आपको ये क्वेश्चन दे रखी हो ना, इक्वेशन ऐसी दे रखी हो, स्क्वायर वाला सारा कोएफिशिएंट वाला इधर कर दिया, जो ये सिंगल ए सिंगल बी और सिंगल सी आपको अलग दिख जाए, तो यहाँ पे क्या कर लेना, राइट हैंड साइड में स्क्वायर के आपको टू कॉमन लेना है और यहाँ पे क्या कर दो, अंदर ले जाओ four a plus four b minus two को फोर को मल्टीप्लाई करूंगा तो ये माइनस एट सी हो जाएगा मेरे पास, राइट। अब मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं यहाँ पे ए की वैल्यू क्या होगी, आप यहाँ पे ए का कोएफिशिएंट बताओ कितना है, चार है। यहाँ पे ए स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना है, वन है, तो चार भाग एक। अगर मैं यहाँ पे बी स्क्वायर की बी बी की बात करता हूँ, यहाँ पे बी का कोएफिशिएंट कितना है, चार है, बी स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है, एक है। और अगर मैं यहाँ पे सी की बात करता हूँ, यहाँ पे सी का कोएफिशिएंट बताओ क्या है, यहाँ पे माइनस एट है और यहाँ पे सी स्क्वायर का कोएफिशिएंट कितना है, वन। तो ए बी सी की वैल्यू आ गई, यहाँ पे पुट कर दो, अपना आंसर निकाल लो, क्वेश्चन हो गया खत्म। ए बी चार चार है, चार इंटू चार, फिर मेरे पास माइनस बी सी है तो बी चार इंटू में मेरे पास माइनस आठ होगा और प्लस में मेरे पास यहाँ पे क्या होगा, सी ए है तो यहाँ पर माइनस एट इंटू में मेरे पास क्या हो जाएगा, वैल्यू चार हो जाएगी। सोल्व कर लो, ये माइनस प्लस का बन जाएगा मेरे पास, ये तो सोल्व होने के बाद प्लस का बत्तीस, ये माइनस का बत्तीस कट जाएगा, चार इंटू चार बचेगा, रूट से बाहर निकालेंगे तो चार answer, option number A correct हो जाएगा। ये मैंने शॉर्ट ट्रिक से बताया, इसे याद रखना, स्क्रीनशॉट ले लो। अब मैं एक बार इसे बेसिक से सोल्व करके दिखा रहा हूँ कि बेसिक से क्या हो रहा है और उसी में फॉर्म में चेंज होकर आपका ये आंसर बचता है, ठीक है। ये ट्रिक वहीं से आई है, मेरा आपको ट्रिक याद रखनी है, बेसिक नहीं भी याद होगा काम चल जाएगा, एग्जाम में जरूरत नहीं पड़ेगी बेसिक की, ठीक है। बेसिक की जहां जरूरत पड़ेगी वहां मैं बताता रहूंगा।
ठीक। अब देखो मेरे पास बेसिक से करूंगा तो मैं कैसे करूंगा, इस वाले पार्ट को इधर लेके जाना पड़ेगा। मैं कहूंगा ए स्क्वायर वाले सारे एक साथ लिख दो, a square minus eight a आएगा मेरे पास, ठीक है। फिर यहाँ पे plus b square minus eight b आएगा, और यहाँ पे अगर मैं सोल्व करूंगा यहाँ पे प्लस सी स्क्वायर माइनस में प्लस में सिक्सटीन सी आएगा या नहीं आएगा, और ये मेरे पास किसके बराबर हो जाएगा, ये प्लस नाइन्टी सिक्स और ये मेरे पास जीरो के बराबर हो जाएगा, ठीक है, यही है। अब मुझे इसे एक ही फॉर्म में एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर बनाना है, तो कैसे कन्वर्ट करेंगे? आप कहोगे सर कोई भी वैल्यू मान लो x minus Y का होल स्क्वायर या x plus Y का होल स्क्वायर कुछ भी लेते हो, ये किसके बराबर होता है, x square plus y square plus two x y, यही होता है। तो यहाँ पे अगर मैं x plus से कोई कांस्टेंट टर्म है k, उसका होल स्क्वायर निकालता हूं तो क्या होगा, x square plus two k x plus k square होगा। तो मैं इसे यहाँ पे परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करना चाहता हूं, तो किसमें ऐड, क्या ऐड कर दूं, आप यहाँ पे इसे स्प्लिट कर लोगे, आप कहोगे सर ये वैल्यू है ना मेरे पास ए स्क्वायर, तो ऐसे रखो, ठीक है। फिर मैं इसे लिख रहा हूं प्लस, ठीक है, फिर मैं लिख रहा हूं यहाँ पे टू, अंदर क्या बचेगा माइनस फोर ए बचेगा, तो यहां से तो मुझे ए मिलेगा, तो टू इंटू ए इंटू में मैं लिख सकता हूं यहाँ पे माइनस फोर, और प्लस में लिख सकता हूं यहाँ पे माइनस फोर का होल स्क्वायर। ये वैल्यू हो जाएगी या नहीं हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पे माइनस फोर का होल स्क्वायर करा है तो आगे आप प्लस फोर का होल स्क्वायर कर दो, क्योंकि ये वैल्यू आपने अपने आप से एंड करी थी, ऐड करी थी यहाँ पे। तो ये वैल्यू क्या बनेगी मेरे पास, क्या ये मेरे पास ए माइनस फोर का होल स्क्वायर बन जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे प्लस फोर स्क्वायर एक्स्ट्रा है। ऐसे ही यहाँ पे सोल्व करोगे आप सेकंड वाले केस में, तो मेरे पास क्या है यहाँ पे b square minus minus eight b है, तो यहाँ पे मैं प्लस लिख सकता हूँ, प्लस टू इंटू में वैल्यू क्या आ जाएगी मेरे पास, b into में माइनस फोर अगेन आएगा। फिर मैं क्या करूंगा यहाँ पे परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए माइनस फोर का होल स्क्वायर इसमें ऐड कर दिया, और यहाँ पे प्लस यहाँ पे माइनस आएगा ना, एक साइन, एक सेकेंड, ये माइनस होगा ना, क्योंकि plus four square plus minus four का होल स्क्वायर कराए तो हम क्या करेंगे यहाँ पे माइनस में माइनस फोर का होल स्क्वायर इधर ऐड करेंगे। तो मैं यहाँ पे कह सकता हूँ यहाँ पे माइनस में माइनस फोर का होल स्क्वायर ऐड करना पड़ेगा। तो मेरे पास यहाँ पे वैल्यू बचेगी, ये हो जाएगा मेरे पास, ये माइनस फोर ये वाला लिख नहीं रहा अभी, मैं बाद में एक साथ लिख दूंगा। तो ये वैल्यू हो जाएगी मेरे पास b minus four का होल स्क्वायर। और आगे बढ़ेंगे, अगर मैं ऐसे सी वाले के लिए सोल्व करता, मेरे पास ये वाला पार्ट है c square plus sixteen c, अभी इसे छोड़ देते हैं, c square plus sixteen c as it is लिखता हूं मैं। और आप देखोगे यहाँ पे मेरे पास माइनस फोर का होल स्क्वायर है, तो ये माइनस सिक्सटीन दे देगा, यहाँ पे माइनस माइनस फोर का होल स्क्वायर माइनस सिक्सटीन, और ये प्लस नाइन्टी सिक्स किसके बराबर, जीरो के बराबर। ये मेरे पास a minus four का होल स्क्वायर प्लस मेरे पास b minus four का होल स्क्वायर प्लस मेरे पास यहाँ पे देखोगे minus sixteen minus sixteen minus बत्तीस इसमें घटा दूंगा तो प्लस का चौसठ बचेगा, ये सी स्क्वायर प्लस ये सिक्सटीन सी है plus sixteen c plus sixty four.
आप सिक्सटीन सी को कैसे ब्रेक कर सकते हो, आप इसे ब्रेक कर सकते हो टू इंटू में सी इंटू में एट, और इसे ब्रेक कर सकते हो एट स्क्वायर में। आप कह सकते हो ए माइनस फोर का whole square plus B minus four का whole square plus C plus eight का होल स्क्वायर किसके बराबर, जीरो के बराबर। आपके पास वैल्यू क्या आ गई ए की, आप कहोगे ए या तो ये जीरो के बराबर होगा, ये भी जीरो के बराबर होगा और ये भी जीरो के बराबर होगा, तभी ये जीरो के बराबर सकता है, तीनों परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। तो ए की वैल्यू कितनी, ए माइनस फोर जीरो के बराबर, तो ए की वैल्यू फोर। यहाँ पे बी माइनस फोर जीरो के बराबर, तो बी की वैल्यू फोर, और यहाँ पे सी प्लस एट जीरो के बराबर, तो सी की वैल्यू कितनी, माइनस एट। क्लियर हो गया? जो मैंने छोटा तरीका बताया था ये उसी का कॉन्सेप्ट है। यही वैल्यू आई थी एबीसी की मेरी पिछली बार भी, और सेम वैल्यू चाहिए, यहाँ पे पुट कर दो, आंसर निकालो। तो कुछ नहीं करना, मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, अगर सेम वैल्यू आती है, अठारह घंटे वाली वीडियो में भी ये कंसेप्ट सिखाया था मैंने, आपको क्या करना है, राइट हैंड साइड में जो भी पार्ट है इसमें टू को कॉमन ले लो, यहाँ पे बचेगा four A plus four B minus eight C. अब क्या करना है, ए की वैल्यू बताने के लिए फोर है ना, ठीक है, ए का कोफिशिएंट, ए की वैल्यू होगी जो ए का कोफिशिएंट है यहाँ पे चार डिवाइडेड बाई ए स्क्वायर का कोफिशिएंट वो है वन। बी की वैल्यू क्या होगी यहाँ पे, जो बी का कोफिशिएंट है वो डिवाइडेड बाई बी स्क्वायर का कोफिशिएंट वन, और यहाँ पे सी की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे सी का कोफिशिएंट माइनस एट और divided by B C square का कोफिशिएंट वन, ये वैल्यू आ गई। एक लाइन में लिख दिया, यहाँ पे इतना लंबा करा, ठीक है, एग्जाम में ऐसे ही करना आपको एक लाइन में, ठीक है, लंबा करोगे तो फंस जाओगे, ठीक है। अब ये कंसेप्ट जो मैंने बताया है ये आगे भी यूज होता रहेगा, तो आगे बढ़ते रहो, सारे क्वेश्चन सब जल्दी जल्दी करेंगे, ठीक है, सारे प्रीवियस ईयर के लेटेस्ट क्वेश्चन है। जैसे मेरे पास ये क्वेश्चन दे रखा है, A square plus four B square plus forty nine C square plus eighteen equal to this, हमें वैल्यू बतानी है three A plus two B plus seven C की वैल्यू क्या होगी। जल्दी बताओ ए की वैल्यू क्या होगी, यहाँ पे ए का कोफिशिएंट यहाँ पे टू बाहर अपने आप ही दे रखा है, तो ए का कोफिशिएंट माइनस वन है और यहाँ पे ए स्क्वायर का कोफिशिएंट वन। बी की वैल्यू कितनी होगी, यहाँ पे बी का कोफिशिएंट टू दे रखा है, यहाँ पे बी स्क्वायर का कोफिशिएंट फोर है, और यहाँ पे सी की वैल्यू कितनी होगी, यहाँ पे सी का कोफिशिएंट ट्वेंटी एट है, सी स्क्वायर का कोफिशिएंट फोर्टी नाइन है। तो ये तो वन बाई टू आ गया, और इसे सोल्व करोगे तो सात से काटोगे आ जाएगा चार भाग सात। पुट कर दो, आंसर निकाल लो, ये हो जाएगा थ्री इंटू में minus one plus two into में वन बाई टू प्लस, ये सारे पॉजिटिव है ना, ए मेरे पास माइनस वन था, ठीक है, और ये सेवन इंटू में फोर बाई सेवन। सात से सात काटूंगा चार बचेगा, एक बचेगा, और यहाँ पे माइनस तीन, माइनस तीन जमा एक प्लस चार, पांच माइनस तीन दो, ये मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट पार्ट में मूव करता हूं। अब देखो आ गई मिक्स फॉर्म, ठीक है। अब इसमें क्या करना पड़ेगा, थोड़ा बेसिक से करना पड़ेगा, लेकिन मेरे साथ चलना कि बेसिक से करना है तो भी कैसे करना है, जिससे कि एग्जाम में गलती ना हो, एक बार की आंसर निकालें, फिर धीरे धीरे आप शॉर्ट ट्रिक अपने आप बनाओगे इसकी और अपने आप आंसर निकाल लोगे जल्दी से। मुझे क्या दे रखा है, एट एक्स स्क्वायर दे रखा है, वाई स्क्वायर दे रखा है मुझे, minus twelve x minus four x y plus nine equal to zero के बराबर दे रखा है मुझे, fourteen x minus five y. अभी क्या है देखो मिक्स फॉर्म आ गई, यहाँ पे एक्स वाई एक साथ आ गया, ठीक है। पिछले क्वेश्चन में तो एक्स वाई एक साथ नहीं था, एक्स ए बी सी के सारे केसेस अलग अलग दिख रहे थे, यहाँ पे मिक्स हो गया आ गया, मतलब यहाँ पे जो फॉर्म बनेगी हो सकता है टू एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर ऐसा कुछ भी बने मेरे पास। पिछले क्वेश्चन में ये चीज नहीं थी, तो यहाँ पे हमें थोड़ा सावधानी बरतनी पड़ेगी क्वेश्चन को सोल्व करते टाइम।
अब इसे कैसे सोल्व करेंगे ये देखते हैं। अच्छा आप देखो यहाँ पे मेरे पास एट एक्स स्क्वायर है प्लस वाई स्क्वायर है minus twelve x minus four x y plus nine equal to zero. अब इनमें दो स्क्वायर नंबर है ना ये मेरे पास, इनमें वो पकड़ लो जो परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। क्या एट एक्स स्क्वायर एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है? नहीं है, क्योंकि अगर मैं देखता हूं इसे टू रूट टू का एक्स का होल स्क्वायर करना पड़ेगा, ये परफेक्ट स्क्वायर नंबर नहीं है क्योंकि इसकी यहाँ पे एक्स के साथ मेरे पास इंटीजर वैल्यू नहीं दिख रही। क्या वाई स्क्वायर एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है? आप कहोगे वन वाई का होल स्क्वायर है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, ठीक है। कोएफिशिएंट हमारा इंटीजर होना चाहिए जब मैं परफेक्ट स्क्वायर नंबर की बात कर रहा हूँ। जैसे अगर मैं कहूँ मान लो चार एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, दो का होल स्क्वायर है, क्या तीन एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है? नहीं है, क्योंकि ये रूट थ्री का होल स्क्वायर है, ठीक है, यहाँ पे इंटीजर वैल्यू नहीं है अंदर, राइट। तो मैंने कहा यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या चुनना है, लिखते रहो साथ के साथ, कॉपी में नोट कर लेना इस चीज को, परफेक्ट स्क्वायर नंबर को ढूंढो। मैंने देखा परफेक्ट स्क्वायर नंबर यहाँ पे वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर लिख दिया। अब मुझे क्या करना है, वाई की फॉर्म में जितनी भी वैल्यूज है वो लिख दो। वाई के साथ यहाँ पे बस इसमें वाई और आ रहा है तो मैंने लिख दिया यहाँ पे माइनस फोर एक्स वाई। अब क्या करना है, बाकी जो बचा हुआ पोर्शन है वो लिख दो। प्लस मेरे पास एट एक्स स्क्वायर है, एक्स की फॉर्म में जितनी भी वैल्यूज है माइनस ट्वेल्व एक्स है, और फिर मैंने लिख दिया प्लस नाइन, और ये क्या आ गया, जीरो के बराबर आ गया, ठीक। अब इसे परफेक्ट स्क्वायर की फॉर्म में कन्वर्ट करना है, हमें पता है दो पार्ट को परफेक्ट स्क्वायर बनाना पड़ेगा, बाद में सोल्व इक्वेट करके आंसर निकालेंगे। तो ये वाई स्क्वायर तो अपने आप का वाई का होल स्क्वायर है, ये फोर एक्स वाई को क्या लिख सकता हूं मैं, इसे लिख सकता हूं माइनस टू इंटू में वाई इंटू में टू एक्स लिख सकता हूं। और इसे परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, टू एक्स के होल स्क्वायर को दोनों जगह ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे टू एक्स का होल स्क्वायर ऐड कर दिया, यहाँ पे फिर माइनस भी करना पड़ेगा टू एक्स के होल स्क्वायर को एज it is, अपनी मर्जी से थोड़ी ना ऐड कर लूंगा। और फिर मेरे पास क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा एट एक्स स्क्वायर। एक एक स्टेप लिख रहा हूँ, एग्जाम में तो बहुत फास्ट करेंगे। Minus twelve x plus nine equals to zero, ये किसके बराबर, ये मेरे पास y minus two x के होल स्क्वायर के बराबर हो गया। अच्छा ये मेरे पास अगर सोल्व करोगे तो ये मेरे पास माइनस फोर एक्स स्क्वायर, ये प्लस का एट एक्स स्क्वायर, तो प्लस का four eight four x square बचेगा, माइनस ट्वेल्व एक्स है और मेरे पास ये प्लस नाइन है इक्वल टू। अब ध्यान देखो ये है क्या मेरे पास, ये टू इंटू में फोर एक्स इंटू में सॉरी टू इंटू में टू एक्स इंटू में थ्री है या नहीं है। ये फोर एक्स स्क्वायर क्या है, अगर मैं इसे लिखना चाहूँ तो इसे टू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ। टू एक्स का होल स्क्वायर बचेगा, टू इंटू में टू एक्स इंटू में थ्री, ये नाइन क्या है, थ्री का होल स्क्वायर। तो मेरे पास जो फॉर्म बनेगी वो बनेगी y minus two x का होल स्क्वायर प्लस में यहाँ पे वैल्यू बचेगी मेरे पास टू एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर, और ये किसके बराबर आ जाएगा, जीरो के बराबर। अच्छा ये भी मेरे पास जीरो होगा और ये भी जीरो होगा तभी जीरो के बराबर बनेंगे। तो मैं कह सकता हूं y minus two x भी जीरो के बराबर है, तो y equals to two x के बराबर हो गया। और यहाँ पे मेरे पास टू एक्स माइनस थ्री भी जीरो के बराबर है, तो टू एक्स की वैल्यू किसके बराबर, थ्री की, टू एक्स की वैल्यू थ्री के बराबर, तो y की वैल्यू तीन और x की वैल्यू कितनी होगी, तीन भाग दो। पुट कर दो, x की वैल्यू कितनी है, तीन भाग दो, यहाँ पे पुट करूंगा तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, फोर्टीन इंटू में three by two minus five और यहाँ पे y की वैल्यू तीन है, तो यहाँ पे सात या इक्कीस माइनस पंद्रह, ये आंसर दे देगा छः। Six is the right answer. Step सारे के सारे क्लियर हो गए, <clears throat> क्वेश्चन को कैसे सोल्व करना है। अब देखो यहाँ पे एक एक चीज मैंने लिख के बताई, समझाई, तो टाइम लगा है क्वेश्चन को सोल्व करने में। जब आप एग्जाम में कर रहे होगे इतना टाइम नहीं लगेगा। आप क्वेश्चन को देखने के बाद जो ये सारा मेथड लिखा है ना मैंने, मैक्सिमम तीस सेकंड के अंदर आप अपनी एक्स और वाई की वैल्यू पे पहुंच जाओगे, ठीक है। बस आपको प्रोसेस पता होना चाहिए, पकड़ना कैसे है, कहां से क्वेश्चन को सोल्व करना स्टार्ट करना, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट क्वेश्चन करूंगा, आप देखना थोड़ी फास्ट करेंगे उसे। इस टाइप का एक ही क्वेश्चन था क्या यहाँ पे, एक सेकंड दो मुझे। देखो ये भी बिल्कुल सेम टाइप का क्वेश्चन है, हमें x plus Y की वैल्यू बतानी है इसे सोल्व करने के बाद कि क्या होगी, ठीक। तो मेरे पास ये पूरा का पूरा पार्ट दे रखा है सोल्व करना। सबसे पहले हमने क्या करना है, सबसे पहले परफेक्ट स्क्वायर नंबर को चुनना है। मैंने कहा ये four y square perfect square number है, two x square perfect square number नहीं है। तो फोर वाई स्क्वायर को मैंने इधर लिखा, तो मैं इसे टू वाई का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ। वाई वाले सारे पार्ट एक साथ लिखो, वाई यहाँ पे आ रहा है बस यहाँ पे, तो प्लस फोर एक्स वाई होगा। फिर उसके बाद मेरे पास आगे क्या बढ़ेंगे, यहाँ पे मेरे पास टू एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे मेरे पास माइनस सिक्स एक्स है और मेरे पास plus nine equal to zero, ठीक। अच्छा अब आप सोल्व करोगे इसे, आगे कैसे सोल्व करेंगे, इसे परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए टू वाई का होल स्क्वायर है, यहाँ पे फोर एक्स है, तो मैं इसे लिख सकता हूँ two into two x into में वाई। तो यहाँ पे मुझे perfect square two y into में एक्स, ठीक है, तो यहाँ पे टू वाई दे रखा है, तो टू वाई आ गया, इंटू में मुझे एक्स की जरूरत है यहाँ पे, मतलब मुझे परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए एक्स स्क्वायर की जरूरत पड़ेगी। तो इस एक्स एक्स स्क्वायर को जो मुझे चाहिए वो मैं कहां से ले सकता हूँ, ये टू एक्स स्क्वायर है, यहां से ले सकता हूँ या नहीं ले सकता। तो मैंने कहा इसे एक्स स्क्वायर कर दो और यहाँ पे मेरे पास क्या बचेगा, यहाँ पे बचेगा प्लस एक्स स्क्वायर, बन गया। ये एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर में स्प्लिट हो गया। आप देखोगे ये भी अपने आप में एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर बन चुका होगा, तभी क्वेश्चन सोल्व हो पाएगा, वरना नहीं होगा इस तरीके से। तो मैंने कहा ये मेरे पास वैल्यू बन जाएगी two y plus x equal का होल स्क्वायर, और ये बन जाएगा किसका, आप देख के बता सकते हो ये वैल्यू मेरे पास x minus three का होल स्क्वायर है, ठीक है। दिमाग तो नहीं लगाना इसे चेक करने के लिए, ठीक है। आप इस वरना इसे ब्रेक कर लो, ये हो जाएगा टू इंटू में एक्स इंटू में थ्री, यही है सिक्स एक्स। तो मेरे पास ये एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर है, ये जीरो के बराबर। तो आप कहोगे या तो ये जीरो के बराबर या ये जीरो के बराबर, अगर मतलब ये दोनों जीरो के बराबर होंगे तभी आंसर जीरो मिलेगा मुझे। तो यहां से इसे जीरो के बराबर रखूंगा तो एक्स की वैल्यू आ गई तीन, और यहाँ पे एक्स की वैल्यू रखूंगा तीन, तो वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, वाई की वैल्यू आ जाएगी माइनस तीन बाय दो। यहाँ पे पुट कर दोगे x plus Y की वैल्यू बतानी है तो तीन प्लस माइनस तीन बाय दो, ये वैल्यू आ जाएगी मेरे पास तीन तीन बाय दो, ये बचेगा answer. Option number one point five दे रखा है तो one point five is the right answer. Clear हो गया। बस आपको शुरुआत कहां से करनी है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर ढूंढना है, वहां से शुरुआत करनी है। अगर शुरुआत सही होगी क्वेश्चन में दिक्कत नहीं आएगी, शुरुआत गलत ले लोगे तो समझ नहीं आएगा कैसे करना है क्वेश्चन सोल्व।
अब ये वाला क्वेश्चन है, इस टाइप के बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है, सेकंड्स में आंसर आते हैं इनके भी, डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड है। आप देखोगे यहाँ पे मेरे पास क्या दे रखा है, फोर्टी रूट फाइव का whole cube minus three root three y का होल क्यूब, और यहाँ पे ये वाला पार्ट इंटू में ये वाला पार्ट। आपने एक फॉर्मूला पढ़ा होता है a cube minus b cube, जो कि बराबर होता है ए क्यूब माइनस बी इंटू में a square plus b square plus a b, ये फॉर्मूला पढ़ा होता है। क्या वही फॉर्मूला यहाँ पे लग रहा है? अगर मैं इसे ए मान लूं तो आप क्या होगे, ये किसका होल क्यूब है? आप कह सकते हो यहाँ पे देखो, अगर मैं कंपेयर ही कर रहा हूं इस फॉर्मूले से, तो क्या ये ए के बराबर होगा ये वाला पार्ट, क्या ये बी के बराबर होगा ये वाला पार्ट, ठीक है, ए माइनस बी, और ये ऐसे चल रहा होगा। आप देखोगे यहाँ पे ये क्या, ये ए है तो क्या ये ए क्यूब है ये वाला part, two root five x का होल क्यूब करोगे क्या forty root five x cube ये आएगा। तो मैं कह सकता हूँ यहाँ पे forty root five x cube को टू रूट फाइव एक्स का होल क्यूब है। अच्छा, अगर मैं three root three y cube की बात करूं, क्या ये रूट थ्री वाई का होल क्यूब है, बी का होल क्यूब है, तो माइनस मैंने कहा ये थ्री रूट थ्री वाई का होल क्यूब है, ये किसके बराबर आ गया, ये मेरे पास two root five x minus root three y into में ए स्क्वायर, मतलब इसका स्क्वायर करना पड़ेगा, टू रूट फाइव एक्स का होल स्क्वायर प्लस मेरे पास रूट थ्री वाई का whole square plus two root five x into में रूट थ्री वाई, यही आएगा। अच्छा, ये तो मेरे पास सेम रहेगा, सोल्व करने के बाद यहाँ पे बन जाएगा forty root five x cube minus three root three y cube equals to two root five x minus root three y. ये किसके बराबर, पांच का रूट पांच का स्क्वायर पांच इंटू चार बीस x square plus three y square, और यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास टू रूट पंद्रह एक्स वाई। क्या कंपेयर कर सकते हैं इस वाले पार्ट को और इस वाले पार्ट को जो हमारे पास निकल के आया है? ठीक है, मैं ऊपर वाले पार्ट को नीचे वाले पार्ट से कंपेयर करूंगा तो मेरे पास वैल्यू क्या निकल के आएगी। आप कहोगे सर ये वाला पार्ट सेम है इस वाले पार्ट के इनटू में, ये वाला पार्ट सेम है इस वाले पार्ट के, तो ये वाला पार्ट सेम होगा इस वाले पार्ट के। कंपेयर कर लो, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है ए, तो ए की वैल्यू कितनी हो गई बीस, ठीक है। यहाँ पे वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या है सी, तो सी की वैल्यू कितनी हो गई तीन, और यहाँ पे एक्स वाई का कोएफिशिएंट कितना है, यहाँ पे मेरे पास टू रूट फिफ्टीन है, यहाँ पे बी है, तो बी की वैल्यू कितनी हो गई टू रूट फिफ्टीन। यहाँ पे आंसर सोल्व करके वैल्यू पुट कर दो, अंडर रूट में b square plus c square minus a square की वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। आ, ठीक है, तो यहाँ पे b square plus c square, b square मतलब टू रूट फिफ्टीन का whole square, two root fifteen का होल स्क्वायर करूंगा तो पंद्रह चौक मेरे पास कितना आ जाएगा, साठ आ जाएगा।
और यहाँ पे प्लस सी स्क्वायर करूंगा, सी स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास नाइन, और माइनस ए दे रखा है, ए की वैल्यू दे रखी है बीस, तो सिक्सटी नाइन माइनस ट्वेंटी करूंगा तो ये फोर्टी नाइन आएगा और आंसर आ जाएगा seven. Option number B correct हो जाएगा। क्लियर हो गए, मैंने बिल्कुल बेसिक से बताया, लेकिन एग्जाम में अगर ये फॉर्म बनती है तो आप सीधा सीधा देख लेना। ये मेरे पास अगर a minus B यहाँ पे आपको दिख गया तो ये a cube minus b cube ही होगा और ये मेरे पास a square plus b square plus a b होगा। तो मैं डायरेक्टली कहता कि यहाँ पे जो मेरे पास एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या होगा, मेरे पास ए की वैल्यू क्या होगी, ये टू रूट फाइव के होल स्क्वायर के बराबर होगा। तो ए की वैल्यू क्या होगी, टू रूट फाइव का होल स्क्वायर मतलब चार इंटू पांच बीस। अब यहाँ पे सी की वैल्यू क्या होगी, वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट है तो यहाँ पे रूट थ्री वाई का होल स्क्वायर करूंगा तो मेरे पास सी की वैल्यू आ जाएगी तीन। और अगर मैं एक्स वाई के कोएफिशिएंट की बात करूं, ये बी है, और जब इसका क्या करूंगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फॉर्मूले के हिसाब से ए बी, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, रूट थ्री इंटू में टू रूट फाइव, मतलब ये मेरे पास हो जाएगा टू रूट फिफ्टीन। ठीक है, एग्जाम में डायरेक्टली बस इतना करेंगे। देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है मेरे पास, three root three x cube minus two root two y cube equals to root three x minus root two y equals to x square minus b x y plus c y square. हमें वैल्यू बतानी है a square minus b square plus c square की वैल्यू क्या होगी। ठीक, तो आप देख सकते हो यहाँ पे अगर मैं इसे ए मान लूं, इसे बी मान लूं, तो ये मेरे पास क्या है, ये वाला ए क्यूब बन जाएगा, ये मेरे पास बी क्यूब बन जाएगा। तो a cube minus b cube equals to a minus b और ये a square plus b square plus a b वाली फॉर्म बन जाएगी। तो आप कंपेयर करोगे तो यहाँ पे मेरे पास क्या आएगा, ये मेरे पास रूट थ्री का एक्स का होल क्यूब माइनस मेरे पास रूट टू वाई का होल क्यूब, ये किसके बराबर, ये root three x minus root two y, और यहाँ पे क्या आएगा मेरे पास रूट थ्री एक्स का होल स्क्वायर मतलब थ्री एक्स स्क्वायर। अगर मैं बात करूंगा रूट टू वाई का होल स्क्वायर मतलब टू वाई स्क्वायर, और मेरे पास मल्टीप्लाई करूंगा तो root three into root two मतलब रूट सिक्स एक्स वाई, यही बनेगा। अच्छा अब देखो एग्जाम में यहाँ पे तो मैं एक चीज लिख के बता रहा हूँ, एग्जाम में तो आप डायरेक्टली कर सकते हो। आप कहोगे यहाँ पे ये ए का कोएफिशिएंट, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट ए है, यहाँ पे तीन है, तो यहाँ पे मेरे पास ए की वैल्यू किसके बराबर, तीन के बराबर। यहाँ पे कंपेयर करूंगा एक्स वाई का कोएफिशिएंट यहाँ पे रूट सिक्स है, यहाँ पे माइनस सिक्स है, तो माइनस बी है, माइनस बी किसके बराबर, यहाँ पे रूट सिक्स के बराबर हो जाएगा। और यहाँ पे अगर कंपेयर करूंगा वाई का स्क्वायर यहाँ पे सी है और यहाँ पे टू है, तो सी की वैल्यू टू हो जाएगी। हमें वैल्यू किसकी बतानी है, a square minus b square plus c square, तो वैल्यू क्या हो जाएगी, ए स्क्वायर मतलब तीन का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर बताना है, तो यहाँ पे बी की वैल्यू माइनस सिक्स है, तो माइनस रूट सिक्स का होल स्क्वायर और यहाँ पे प्लस सी स्क्वायर मतलब टू का स्क्वायर। तो ये मेरे पास नौ माइनस छः प्लस चार होगा और तेरह माइनस छह करूंगा तो वैल्यू आएगी सात। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। क्लियर है ये क्वेश्चन, chsl दो हज़ार उन्नीस टीयर वन का क्वेश्चन है।
अगेन एक और क्वेश्चन है मेरे पास chsl दो हज़ार उन्नीस टीयर वन का। अभी तक हमने a cube minus b cube का फॉर्मूला एक्सपेंड कर रहे थे हम, अब ये आगे a cube plus b cube का फॉर्मूला। आपके पास क्या होता है, a cube plus b cube बराबर होता है ए प्लस बी और ये हो जाएगा a square plus b square. यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे माइनस ए बी होता है, ठीक है। तो कंपेयर करेंगे, आप देखोगे अगर ये ए मान लू, ये बी मान लू, तो मेरे पास ये ए क्यूब है, ये बी क्यूब है, और यहाँ पे एक्सपेंड करूंगा तो ये क्या किसके बराबर होना चाहिए, ये a square plus b square minus a b के बराबर होना चाहिए। तो यहाँ पे वैल्यू कितनी आ जाएगी, अगर मेरा a two root three x है और बी मेरा रूट टू वाई है, तो ये वैल्यू हो जाएगी मेरे पास टू रूट थ्री एक्स का होल स्क्वायर प्लस मेरे पास रूट टू वाई का होल स्क्वायर माइनस में two root three x into में रूट टू वाई। ये किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा मेरे पास a x square plus b x y plus c y square के, ठीक है। डायरेक्टली देखोगे यहाँ पे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या आएगा, ए की वैल्यू क्या आएगी, क्या ये रूट थ्री का टू रूट थ्री का होल स्क्वायर होगा और टू रूट थ्री का होल स्क्वायर चार तिया बारह हो जाएगा, ठीक है। ए की वैल्यू आ गई मेरे पास बारह। अगर मैं बात करूंगा सी वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट है, तो यहाँ पे वाई स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या आएगा टू, तो सी की वैल्यू टू हो जाएगी। और यहाँ पे बी मेरा कोएफिशिएंट है किसका, एक्स वाई का, तो यहाँ पे बी की वैल्यू क्या आएगी, एक्स वाई का कोएफिशिएंट आएगा यहाँ पे मल्टीप्लाई होने के बाद माइनस का टू रूट सिक्स। हमें वैल्यू बतानी है two a plus root six b minus c की, तो टू ए मतलब बारह दूनी चौबीस प्लस रूट सिक्स बी करूंगा तो बी की value two root six minus का है, माइनस मल्टीप्लाई कर देंगे इन दोनों का इसमें, तो छह दूनी बारह माइनस का बारह और माइनस सी करूंगा तो सी की वैल्यू मेरे पास है दो। आंसर कितना आ जाएगा, चौबीस में चौदह घटाऊंगा तो दस, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ये मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। क्लियर हो गया सबको कंपेयर करके कैसे आंसर निकालना है, ठीक। अच्छा, आपके दिमाग में सर ये भी आ सकता है, सर वैल्यू पुटिंग से कर सकते हैं क्या इस क्वेश्चन को, क्योंकि हमें दिख रहा है यहाँ पे इक्वेशन कितनी है हमारे पास, यहाँ पे एक इक्वेशन है और वेरिएबल कितने हैं, आप कहोगे पांच वेरिएबल है, एक इक्वेशन है और वेरिएबल कितने हैं, पांच वेरिएबल है। क्या वैल्यू पुटिंग यूज कर सकते हैं? तो इसमें मैं कहूंगा कुछ केसेस में कर सकते हैं, कुछ केसेस में नहीं कर सकते। आप देखोगे यहाँ पे क्या ये इक्वेशन सफिशिएंट है मुझे किसकी वैल्यू बताने के लिए, ए बी और सी की इंडिविजुअल वैल्यू बताने के लिए सफिशिएंट है, जैसे हमने लास्ट केस में देखा था स्क्वायर वाले में। अगर ये ए बी सी की इंडिविजुअल वैल्यू बताने के लिए सफिशिएंट है, इसका मतलब ए बी सी की वैल्यू तो हम एज्यूम नहीं कर सकते। हम यहाँ पे एज्यूम अगर कर सकते हैं तो सिर्फ एक्स और वाई की वैल्यू को एज्यूम कर सकते हैं। आप एक्स और वाई की वैल्यू एज्यूम करोगे लेकिन प्रॉब्लम आपकी ही बढ़ेगी, क्योंकि आप एक्स और वाई की कोई भी वैल्यू एज्यूम करोगे तो तीन वेरिएबल की इक्वेशन बनेगी। मान लो आपने क्या करा, स्टार्टिंग में एक्स को जीरो कर दिया, वाई को वन कर दिया, तो यहाँ पे एक इक्वेशन बनेगी आपके पास। सेकंड केस में चलो आपने वाई को जीरो कर दिया, एक्स को वन कर दिया, तो आपके पास एक इक्वेशन बनेगी। फिर उन्हें सोल्व कर करके आप अलग अलग वैल्यूज निकालोगे, अलग अलग इक्वेशंस बनाओगे, उन्हें सोल्व करके एबीसी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, तो आपका ही काम बढ़ेगा उसमें। तो इसमें बेस्ट ये है कि कंपेयर करके अपना आंसर निकाल लें। अगर मुझसे इस क्वेश्चन में पूछ लेता कि सर मुझे क्या बता दो, इसमें a plus b plus c की वैल्यू बता दो, तो मैं कर सकता था एक्स और वाई की वैल्यू पुट। आप कहते हैं sir a plus b plus c की अगर वैल्यू बतानी है तो हम क्या कर देते हैं, एक्स और वाई को वन वन कर देता मैं, x equal to y equal to one. जैसे ही मैं एक्स और वाई को वन करता तो ये सेटिस्फाई करता एक्स और वाई की हर वैल्यू पे, तो ये भी वन बन जाता, ये भी वन बन जाता और ये भी वन बन जाता। तो मेरे पास आंसर क्या आता, अगर a plus b plus c की वैल्यू बतानी होती डायरेक्टली तो आप कहते हैं आपके पास यहाँ पे वैल्यू बचती, इधर तो क्या हो जाता है x भी वन वाई भी वन, तो मेरे पास होता तो twenty four root three plus two root two, और ये बराबर हो जाता मेरे पास किसके, two root three plus root two, और ये मेरे पास बराबर हो जाता है यहाँ पे a plus b plus c के। इसे सोल्व करके हम a plus b plus c की वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। अगर a plus b plus c हमसे पूछे था इसकी वैल्यू बताओ, लेकिन अगर मुझे ऐसी वैल्यू बतानी है two a plus root six b minus c, तो हम नहीं कर सकते वैल्यू पुटिंग से, बहुत लंबा होगा, आप कंपेयर करके अपना आंसर निकाल लें, आपका फाइनली आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखो जैसे वैल्यू पुटिंग कहाँ पे यूज करनी है वो भी सीख लेते हैं। कुछ क्वेश्चंस आए हुए हैं जो बेसिक से करने में बहुत मुश्किल है, वैल्यू पुटिंग से आसानी से हो जाएंगे। जैसे मेरे पास एक क्वेश्चन ये है, ये भी मेरे पास क्या दे रखा है, एट एक्स प्लस वाई का whole cube minus twenty seven x minus y का whole cube divided by five y minus x, ठीक है, ये इसके बराबर दे रखा है। हमें वैल्यू बतानी है a plus b plus c की वैल्यू क्या होगी, ठीक। अच्छा, अगर इसे सॉल्व करना है तो मैं क्या करूंगा, या तो मैं बेसिक से इसे फॉर्म में कन्वर्ट करूं। फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए क्या कह सकता हूं, टू को चलो अंदर ले गया मैं इसमें, ये एट बाहर है, अंदर जाएगा तो टू बन जाएगा क्योंकि टू का क्यूब एट होता है। तो मैं इसे लिख सकता हूं टू इंटू में एक्स प्लस वाई का होल क्यूब माइनस, यहाँ पे थ्री अंदर ले जाऊंगा तो माइनस थ्री इंटू में एक्स माइनस वाई का होल क्यूब डिवाइडेड बाय मेरे पास क्या है फाइव वाई माइनस एक्स है, तो इधर ले जा सकता हूं, ये हो जाएगा फाइव वाई माइनस एक्स, और यहाँ पे हो जाएगा मेरे पास a x square plus b x y plus c y square, ठीक है, यही बनेगा। आप देखोगे यहाँ पे इसे इसे अगर मैं कैपिटल ए मान लूं, इसे कैपिटल बी मान लूं, तो ये a cube minus b cube का फॉर्मूला लगा दोगे तो इसी फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। ये मेरे पास सोल्व होके ए माइनस बी बनाएगा, और इसे सोल्व करेंगे आगे जाके एक्सपेंड करके तो जो भी वैल्यू आएगी उसे इससे कंपेयर करके हम वैल्यू निकाल सकते हैं। एक्स स्क्वायर के कोफिशिएंट को ए के बराबर रख देंगे, एक्स वाई के कोफिशिएंट को बी के बराबर और वाई स्क्वायर के कोफिशिएंट को सी के बराबर। लेकिन इतनी मेहनत करने की जरूरत नहीं है। आप क्या करो इस क्वेश्चन के अंदर, क्या मैं directly x equal to y equal to one one रख दूं। जैसे ही मैंने एक्स और वाई को वन कर दिया तो मेरे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, आप कहोगे सर ये बन जाएगा मेरे पास a plus b plus c, ठीक है। राइट हैंड साइड में तो बन गया मेरे पास a plus b plus c, ठीक है। इसके यहाँ पे मेरे पास क्या था, यहाँ पे टू मतलब एट है, पूरा यहीं से सोल्व कर रहा हूं मैं। मेरे पास एट बाहर रहता, एक्स प्लस वाई क्या होता था वन प्लस वन टू का whole cube minus twenty seven x minus y one minus one zero का होल क्यूब डिवाइडेड बाय कितना हो जाता मेरे पास फाइव वन वन रख देता है यहाँ पे, तो five minus one four. Solve करेंगे तो यह मेरे पास eight into eight sixty four minus zero divided by four और ये आंसर दे देता कितना sixteen. A plus b plus c की वैल्यू निकालनी होती है, मैं डायरेक्टली निकाल देता, ठीक है। बेसिक से कैसे करना है बेसिक से भी सिखाऊंगा, चिंता मत करो। लेकिन एग्जाम में अगर a plus b plus c पूछ ले तो डायरेक्टली निकाल सकते हैं एक्स वाई को वन करके, ठीक है। अच्छा, और क्या क्या वैल्यू डायरेक्टली निकाल सकते हैं हम इस तरह के क्वेश्चंस अगर हमें मिलते हैं। जैसे मैंने कहा यहाँ पे ये वाली वैल्यू दे रखी है। मान लो मुझे क्या चाहिए, मुझे a plus b plus c की वैल्यू निकालनी है, तो वो तो अभी निकाल लिया हमने आगे चार, minus a plus b plus c पूछ लेता एग्जामिनर तो भी निकाल सकते थे, ये माइनस चार हो जाएगा। अगर मुझसे two a plus b plus c, two a plus two b plus two c पूछ लेता तो कह सकता मैं two a plus b plus c हो जाएगा, और ये भी आंसर मेरे पास क्या हो जाएगा टू इंटू में फोर। ये सारी वैल्यू डायरेक्टली निकाल सकते थे एक्स वाई को वन करके। मुझसे पूछ लेता a minus b plus c निकाल सकते हैं क्या, आप कहोगे सर निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं, आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ बस इसके अंदर। यहाँ पे अगर मुझे a का कोएफिशिएंट क्या चाहिए, पॉजिटिव चाहिए, तो x की वैल्यू क्या रख दूं मैं, एक्स स्क्वायर को वन करना है तो मैं x की वैल्यू वन रख सकता हूं, तो मेरे पास बचेगा a। अब मुझे b को नेगेटिव चाहिए, तो यहाँ पे अगर x को वन रखा है y को माइनस वन रख सकता हूं क्या? अगर y को माइनस वन रख दिया तो यहाँ पे क्या बन जाएगा मेरे पास, माइनस बी बन जाएगा ये सोल्व होने के बाद। और यहाँ पे v y को माइनस वन रखा है तो माइनस वन का होल स्क्वायर प्लस वन बनेगा, तो ये मेरे पास प्लस सी आ जाएगा। तो अगर मैं a x की वैल्यू वन और y की वैल्यू माइनस वन रख दूं तो भी मेरा सेटिस्फाई कर जाएगा या नहीं कर जाएगा, ये a minus b plus c दे देगा दे देगा। तो x equals to one और y equals to minus one रख दो इस इक्वेशन में, आपका आंसर आ जाएगा। रख के देख लेते हैं, अगर x को वन रखा y को माइनस वन रखा तो वैल्यू कितनी हो जाएगी, एट, जीरो का cube zero, minus twenty seven, x को वन रखा है y को माइनस वन तो वन माइनस माइनस वन ये बन जाएगा टू, तो ट्वेंटी सेवन इंटू में टू का क्यूब बचेगा मेरे पास, डिवाइडेड बाय फाइव, y को माइनस वन रखा है तो माइनस फाइव और ये इसे वन रखा है तो ये मेरे पास बचेगा माइनस वन। माइनस एक्स को वन रखा है y को हमने माइनस वन रखा है तो ये माइनस फाइव माइनस वन, और आंसर क्या आएगा मेरे पास यहाँ पे माइनस ट्वेंटी सेवन इंटू में टू का क्यूब मतलब eight divided by minus six, minus से माइनस कैंसिल हो जाएगा, दो से काटूंगा तो ये तीन बचेगा, ये मेरे पास चार बचेगा, और यहाँ पे तीन से काटूंगा तो ये आएगा नौ, नौ चौक छत्तीस मेरा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। अगर मुझसे पूछते a minus b plus c, अच्छा अगर मुझसे पूछ लेते b minus a minus c की वैल्यू क्या होगी, तो माइनस अगर मैं इसमें कॉमन ले लूं, इसमें अगर मैं माइनस कॉमन ले लेता हूं तो आप कहोगे माइनस कॉमन लेके मेरे पास वैल्यू क्या बचेगी, ये वैल्यू बचेगी b minus a minus c, तो ये मेरे पास b minus a minus c की वैल्यू कितनी हो जाएगी, क्या ये वैल्यू मेरे पास क्या हो जाएगी, माइनस छत्तीस हो जाएगी, ये बराबर हो जाएगा minus a minus b plus c के, ठीक है। तो ये वैल्यू भी निकाल सकते हैं, ये सारी वैल्यू जो हम निकाल सकते हैं डायरेक्टली, इसके अलावा कोई और वैल्यू पूछता तो हम फंस जाते हैं, ठीक है। तो फिर हमें बेसिक से करना पड़ता है। जैसे कि अभी एक एग्जांपल दिखाऊंगा, ये भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन है, ठीक है, अगर इसकी वैल्यू निकालनी हो तो हमें बेसिक से करना पड़ेगा। आप चेक करके देखो, मुझे a plus b minus c की वैल्यू दिखानी है, ठीक है। अब मेरे पास यहाँ पे a ए स्क्वायर है, यहाँ पे c b square है, और यहाँ पे b a b है, स्मॉल में दे रखा है, ठीक है। तो ये तो a मुझे क्या चाहिए, इसका कोएफिशिएंट पॉजिटिव चाहिए, तो ये बन जाएगा अगर मैं a को रख दूं वन। अच्छा b का कोएफिशिएंट मुझे क्या चाहिए, पॉजिटिव चाहिए, ये भी बन जाएगा अगर मैं रख दूं b को क्या वन। लेकिन मुझे यहाँ पे इसका कोएफिशिएंट क्या चाहिए, नेगेटिव चाहिए। क्या नेगेटिव बनेगा, जब a और b दोनों को वन रख दोगे तो b का कोएफिशिएंट भी क्या आएगा मेरे पास, प्लस भी आएगा, वन इंटू वन वन बनाएगा, तो मेरे पास बचेगा a plus c plus b। A plus b minus c नहीं निकाल पाऊंगा इस पर्टिकुलर केस में, ठीक है। तो क्योंकि यहाँ पे मुझे c के साथ माइनस का साइन चाहिए, c के साथ माइनस का साइन नहीं मिलेगा। आप x और y की कोई भी वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो। तो इस केस में अभी मुझे ये बेसिक से सोल्व करना पड़ेगा, तो बेसिक से देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे। तो मैं मिटा रहा हूं एक बार ये पूरा का पूरा, फॉर्म वही रहेगी मेरे पास, ये इसके बराबर दे रखा है, कंप्यूट करना पड़ेगा। पहले इस वाले पार्ट को सोल्व करते हैं, राइट लेफ्ट हैंड साइड वाले को। टू के अंदर ले जा सकता हूं मैं, इसे लिख सकता हूँ टू ए प्लस बी का whole cube plus a minus b का होल क्यूब है मेरे पास यहाँ पे। अच्छा, इसे मैं कैपिटल एक्स मान लेता हूँ, इसे वाई मान लेता हूँ। X cube plus y cube क्या होता है, x plus y, x cube plus y cube क्या होता है मेरे पास, x plus y, x square plus y square minus x y, ठीक है। तो यहाँ पे पुट करेंगे, वैल्यू रखेंगे, तो मेरे पास हो जाएगा ये two a plus b plus a minus b। Check नहीं भी करोगे तो आपको पता ही है इसके बराबर ही आएगा, ठीक है। उसके बाद मैं लिखूंगा आगे ब्रैकेट में इनटू में टू ए प्लस बी का whole square plus a minus b का whole square minus twice into में ए प्लस बी इंटू में ए माइनस बी। अब यहाँ पे सोल्व करेंगे तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, two a plus a three a, और यहाँ पे टू बी माइनस बी मतलब थ्री ए प्लस बी। यहाँ पे सोल्व करूंगा, ये मेरे पास टू का स्क्वायर तो फोर हो जाएगा, फोर बाहर ले लिया, ये बचेगा a square plus b square plus two a b. यहाँ पे ए माइनस बी का होल स्क्वायर खोलूंगा, a square plus b square minus two a b, और यहाँ पे सोल्व करूंगा तो twice a plus b into a minus b, a square minus b square बन जाएगा, और यहाँ पे माइनस टू है तो माइनस टू ए स्क्वायर, और यहाँ पे अंदर माइनस वाला है तो वो प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस टू बी स्क्वायर, ये वैल्यू बचेगी। ये थ्री ए प्लस बी है, सिंप्लीफाई कर लो। देखो यहाँ पे फोर ए स्क्वायर है plus a square five a square minus two a square, three a square बचेगा। फोर बी स्क्वायर है plus b square five b square, और यहाँ पे प्लस टू बी स्क्वायर तो प्लस सेवन बी स्क्वायर बचेगा, और यहाँ पे मेरे पास एट ए बी है, यहाँ पे माइनस टू ए बी है, तो वैल्यू कितनी बचेगी मेरे पास सिक्स ए बी, यही आएगा। कंपेयर कर लो यहाँ पे, तो ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ए स्क्वायर का कोएफिशिएंट तीन है तो यहाँ पे ए की वैल्यू तीन, बी स्क्वायर का कोएफिशिएंट सात है तो यहाँ पे सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास सेवन, और यहाँ पे ए बी का कोएफिशिएंट छह है तो यहाँ पे बी की वैल्यू कितनी हो जाएगी छह। हमसे पूछा है a plus b minus c की वैल्यू कितनी है, तो तीन प्लस सात माइनस छह, और आंसर आ जाएगा दस माइनस छह चार। कॉपी में नोट कर लेना, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में आएगा तो टाइम कंज्यूमिंग है थोड़ा सा, ठीक है, हो सकता है कैलकुलेशन मिस्टेक भी कर दो, तो प्रैक्टिस इसकी अच्छी होनी चाहिए। बाकी मैंने बताया अगर कोई और फॉर्म पूछता है, इन पांचों में से कोई भी वैल्यू पूछता तो हम निकाल लेते हैं directly. Question to question depend करेगा कि हमसे क्या वैल्यू पूछी, अगर वैल्यू पुटिंग से हो रहा है अच्छा है, वरना बेसिक से करना पड़ेगा, इस तरह की फॉर्म में पूछ लिया। बाकी सारे तो ये ये वाले क्वेश्चन हैं, ये तो डायरेक्ट हो जाते हैं हमारे।
देखो क्वेश्चन में क्या दे रखा है, x plus y plus z मुझे उन्नीस के बराबर दे रखा है, x square plus y square plus z square एक सौ तैंतीस के बराबर है, एक्स जेड मेरा वाई स्क्वायर के बराबर है। हमें वैल्यू बतानी है, डिफरेंस क्या होगा एक्स और जेड के बीच में। अभी थोड़ी देर पहले जब मैं आपको क्वेश्चन करा रहा था, मैंने आपको एक चीज बताई थी, जब भी x plus y plus z nineteen के बराबर दिखे तो ये किन वैल्यू पे सेटिस्फाई करता है। ये आपके जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछ रहा है, एक वैल्यू नौ होती है मेरे पास, इनमें से एक वैल्यू पांच छह होती है और एक वैल्यू मेरे पास चार होती है। ठीक, आप चेक कर लो, x plus y plus z नौ छह चार पे उन्नीस आ रहा है, स्क्वायर करके ऐड करोगे तो एक सौ तैंतीस बनेगा, और एक्स जेड हमें वाई के बराबर वाई स्क्वायर के बराबर दे रखा है। तो आप इनमें से देखो कौन सी वैल्यू ऐसी है जिन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद थर्ड वैल्यू के स्क्वायर के बराबर है। तो आप कहोगे सर इसमें अगर नौ इंटू चार करता हूं तो मेरे पास क्या छह के स्क्वायर के बराबर आ रहा है, छत्तीस के बराबर आ रहा है। ठीक है, तो मतलब एक्स और जेड में एक वैल्यू नौ रही होगी, एक वैल्यू चार रही होगी। हमसे पूछा जेड और एक्स के बीच का डिफरेंस, तो ये इनके बीच का डिफरेंस कितना है, पांच। पांच मेरा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ये हो गई इसकी एग्जाम बेस्ड अप्रोच, क्योंकि इस वैल्यूज पे कई बार पूछा हुआ है, हम डायरेक्टली कर सकते हैं। फिर भी मैं आपको एक बार बेसिक से जरूर बताऊंगा इस क्वेश्चन को बेसिक से कैसे करेंगे, तो एक बार बेसिक से और देख लेते हैं। सबसे पहले तो मुझे x plus y plus z उन्नीस दे रखा है, x square plus y square plus z square की वैल्यू है और एक्स जेड की वैल्यू वाई स्क्वायर के बराबर दे रखी है। ठीक है, सोल्व करना है तो तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल, मतलब कुछ एज्यूम तो कर नहीं सकते, पूरा बेसिक से सोल्व करना पड़ेगा। ठीक है, तो सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। हम क्या करेंगे यहाँ पे, सबसे पहले तो वाई स्क्वायर का रिलेशन एक्स जेड में दे रखा है, तो एक्स जेड को अलग करना है, वाई को वाई स्क्वायर अलग करना है। मैं ये वाली इक्वेशन उठा लूं क्या, x plus y plus z equal to उन्नीस। अब इसमें से y को अलग कर देता हूं, मैं कहता हूं x plus Z किसके बराबर हो जाएगा, नाइनटीन माइनस वाई के बराबर हो जाएगा। वाई स्क्वायर का रिलेशन एक्स जेड के बराबर है, तो इसका स्क्वायर करूंगा तो यहाँ पे एक्स जेड मिलेगा और यहाँ पे वाई स्क्वायर मिलेगा, तो कहीं ना कहीं कुछ तो काम आएगा उसका, तो स्क्वायर कर दो। मेरे पास बचेगा ये x square plus z square plus two x z, ये बराबर हो जाएगा मेरे पास nineteen square plus y square minus two into में नाइनटीन इंटू में, यही है। अच्छा आप देखोगे ये एक्स जेड की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे वाई स्क्वायर से रिप्लेस कर दूंगा तो यहाँ पे टू वाई स्क्वायर में से एक वाई स्क्वायर घट जाएगा इधर आके, तो मेरे पास वैल्यू क्या बचेगी, मेरे पास इधर बचेगा x square plus z square plus y square, ये बराबर हो जाएगा nineteen square minus two into nineteen y, अड़तीस वाई लिख सकते हैं। अच्छा x square plus y square plus z square की वैल्यू तो दे रखी है हमें कितनी, एक सौ तैंतीस, तो यहाँ पे एक सौ तैंतीस रख दो। ये nineteen square minus thirty eight y है, नाइनटीन से कट जाएगा पूरा का पूरा, आपको पता है नाइनटीन से सेवन टाइम्स जाता है ये, तो ये स्क्वायर कटेगा और यहाँ से काटूंगा तो दो, मेरे पास वैल्यू आएगी उन्नीस घटा दूं, उन्नीस से मैं सात घटाऊंगा तो वैल्यू कितनी आएगी, बारह आएगी, और ये टू वाई के बराबर होगी, वाई की वैल्यू आ गई छह। ठीक है, अच्छा वाई की वैल्यू अगर छह आ गई, आप इक्वेशन देखना, x plus y plus z उन्नीस है, y की वैल्यू छह रख दूंगा तो x plus z की वैल्यू कितनी आ गई, उन्नीस माइनस छः, ये वैल्यू आ जाएगी तेरह। यहाँ पे अगर y की वैल्यू छह रख दूंगा तो x z की वैल्यू कितनी हो जाएगी, छह का स्क्वायर कितना हो जाएगा छत्तीस। ठीक, अब मुझे x और z की बतानी है वैल्यू क्या रहेगी। अब या तो आप बेसिक से इसे सोल्व कर लो क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना के, तब आपका आंसर आ जाएगा, वरना आप क्या कर सकते हो, डायरेक्टली सोच सकते हो। आप देखोगे दो वैल्यूज का सम करने के बाद तेरह आ रहा है और यहाँ पे एक्स जेड मल्टीप्लाई करने पे छत्तीस आ रहा है, क्या क्या वैल्यू पॉसिबल आ सकती है। आप अगर छत्तीस को फैक्टर में भी स्प्लिट कर सकते हो तो मल्टीपल वैल्यूज आपके पास निकल के आएंगे। लेकिन क्या आप यहाँ पे नाइन और फोर डायरेक्टली देख पाओगे? इसमें नौ चौक छत्तीस होता है और नौ प्लस चार मेरे पास तेरह होता है, तो मेरे पास वैल्यू क्या होगी, एक वैल्यू नौ रहेगी, एक वैल्यू चार होगी। अब इसमें बता नहीं सकते x कौन सा होगा y कौन सा होगा। अगर मेरा x नौ होगा तो y की वैल्यू चार होगी, अगर x चार होगा तो y की वैल्यू क्या होगी, नौ। इनका डिफरेंस पूछा तो दोनों केसेस में डिफरेंस कितना आएगा मेरे पास, पांच। पांच मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चन में अगर आपको x और y की वैल्यूज निकालनी भी है तो आप कैसे कर सकते हो। ये छत्तीस था ना, छत्तीस को फैक्टर्स में स्प्लिट करना स्टार्ट कर दो। इसे मैं एक इंटू छत्तीस लिख सकता हूँ। ठीक है, इन दोनों का x और y की वैल्यू ये हो सकता है, तो x plus Y की वैल्यू कितनी आएगी, थर्टी सेवन, नहीं करेगा सेटिस्फाई। फिर आप इसे दो इंटू अट्ठारह लिख सकते हो, ये बन जाएगा मेरे पास बीस, नहीं करेगा। फिर आप इसे तीन इंटू कितना लिख सकते हो, एक एक करके सोल्व करते चले जाओ अलग अलग वैल्यूज के लिए। तीन इंटू बारह लिख सकता हूँ, ये बन जाएगा मेरे पास पंद्रह, नहीं कर रहा। क्या मैं इसे फिर चार इंटू नौ लिख सकता हूँ, चार इंटू नौ कितना होता है, छत्तीस होता है, और चार प्लस नौ तेरह, कर रहा है सेटिस्फाई, तो वैल्यू चार और नौ रहेंगी। हिट एंड ट्रायल अगर आप कर रहे हो यहाँ पे वैल्यूज को तो आप इस तरीके से कर सकते हो, ये डायरेक्ट फ्लो होता है इसका हिट एंड ट्रायल करने का इस तरह के क्वेश्चंस में। ठीक, जैसे मैंने पॉजिटिव केस लिया ऐसे नेगेटिव केस भी ले सकते थे आप, minus one into minus thirty six, ये केसेस भी बनेंगे। तो अगर x plus y minus thirty six दे रखा होता आपको, तो sorry x plus x into y thirty six है और x minus y minus thirty seven दे रखा था तो ये वैल्यू भी हो जाती। ऐसे ही माइनस ट्वेंटी के केस में दोनों वैल्यूज माइनस हो जाती है यहाँ पे। ठीक है, तो सारे जितने पॉजिटिव केसेस बनेंगे उतने नेगेटिव केसेस भी बनते हैं इस तरह की इक्वेशंस में। काम आएगा ये मेथड, नोट कर लेना, ये अलग से मैंने बताया। ठीक है, जब भी डायरेक्ट करना हो, दो का मल्टीप्लीकेशन दे रखा हो, सम की वैल्यू भी दे रखी हो और इंडिविजुअल वैल्यूज बतानी हो तो डायरेक्टली आप ऐसे कर सकते हो एक एक फैक्टर में स्प्लिट करके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दे रखा है, देखो cpo दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है। This into this बराबर दे रखा है इसके, हमें वैल्यू बतानी है इस एक्सप्रेशन की वैल्यू क्या होगी। इसे x को ये नीचे लिखा है ना, ये स्क्वायर है, ठीक है, ये y square है, ये टू एक्स वाई है, ये जी एक्स है, ये एफ वाई है और ये c है। ठीक है, इसे सही कर लेना। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके वैल्यू बतानी है। तो ये सारे कोएफिशिएंट है ए बी सी और जो बाकी एफ हो गया, जी हो गया, एच एक्स हो गया। तो मल्टीप्लाई करेंगे, कोएफिशिएंट को इक्वेट करके अपना आंसर निकाल लेंगे। जैसे मान लो अगर मैं इसे इससे मल्टीप्लाई करता हूं तो आपके पास वैल्यू क्या आएगी, सबसे पहले टू एक्स को इन तीनों से मल्टीप्लाई कर दो तो वैल्यू आएगी मेरे पास four x square plus six x y minus ten x. फिर थ्री वाई को मल्टीप्लाई करूंगा तो वैल्यू कितनी आएगी, ये आएगा मेरे पास plus six x y plus nine y square minus पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह वाई, और फिर मैं फोर वाई फोर को मल्टीप्लाई करूंगा इन तीनों से, तो फोर इंटू टू मेरे पास आ जाएगा eight x plus four three जो ट्वेल्व वाई और यहाँ पे माइनस ट्वेंटी। देख लेना कोई मिस्टेक ना हो मल्टीप्लाई करने में। अब सारे कोएफिशिएंट वाले अलग अलग कर लो, यहाँ पे जो दो सेम मिल रहे हो, जैसे four x square y square ये तो अलग ही दिख रहा है मुझे, four x square plus nine y square ये अलग के अलग दिख दिया। उसके बाद यहाँ पे टू एच एक्स वाई दे रखा है ना, तो एक्स वाई का कोएफिशिएंट निकालो कहाँ आएगा, एक्स वाई यहाँ पे है मेरे पास, यहाँ पे है और कहीं भी है क्या, नहीं है, तो ये छह और छह बारह एक्स वाई है। फिर उसके बाद मुझे क्या चाहिए, एक्स का कोएफिशिएंट चाहिए, तो एक्स के कोएफिशिएंट ढूंढो कहाँ है, माइनस टेन एक्स है प्लस एट एक्स है और कहीं भी है नहीं है, तो minus ten plus eight minus two x बचेगा। फिर मुझे किसका चाहिए, वाई का कोएफिशिएंट चाहिए, वाई का कोएफिशिएंट निकालेंगे, वाई कहाँ पे आ रहा है, ये हो गए minus fifteen y plus twelve y, minus three y बचेगा, और यहाँ पे फिर मेरे पास माइनस का ट्वेंटी बच रहा है, बस ये कांस्टेंट सी के बराबर होगा। इक्वेट कर दोगे, ए की वैल्यू किसके बराबर, चार के बराबर, बी की वैल्यू नौ के बराबर हो जाएगी। अगर ये टू एच मेरा ट्वेल्व के बराबर है तो एच की वैल्यू छह हो जाएगी। अगर टू जी मेरा किसके बराबर है, माइनस टू के बराबर है, तो जी की वैल्यू माइनस वन हो जाएगी। उसके बाद आगे बढ़ेंगे, टू एफ मेरा माइनस थ्री के बराबर है तो एफ की वैल्यू किसके बराबर, माइनस थ्री के बाई टू के बराबर हो जाएगी। और अगर मैं बात करूं सी की वैल्यू माइनस ट्वेंटी के बराबर, यहाँ पे पुट कर दो, थोड़ा लेंदी क्वेश्चन है ये, g plus f minus c divided by a b h की वैल्यू बतानी है, तो g plus f minus one plus f की value minus three by two minus c मतलब माइनस ट्वेंटी, यहाँ पे दे रखा है सी की वैल्यू और माइनस में है तो प्लस ट्वेंटी बनेगा इधर जाके, divided by a b h, a की वैल्यू चार इंटू नौ इंटू छः। अच्छा सोल्व करेंगे यहाँ पे, चार इंटू नौ इंटू छः है मेरे पास और ये सारी वैल्यू बन रही है, क्या आएगा सोल्व करने के बाद आंसर, ठीक है। अगर मैं मल्टीप्लाई करता हूँ नौ चौक छत्तीस, छत्तीस इंटू छह करूंगा तो ये तो वैल्यू बन रही है दो सौ सोलह डिनोमिनेटर में, और यहाँ पे सोल्व करूंगा तो मेरे पास यहाँ पे minus one minus three by two मतलब माइनस फाइव बाई टू है, plus twenty, twenty into two forty minus five मतलब पैंतीस, पैंतीस भाग दो, तो सोल्व करेंगे तो पैंतीस भाग में दो सौ सोलह इंटू दो चार सौ बत्तीस, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। चलो आगे, रिसेंट का क्वेश्चन है ssc cgl दो हज़ार उन्नीस टीयर वन का। देखो हमें क्या दे रखा है यहाँ पे, x की power two a equals to y की power two b equals to z की power two c not equals to zero, x square equals to y z, हमें इसकी वैल्यू बतानी है कि इसकी वैल्यू क्या होगी। अच्छा एक चीज बताओ, हम कहते हैं कि जितनी इक्वेशन है जितनी वेरिएबल है पहले चेक कर लो कितनी इक्वेशन है यहाँ पे, जितने इक्वल्स टू के साइन, एक दो, दो इक्वेशन और एक इक्वेशन है, तीन इक्वेशन, तीन इक्वेशन है, वेरिएबल कितने हैं, एक दो, X Y Z A B C, क्या छह वेरिएबल हैं? तो मतलब तीन वेरिएबल की वैल्यू मैं अपनी मर्जी से कुछ भी मान सकता हूं। <clears throat> अगर तीन वेरिएबल की वैल्यू अपनी मर्जी से मैं कुछ भी मान सकता हूं तो हम कुछ भी रख देंगे एबीसी की वैल्यू, मेरा आंसर आ जाना चाहिए, राइट। लेकिन जब भी मैं वैल्यू रखूंगा मैं इस चीज का ध्यान दूंगा कि वो बाकी कंडीशन को वायलेट ना करे। से सपोज आपके दिमाग में आया या तो एक्स वाई जेड की वैल्यू रख देते हैं या एबीसी की वैल्यू, तो मैंने कहा चलो एबीसी की वैल्यू को क्या कर देते हैं, मैं A equals to B equals to C equals to two रख देता हूँ, ठीक है। मेरे दिमाग में ये वैल्यू आ गई एबीसी की। अच्छा, अगर मैं इनकी वैल्यू टू रख दूंगा तो मेरे पास क्या बनेगा यहाँ पे, क्या है मेरे पास एक्स की पावर फोर बराबर हो जाएगा वाई की power four equals to Z की पावर फोर के, ठीक है। एक्स की पावर फोर वाई की पावर फोर जेड की पावर फोर बराबर है, तो कहीं ना कहीं अगर मैं पॉजिटिव फैक्टर्स को ही काउंट करूं काउंट करूं तो मैं कह सकता हूं x equals to y equals to z हो जाएगा। और अगर x equals to y equals to z है तो एक्स स्क्वायर मेरा वाई जेड के बराबर यहाँ पे दे रखा है, तो मैं कह सकता हूँ एक्स स्क्वायर किसके बराबर हो गया, एक्स इंटू एक्स, और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर के बराबर। क्या ये सेटिस्फाई कर रहा है? कर रहा है कंडीशन को, कोई भी कंडीशन को इसने वायलेट नहीं किया। अगर वायलेट नहीं कर रहा है तो यहाँ पे एबीसी की वैल्यू मैं टू टू रख सकता हूँ, तब भी मेरा आंसर मैच कर जाएगा। अच्छा, और क्या रख सकता हूँ मैं एबीसी की वैल्यू? आपके दिमाग में आ सकता था सर मैं क्या कर देता हूँ यहाँ पे, अगर चलो मैंने अभी टू टू रख दिया, पहले आंसर निकाल लेते हैं। मेरे पास आएगा two into two plus two into two plus two into two divided by two into two, तो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी, सब बराबर ही था, तो मेरे पास क्या बचेगा three into two into two है, तो कट के तीन बचेगा, आंसर आ गया। क्वेश्चन मेरा यहाँ पे खत्म हो जाता है, ठीक है। आप यहाँ पे बाकी जगहों पे ए बी सी की वैल्यू टू टू रखोगे तो आपका क्या आएगा, डिफरेंट आंसर आएगा, ठीक है, तो सेटिस्फाई नहीं करेगा। क्वेश्चन मेरा यहाँ पे खत्म हो चुका है वैसे ये, लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको थोड़े बहुत कंसेप्ट और बता रहा हूँ कि और क्या क्या चीजें हो सकती हैं, ठीक है। यहाँ पे तो मैंने टू रख दिया, आ गया एक बार के मैं मान लो मैं एबीसी को वन रख देता, A equals to B equals to C equals to one, तब भी मेरी इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाती है, ठीक है। X square y square z square के बराबर आता, एक्स वाई जेड बराबर हो जाते, मैं कहता x square equals to y square के सेटिस्फाई कर रहा है, यहाँ पे एक्स एक्स रख देता मैं फिर से, तब भी मेरे पास आंसर क्या आता है, यहाँ पे ए बी सी की वैल्यू ए को वन, बी को वन, सी को वन, तीनों को वन रख देता, जब भी मेरे पास आंसर क्या आता, तीन बचता आंसर, ठीक है। लेकिन फिर यहाँ पे चार ऑप्शन में चेक करता तो यहाँ पे वन वन रखते तो चार ऑप्शन तीन बन जाते हैं, तो मेरा क्या हो जाता, आंसर गलत हो जाता। <clears throat> देखो क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, ठीक है, x की power two a equals to y की power two b equals to z की power two c not equals to zero दे रखा है, एक्स स्क्वायर वाई जेड के बराबर दे रखा है, हमें इसकी वैल्यू बतानी है, ठीक है। तो algebra के क्वेश्चंस में आपको पता है अगर नंबर ऑफ इक्वेशंस कम हो, वेरिएबल ज्यादा, तो वैल्यू पुटिंग यूज करते हैं, ठीक है। यहाँ पे वेरिएबल्स कितने हैं, ए बी सी है, एक्स वाई जेड है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पे वेरिएबल्स छह हो गए, इक्वेशन कितनी है, एक इक्वल्स टू का साइन, दो इक्वल्स टू के साइन, ये तो not equals to ऐसे छोड़ देंगे, ये हो गया तीसरा इक्वल्स टू का साइन, तो तीन इक्वल्स टू के साइन है तो तीन इक्वेशन है, मतलब तीन वेरिएबल की वैल्यू कुछ भी एज्यूम कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक्स वाई जेड और एबीसी की फॉर्म में है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, आप कह सकते हो सर एबीसी की वैल्यू कुछ भी मान लो, हम्म आपके दिमाग में आएगा सर एबीसी को क्या कर देते हैं, तीनों को वन बना लेते हैं। मैंने कहा ए को वन कर देता हूँ, बी को वन कर देता हूँ, सी को वन कर देता हूँ।
हम्म अच्छा, अगर तीनों को वन कर दिया तो ये चारों ऑप्शन मेरे सेम हो जाएंगे। यहाँ पे भी वन रखूंगा, यहाँ पे भी वन रखूंगा, यहाँ पे भी वन रखूंगा, क्या चार ऑप्शन मेरे पास वैल्यू सेम दे देंगे? और ये सारे वैल्यूज मेरे पास क्या हो जाएंगी, थ्री हो जाएंगी। मतलब फिर तो फायदा नहीं है, वन रख के काम नहीं चल रहा। आप क्या कहोगे सर वन नहीं रखना है, चलो वन नहीं रख सकते तो टू रख दो। मैंने कहा यहाँ पे A equals to B equals to C equals to two रख देता हूं। अगर टू रख दिया तो मेरे पास क्या होगा, यहाँ पे डायरेक्टली टू टू रखता चला जाऊंगा और यहाँ पे वैल्यू क्या हो जाएगी मेरे पास two into two plus two into two divided by two into two. Solve करेंगे तो मेरे पास बचेगा सिर्फ थ्री। ठीक है, अब यहाँ पे ए सी और बी सी और ये ए बी को टू टू रखूंगा तो ये तो वैल्यू बड़ी बना देगा, ये तो हर केस में यहाँ पे भी बारह, यहाँ पे भी बारह, यहाँ पे भी बारह और यहाँ पे थ्री बचेगा मेरा आंसर, तो तो ये आंसर सही हो जाएगा, मैं कर सकता हूँ। लेकिन आपको हमेशा इस चीज का चेक करना पड़ेगा जब भी आप वैल्यू पुटिंग कर रहे हो, जो आपने वैल्यूज रखी हैं क्या वो गिवन कंडीशन को ब्रेक तो नहीं कर रही। जैसे कि अभी मैंने कंडीशन चेक नहीं करी और मैंने डायरेक्टली आपको बता दिया कि टू रख दो आंसर निकाल लो। ये कंसेप्ट अगर मैं कहता हूं कि ये सही है तो ये गलत है। जब भी आप वैल्यू रख रहे हो आप ये तो देखो ना कि कंडीशन को वायलेट कर रही है या नहीं कर रही। ठीक है, a equals to b equals to two रखता हूं, चलो इस केस में तो ये कंडीशन को सेटिस्फाई कर जाएगा। आप कहोगे यहाँ पे a को टू रख दो, मैंने कहा x की पावर फोर है, ये y की पावर फोर के बराबर हो जाएगा और ये z की पावर फोर के बराबर हो जाएगा। ठीक है, और ये जीरो के बराबर भी नहीं आ रहे, z की वैल्यू हमें पता ही नहीं एक्स वाई जेड की वैल्यू क्या है। और यहाँ पे यहाँ पे सोल्व करोगे आप कहोगे एक्स स्क्वायर किसके बराबर, अगर x की पावर फोर y की पावर फोर z की पावर फोर, तो कहीं ना कहीं मैं कह सकता हूँ एक केस ऐसा भी होगा x equals to y equals to z भी होगा, और अगर x equals to y equals to z है तो आप कहोगे एक्स स्क्वायर किसके बराबर, यहाँ पे x into x के बराबर रख दो, और ये मेरे पास क्या हो जाएगा y और z की जगह x replace कर दिया, एक्स स्क्वायर बराबर आ रहा है एक्स स्क्वायर के। सारी कंडीशन तो सेटिस्फाई हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है। मैं यहाँ पे a equals to b equals to c equals to two रख सकता हूँ और मेरा आंसर सही आएगा, कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं है। अगर मैं ये वेरीफाई पहले कर लेता हूँ, अगर बिना वेरीफाई कर रखता हूँ तो गड़बड़ होती है। जैसे अभी मैं आपको एक और केस बताता हूँ। आप कह रहे हो सर यहाँ पे क्या है मेरे पास छह वेरिएबल है, तीन इक्वेशन है, तो तीन वेरिएबल की वैल्यू कुछ भी मान सकते हैं। तो मैंने अब क्या करा, ए को मैंने मान लिया वन, बी को मान लिया मैंने टू और सी को मैंने मान लिया थ्री, ये भी तो मान सकता हूं। अब इस केस में चेक करके देखो किससे सेटिस्फाई करेगा आपका। यहाँ पे मैं करूंगा, आप इक्वेशन को देखो, इन तीनों इक्वेशन को क्या इन वैल्यूज पे रखने पे क्या मेरी इक्वेशन ये सेटिस्फाई हो रही है। आप देखोगे एक्स को ए को रखा वन तो मेरे पास आया एक्स स्क्वायर, बी को रखा टू तो ये वाई की पावर फोर होगा, और अगर मैं सी को थ्री रखता हूं तो ये मेरे पास क्या होगा, जेड की पावर सिक्स होगा। ठीक है, अगर मैं पावर को मिनिमाइज कर देता हूं, मैं कह सकता हूं एक्स कहीं ना कहीं मेरा वाई स्क्वायर और एक्स मेरा कहीं ना कहीं जेड क्यूब के बराबर हो सकता है, एक फैक्टर्स ये भी होंगे। ठीक, अब यहाँ पे पुट करके देखो वैल्यू क्या आएगी। यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, x square as it is, क्या मेरे पास ये y into z x square के बराबर आ रहा है? आप करोगे सर y की वैल्यू क्या होगी, कहीं ना कहीं यहां से निकालूंगा तो y की वैल्यू रूट एक्स के बराबर होगी, और z की बात करूंगा या फिर x की पावर वन बाई टू होगी, और z की बात करूंगा तो z क्या हो जाएगा x की पावर वन बाई थ्री, और यहाँ पे पुट करूंगा तो ये एक्स स्क्वायर मेरे पास किसके बराबर आ रहा है, एक्स की पावर यहाँ पे इन दोनों का पावर ऐड हो जाएंगी one by two plus one by three, और ये वैल्यू क्या हो जाएगी मेरे पास एक्स की power two into three six और टू प्लस थ्री फाइव। क्या एक्स स्क्वायर मेरा एक्स की पावर फाइव बाई सिक्स के बराबर आ सकता है? नहीं, ये कंसेप्चुअली गलत हो जाएगा। तो हम ए बी सी की मैंने कहा अपनी मर्जी से वैल्यू तो रख सकते हैं, लेकिन वही वैल्यू रखेंगे जो गिवन कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा हो। ये गिवन कंडीशन को क्या कर रहा है, सेटिस्फाई नहीं कर रहा, तो इसका मतलब हम ए बी सी की वैल्यू वन टू थ्री नहीं रख सकते। किस्मत अच्छी थी कि हमने टू रखी, आंसर आ गया एक बार की में, ठीक है। वन रख देते तो चार ऑप्शन सेम हो जाते, अगर कोई और वैल्यू रख देता तो हो सकता ना सेटिस्फाई करता, ठीक है। इस केस में आप जब जब a equals to b equals to c रखोगे आपका आंसर सेम आएगा, थ्री आएगा। इसके अलावा कोई और वैल्यू आप रखोगे आप देखोगे ये वेरीफाई नहीं करेगा। अब इसके पीछे रीजन है, अब वो समझते हैं बेसिक से कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को, उससे चीजें क्लियर हो जाएंगी। पूरा का पूरा मिटा रहा हूं मैं यहाँ पे। मैं क्या कर सकता हूं देखो इस क्वेश्चन में, इस तरह के क्वेश्चन सर्ट्स एंड इंडाइसेस में मैंने पढ़ा रखे हैं आपको। अगर x की पावर टू ए, y की पावर टू बी और z की पावर टू सी बराबर दे रखा तो इन सबको मैं k constant के बराबर मान सकता हूं, k के बराबर। तो मैं कह सकता हूं x की पावर टू ए भी मेरा k के बराबर होगा, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, k की पावर वन बाई टू है। अच्छा ऐसे ही अगर मैं बात करूं y की पावर टू बी भी मेरा किसके बराबर हो जाएगा, k के बराबर, तो y की वैल्यू भी क्या हो जाएगी मेरे पास, k की power one by two b. और सिमिलरली मेरे पास z की वैल्यू भी क्या हो जाएगी, k into में वन बाई टू सी। हमें बराबर दे रखा है क्या, एक्स स्क्वायर बराबर दे रखा है वाई जेड के। अगर एक्स स्क्वायर मेरा वाई जेड के बराबर है तो x क्या है मेरे पास, k की पावर वन अपॉन टू है, तो मैं कह सकता हूं k की पावर वन अपॉन में टू ए, इसका होल स्क्वायर है तो टू से मल्टीप्लाई, ये बराबर होगा y into Z के। y की वैल्यू क्या है मेरे पास, k into में वन अपॉन टू बी, और z की वैल्यू क्या है, k into में वन अपॉन में टू सी। ठीक, अगर मैं सोल्व करूंगा ये हो जाएगा k की पावर वन बाई ए, ये बराबर होगा मेरे पास k की power one upon two b plus one upon में टू सी के। K से क्या कैंसिल, पावर को इक्वेट कर देंगे, मैं कह सकता हूँ वन बाई ए बराबर होगा, यहाँ पे वन बाई टू कॉमन ले लिया, one upon b plus one upon c के। एल सी एम ले लो, यहाँ पे टू बाई ए मेरा बराबर हो जाएगा बी सी और ये हो जाएगा बी प्लस सी। अगर मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ क्रॉस मल्टीप्लाई, तो आप कहोगे टू मेरा किसके बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा a b plus a c divided by b c. अब हमें बी सी तो मिल गया, यहाँ पे ए बी भी मिल गया, हमें ए सी भी मिल गया, हमें बी सी की जरूरत है। अब बी सी यहाँ पे और चाहिए तो क्या कर सकता हूँ, क्या मैं वन को ऐड कर सकता हूँ दोनों जगह, ठीक है। ये दिमाग में आता नहीं है एग्जाम में कि वन ऐड कर लें, तो ये तीन हो जाएगा मेरे पास, यहाँ पे बी सी एल सी एम लेके बी सी और ये आ जाएगा A B plus A C plus B C. ये इसका बेसिक हो गया, अगर बेसिक से करोगे तो ऐसे करोगे, ठीक है। आंसर आ जाएगा मेरे पास तीन। क्लियर है, चलो आगे।
और यहाँ पे अगर आप इसे देखते हैं, ये कंडीशन जब जब आप देखो, ये मैं अगर टू को इधर मल्टीप्लाई कर देता हूँ, टू बी सी, जब जब मेरे पास A B plus A C के बराबर होगा तो ये सारी इक्वेशन सेटिस्फाई करेंगे। तो ये एक रिलेशन है ए बी और सी में, इस रिलेशन को जब जब हम ये वाला रिलेशन यूज करेंगे तब तक हमारा आंसर सेम आता रहेगा, ठीक है। वरना आप क्या कर सकते थे, मान लो टू बी सी की वैल्यू निकाल ली, ये आपके पास A B plus A C की वैल्यू आपके बराबर आ गई, तो A B plus A C को यहाँ पे क्या रख सकते थे आप, टू बी सी रख सकते थे। तो आपके पास होता है two B C plus B C divided by B C, और आंसर क्या हो जाएगा three B C divided by B C, और आंसर आ जाएगा मेरे पास थ्री। जैसे मर्जी कर सकते हो, अगर ये वन ऐड नहीं करना चाहते तो आप ऐसे वैल्यू पुटिंग भी कर सकते थे, ठीक है। चलो आगे, तो this is the important relation जो हमें बेसिक से निकल के आएगा, जो ये इक्वेशन दे रखी थी ये इस रिलेशन को बताने के लिए ही दे रखी थी। और जब आप देखोगे इस रिलेशन में भी जब जब मैं a equals to b equals to c करूंगा तो ये सेटिस्फाई कर जाएगा equals to b equals to c पे। इसलिए जब भी मैं ए बी सी की इक्वल वैल्यू रख रहा था मेरा हर केस में आंसर तीन आ रहा था, ठीक है। That was the reason behind it, ठीक। तो किस्मत थी कि हम एक वैल्यू सेम रख रहे थे तो आंसर आ रहा था, अगर कुछ और वैल्यू होती शायद सेम आंसर ना आता। अब मेरे पास देखो क्वेश्चन क्या दे रखा है, a plus b minus two का whole square plus b minus c minus five का whole square plus c minus a minus five का whole square equals to zero. इसकी वैल्यू बतानी है। अभी थोड़ी देर पहले पढ़ाया मैंने आपको कि एक perfect square number, perfect square number, perfect square number, तीनों का सम मेरे पास जीरो के बराबर आया, तो ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो। मैं कह सकता हूँ a plus b minus two equals to zero, मतलब ए प्लस बी किसके बराबर, दो के बराबर। सिमिलरली बी प्लस सी पांच के बराबर और सी प्लस ए किसके बराबर, पांच के बराबर। हमें वैल्यू बतानी है under root b plus c की whole power a, b plus c पांच के बराबर है, पांच की power a plus c plus a की होल पावर बी, तो पांच की पावर बी माइनस ए। अच्छा यहाँ पे ए और बी की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, बिना निकाले काम नहीं चलेगा। तीन इक्वेशन है, तीन वेरिएबल है, सोल्व करके एबीसी की वैल्यू निकाल सकते हैं। तीनों को क्या कर लो, ऐड कर लो। तीनों का ऐड करूंगा तो वैल्यू क्या बनेगी, आप कहोगे ये twice a plus b plus c बनेगा और ये इधर आ जाएगा दस और दो बारह। A plus b plus c की वैल्यू कितनी हो जाएगी, छह। अगर a plus b plus c की वैल्यू छह है, मुझे ए और बी की वैल्यू चाहिए, तो अगर इस वाली इक्वेशन में से इस वाली इक्वेशन को घटा दूं तो क्या आएगा मेरे पास, ए की वैल्यू मिल जाएगी। यहाँ पे इसमें से इसे घटाया तो ए की वैल्यू कितनी, छह माइनस पांच, और ये आ जाएगी एक। अगर मैं इस वाली इक्वेशन में से ये वाली इक्वेशन घटा दूं तो बी की वैल्यू मिल जाएगी, तो बी की वैल्यू अगेन छह माइनस पांच, ये आ जाएगी एक। पुट कर दो यहाँ पे, वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, ये पांच की पावर एक प्लस पांच की पावर एक माइनस वन, दस माइनस एक नौ, ये आ जाएगा तीन। क्वेश्चन हो गया खत्म। चलो आगे। <clears throat> अब ये वाला क्वेश्चन है, देखो थ्री की power a equals to twenty seven की power b equals to eighty one की पावर सी दे रखा है, एबीसी की वैल्यू एक सौ चौवालीस दे रखी है, हमें इसकी वैल्यू बतानी है कि क्या होगी।
देखो हमारे पास क्या है, तीन इक्वेशन है यहाँ पे, जितने इक्वल्स टू के साइन उतनी इक्वेशन, तीन ही वेरिएबल है, मतलब वैल्यू तो कुछ भी एज्यूम नहीं कर सकते, पूरा बेसिक से ही सोल्व करके आंसर आएगा। ठीक, अब हम क्या करेंगे इसे सोल्व करने के लिए, आप देखो ये थ्री ए है, ये ट्वेंटी सेवन बी है और ये थर्टी वन सी है। तो थ्री की power a equals to three का क्यूब है ये, तो थ्री की पावर थ्री भी हो जाएगा और ये थ्री की पावर फोर है, थ्री की power four c. Power equate कर देंगे अगर बेस सेम है तो मेरे पास a equals to three b equals to four c आ गया। अच्छा, ए बी सी की वैल्यू मुझे कितनी दे रखी है, एक सौ चौवालीस दे रखी है। ठीक, मैं क्या कर सकता हूं यहाँ पे, क्या मैं A ratio B ratio C बता सकता हूँ डायरेक्टली, ये पढ़ा रखा मैंने। अगर ए रेशियो बताना है तो वो क्या होगा, बी का कोएफिशिएंट और सी के कोएफिशिएंट से मल्टीप्लाई कर देंगे, रेशियो प्रोपोर्शन में सिखाया था। ए रेशियो कितना हो जाएगा, ट्वेल्व रेशियो। बी रेशियो निकालना है तो ए का कोएफिशिएंट और सी के कोएफिशिएंट को multiply, one into four four, और सी रेशियो निकालना है तो बी के कोएफिशिएंट और ए के कोएफिशिएंट को मल्टीप्लाई, तीन इंटू एक तीन। यहाँ पे किसी से कटेगा क्या मेरे पास, नहीं कट रहा, तीन चार बारह नहीं कटेगा किसी से। तो A ratio B ratio C निकल गया मेरे पास। ए बी सी की वैल्यू दे रखी है वन फोर्टी फोर, ठीक है, यहाँ पे सोल्व करके वैल्यू बतानी है, तो मैं इसे ट्वेल्व एक्स मान सकता हूँ, इसे फोर एक्स मान सकता हूँ, इसे थ्री एक्स मान सकता हूँ। इन तीनों को मल्टीप्लाई करूंगा, ट्वेल्व एक्स इंटू में फोर एक्स इंटू में थ्री एक्स, ये किसके बराबर, एक सौ चौवालीस के बराबर। मल्टीप्लाई करोगे एक सौ चौवालीस एक्स क्यूब है, एक सौ चौवालीस के बराबर एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास, एक्स क्यूब की वैल्यू वन, तो एक्स की वैल्यू वन। अगर एक्स वन हो गया तो ए की वैल्यू कितनी, बारह एक्स है तो बारह, बी की वैल्यू चार एक्स है तो चार, और सी की वैल्यू कितनी है, तीन एक्स तो तीन। ए बी सी की वैल्यू रख दो ट्वेल्व इंटू में वन अपॉन ए मतलब एक अपॉन में बारह, टू बी है तो वन अपॉन में चार दूनी आठ, और फाइव सी है तो वन अपॉन में पंद्रह। सम कर लूंगा, ये मेरे पास बारह हो जाएगा, एल सी एम कितना आ जाएगा, एक सौ बीस आ जाएगा। ठीक है, आठ पंद्रह और बारह का एक सौ बीस आ गया तो ये दस हो गया मेरे पास, ये पंद्रह हो गया, और ये मेरे पास कितना हो गया, पंद्रह इंटू आठ। सोल्व करो, यहाँ पे बारह से काटूंगा तो ये दस बचेगा यहाँ पे मेरे पास, यहाँ पे सोल्व करोगे तो दस जमा पंद्रह पच्चीस और आठ तैंतीस, तैंतीस भाग दस, option number A correct. Question हो गया खत्म। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरे पास देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, b plus सी एक एक्स के बराबर दे रखा है, c plus a b y के बराबर, a plus b c z के बराबर। इसकी वैल्यू बतानी है सोल्व करके क्या आएगी। अगेन मेरे पास क्या है, एक इक्वेशन है जिसमें छह वेरिएबल्स हैं, तीन इक्वेशन है, मतलब तीन वेरिएबल्स की वैल्यू कुछ भी मान सकता हूँ। तो मैं क्या कर लेता हूँ, एक्स वाई जेड तो यहाँ पे यूज करना है तो इसकी वैल्यू ज्यूम नहीं करनी, ए बी सी की वैल्यू अपनी मर्जी से ज्यूम कर लेते हैं। मैं क्या कर सकता हूँ, a equals to b equals to c equals to one रख लेता हूँ। ठीक है, अगर ये तीनों को मैंने वन कर दिया तो मेरे पास वैल्यू क्या बनेगी, ये b plus c one plus one two बनेगा, ये हो जाएगा वन इंटू एक्स एक्स। ऐसे ही अगर मैं यहाँ पे वन वन रख दूंगा तीनों को तो मेरे पास टू इक्वल्स टू वाई आ जाएगा, यहाँ पे वन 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 रख दूंगा तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, टू इक्वल्स टू जेड आ जाएगा। रख सकते हैं। अगर ये मेरे पास एक्स वाई जेड की वैल्यू टू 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 आ गई, यहाँ पे पुट कर दो, वन अपॉन में नाइन, वन अपॉन में two plus one three, one upon में two plus one three, one upon में टू प्लस वन थ्री, ये क्या हो जाएगा one upon nine, one plus one plus one three upon में थ्री बचेगा एल सी एम लेने के बाद, यहाँ से ये कट गया वन बाय नाइन मेरा आंसर आ गया, क्वेश्चन हो गया खत्म।
ठीक है। तो तीन इक्वेशन में तीन वेरिएबल्स की वैल्यू माननी थी, मैंने एबीसी की वैल्यू वन रखी, सेटिस्फाई कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही, आंसर आ गया मेरा, खत्म। आप एबीसी की वैल्यू कुछ और ट्राई रख करना चाहते थे, यहाँ पे कुछ और रखना चाहते थे तब भी रख सकते थे। मान लो आपके दिमाग में आता सर मैं ए की वैल्यू वन रखूंगा, बी की वैल्यू टू रखूंगा और सी की वैल्यू थ्री रखूंगा, कर लेना ट्राई। ये वैल्यूज रखोगे तब भी आप सोल्व करोगे, एक्स वाई जेड के अलग अलग वैल्यू जाएंगी, यहाँ पे पुट करोगे आपका आंसर आ जाएगा। ये सिंपल है, इसमें ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। कोई भी वैल्यू सकते हो, मैंने सिंप्लीफाई करने के लिए एबीसी की वैल्यू वन रख दी, ठीक। आगे अगर आप चाहते हो मैं इसे बेसिक से भी बताऊं तो एक बार बेसिक से भी करा देता हूं इस क्वेश्चन को। बेसिक से कैसे करेंगे, बेसिक भी पता होना चाहिए थोड़ा थोड़ा। अब मुझे क्या चाहिए, यहाँ पे x plus one चाहिए, ठीक है। यहाँ पे ए एक्स दे रखा है, अगर मुझे x plus one चाहिए तो यहाँ पे मुझे किससे ऐड करना पड़ेगा, आप कहोगे ये b plus सी है, यहाँ पे ए एक्स के बराबर है, तो यहाँ पे x plus one बनाने के लिए यहाँ पे a को ऐड कर दूं और यहाँ पे भी a को ऐड कर दूं, कर सकता हूँ। और आप कहोगे यहाँ पे इसे सोल्व करूंगा तो मेरे पास a common आ जाएगा, ये आ जाएगा x plus one, और मुझे डिनोमिनेटर में one upon x plus one चाहिए तो one upon x plus one किसके बराबर हो जाएगा, ये बराबर हो जाएगा मेरे पास a upon में b plus c plus a। Similarly आप सेम स्टेप्स इसमें फॉलो करोगे, यहाँ पे आप क्या कर दोगे, y plus one को कॉमन लेने के लिए b add करोगे, इसमें भी b add करोगे, तो आपके पास वैल्यू क्या बचेगी, वन अपॉन में y plus one equals to b upon में a plus b plus c। और ऐसी थर्ड में करोगे सेम c add कर देना इसमें, तो मेरे पास वैल्यू क्या बचेगी, वन अपॉन में z plus one, ये हो जाएगा c upon में a plus b plus c। इन तीनों को आपस में ऐड कर दोगे तो मेरे पास आ जाएगा वन अपॉन में x plus one plus one upon में y plus one plus one upon में z plus one, और ये किसके बराबर हो जाएगा, यहाँ पे वन बाई नाइन ये बराबर हो जाएगा मेरे पास <clears throat> a upon में a plus b plus c, b upon में b plus c a plus c, और यहाँ पे ए सी अपॉन में a plus b plus c। तो यहाँ पे नीचे डिनोमिनेटर तो सेम है, तो L C M a plus b plus c आएगा और यहाँ पे a plus b plus c ऊपर बचेगा, और ये किसके बराबर हो जाएगा, ये वन के बराबर हो जाएगा कट के। तो ये वाला पार्ट मेरा हमेशा वन के बराबर आएगा, तो मैं कह सकता हूँ वन बाय नाइन इंटू में वन, मेरा आंसर आ जाएगा वन। क्वेश्चन हो गया खत्म। चलूं आगे। अब देखो यहाँ पे वैल्यू क्या दे रखे है, बहुत थोड़ा सिंपल सा ही क्वेश्चन है। एक्स वाई जेड तीन वेरिएबल दे रखे हैं, such that x plus y तेरह है, वाई प्लस जेड पंद्रह है, जेड प्लस एक्स सोलह है। इसकी वैल्यू बतानी है। तीन इक्वेशन है, तीन वेरिएबल है, सोल्व करके बता देंगे आंसर क्या होगा। X plus y, y plus z, z plus x की वैल्यू है। तीनों को ऐड कर दूंगा तो मेरे पास two x plus y plus z आ जाएगा, और ये इन तीनों के सम के बराबर अट्ठाईस और सोलह कितना हो जाएगा मेरे पास, अट्ठाईस और सोलह हो जाएगा चौवालीस, और x plus y plus z की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, बाईस। अब यहाँ पे इसमें से ये घटा दूंगा तो मेरे पास z की वैल्यू आएगी, z की वैल्यू बाईस माइनस तेरह नौ, और इसमें से ये घटा दूंगा तो मेरे पास किसकी वैल्यू आएगी। अच्छा यहाँ पे आप देखो मुझे किस किस की वैल्यू निकालनी है। ये x y plus y x z divided by x y z है, x तो दोनों जगह कॉमन आके कट जाएगा, तो मुझे तो वैल्यू सिर्फ y plus z divided by y z की बतानी है। y plus Z की वैल्यू तो गिवन है पंद्रह, तो मुझे सिर्फ वाई जेड की वैल्यू बतानी है कि वाई जेड की वैल्यू क्या होगी। जेड की वैल्यू निकाल ली नौ, वाई की वैल्यू क्या आएगी, इस वाली इक्वेशन में से ये वाली इक्वेशन घटा दो, तो यहाँ पे z plus x को घटा दूंगा मैं किस में से, x plus y plus z में से, तो y की वैल्यू कितनी आएगी, बाईस माइनस सोलह छह, यहाँ पे पुट कर दो नौ प्लस सोलह, नौ इंटू सोलह छह सॉरी, तो आंसर आ जाएगा मेरे पास तीन से कट जाएगा ये पांच और ये दो, पांच भाग अट्ठारह, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट। ये वाला क्वेश्चन ट्राई करना है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका होमवर्क का है, कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना इसका आंसर क्या आएगा। इस टाइप का मैं ऑलरेडी क्वेश्चन करा चुका हूं आपको एक। अब ये हमारे पास एक क्वेश्चन आया है सिंप्लीफिकेशन का, ठीक है। chsl दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है, तेरह अक्टूबर की शिफ्ट का क्वेश्चन है। हमें ए की वैल्यू ये दे रखी है पूरी की पूरी, इतनी बड़ी खतरनाक सी, हमें वैल्यू बतानी है सिक्सटी ए की वैल्यू क्या होगी, ठीक। चार ऑप्शंस भी दे रखे हैं। अब क्या होगा देखो, पहले तो मुझे इसे सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। आप देखोगे यहाँ पे जब मैं स्क्वायर कर रहा हूँ तो जैसे पॉइंट वन का स्क्वायर करूंगा तो point zero point zero one आएगा, ऐसे ही यहाँ पे ये पॉइंट जीरो फोर आएगा, पॉइंट जीरो नाइन आएगा, और ऐसे चल रहा है पॉइंट में, तो पॉइंट के बाद हर बार दो डिजिट है, ठीक है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसे सिंप्लीफाई करने के लिए नीचे भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई और ऊपर भी हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर सकता हूँ, जिससे कि पॉइंट मेरा एलिमिनेट हो जाए पूरी तरीके से, ठीक। इधर मेरे दे रखा है क्यूब में दे रखा है सारी वैल्यू, तो मैं क्या कर सकता हूँ यहाँ पे पॉइंट एलिमिनेट करने के लिए ऊपर भी थाउजेंड से मल्टीप्लाई और नीचे भी थाउजेंड से मल्टीप्लाई, सिंप्लीफाई हो जाएगा मेरे पास, ठीक। अच्छा, यहाँ पे या तो आप क्या करो, हमने हंड्रेड हंड्रेड से पहले मल्टीप्लाई करता तो ऊपर दस से मल्टीप्लाई कर दो, अब नीचे भी दस से मल्टीप्लाई कर दो, थाउजेंड से करने की जरूरत क्या, सौ सौ पहले कर चुके हैं। तो मेरे पास वैल्यू क्या बचेगी, आप देखोगे यहाँ पे सब जगह से पॉइंट हट जाएगा, पॉइंट वन का होल क्यूब करूंगा तो पॉइंट के बाद तीन वैल्यू जाएंगी, तो डायरेक्टली मेरे पास क्या बचेगा, यहाँ पे ऊपर पूरा थाउजेंड से मल्टीप्लाई हो गया तो मेरे पास बचेगा one cube plus two cube plus three cube plus three into में पांच प्लस सोलह प्लस सत्ताईस और प्लस छत्तीस डिवाइडेड बाय मेरे पास नीचे क्या बचेगा, यहाँ पे अगर मैं सौ से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो मेरे पास क्या बचेगा, ये zero point zero one into सौ मतलब वन प्लस यहाँ पे बचेगा फोर प्लस नौ प्लस चार प्लस छह प्लस बारह और यहाँ पे एक दस और बचा हुआ है मेरे पास इंटू में दस, ठीक है। ये मेरे पास ए की वैल्यू आ जाएगी। सोल्व करो यहाँ पे क्या आंसर आ रहा है, ठीक है। एक और दो का क्यूब कितना, आठ और सत्ताईस, सत्ताईस है ये आठ है और एक है, इन तीनों का सम कर दूंगा तो वैल्यू आ जाएगी मेरे पास पैंतीस और एक छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, बहत्तर प्लस यहाँ पे क्या बचा मेरे पास तीन इंटू में बत्तीस और सोलह अड़तालीस, और नीचे कितना बचा है मेरे पास सोल्व होने के बाद, या पूरा ही सोल्व कर लो, अड़तालीस तिया एक सौ चौवालीस हो जाएगा, एक सौ चौवालीस जमा बहत्तर करूंगा तो वैल्यू आ जाएगी मेरे पास दो सौ सोलह। नीचे कितना बचेगा, चार पांच चौदह अट्ठारह चौबीस और छत्तीस, तीन सौ साठ। आप देखोगे छत्तीस का टेबल मैं आपको कई बार याद करने को कहता हूँ, छत्तीस इंटू छह होता है ये, तो ये मेरे पास छह बाई दस वैल्यू बचेगी यहाँ पे, इसे चाहो तो दो बाय पांच भी लिख सकते हो, वरना आपको सिक्सटी ए की वैल्यू बतानी है, ए की वैल्यू आ गई तो सिक्सटी ए की वैल्यू कितनी होगी, ये हो जाएगा सिक्सटी इंटू में छह भाग दस, वैल्यू आ जाएगी छह छह छत्तीस, छत्तीस मेरा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। अगर आप ध्यान दोगे इसमें तो यहाँ पे आइडेंटिटी बन रही है, आप वो आइडेंटिटी भी यूज कर सकते हो इस क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे अगर मैं इसे पॉइंट जीरो पॉइंट वन को ए मान लूँ, इसे जीरो पॉइंट टू को बी और इसे जीरो पॉइंट थ्री को सी मान लूँ, तो आप देखोगे यहाँ पे ये a square plus b square plus c square दिख जाएगा। और यहाँ पे आप देखोगे जीरो पॉइंट जीरो फोर कुछ और ना हो गया, ये टू ए बी है, ये टू बी सी है और टू ये टू सी ए है। ठीक, तो मैं नीचे लिख सकता हूँ ये a plus b plus c का होल स्क्वायर, मतलब ये मेरे पास zero point one plus zero point two plus zero point three का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक, अच्छा ऊपर वाले पार्ट की बात करेंगे अगर हम, तो ये मेरे पास क्या दे रखा है, जीरो पॉइंट वन का होल क्यूब, जीरो पॉइंट टू का और जीरो पॉइंट थ्री का। तो कहीं ना कहीं ये ए क्यूब, बी क्यूब और सी क्यूब दिख रहा है। जब भी आपको ए क्यूब, बी क्यूब और सी क्यूब दिख जाए तो आपके दिमाग में अलग अलग आइडेंटिटीज आ सकती हैं। ठीक है, a cube plus b cube plus c cube कौन से फॉर्मूले में मिलता है आपको, या तो आपके पास फॉर्मूला हो a cube plus b cube plus c cube minus three a b c equals to zero, वो तो एक स्पेसिफिक केस में होता है। वो कब होता है, जब हमारे पास क्या हो, ए बी सी की वैल्यू क्या हो जाए, a plus b plus c या तो जीरो हो या फिर a equals to b equals to c हो, या तो तब मिलेगा। वरना अगर a cube plus b cube plus c cube, यहाँ पे तो a plus b plus c zero नहीं बन रहा, तो थ्री ए बी सी वाला कोई लिंक तो बनेगा नहीं यहाँ पे। तो मैंने कहा यहाँ पे a cube plus b cube plus c cube दिख रहा है, उसके बाद यहाँ पे प्लस में थ्री इंटू में कुछ वैल्यू दे रखी है, फिर प्लस में कोई वैल्यू दे रखी है, तो कहीं ना कहीं हो सकता है मेरा कोई और फॉर्मूला बन रहा हो। आप याद करो किस और फॉर्मूले में a cube plus b cube plus c cube आता है। आप कहोगे अगर मैं a cube a plus b plus c का होल क्यूब करता हूं तो उसके फॉर्मूले में भी तो मेरे पास a cube plus b cube plus c cube plus कुछ और चीजें आती हैं। हमने फॉर्मूला पढ़ा था a cube plus b cube plus c cube plus three a plus b into में बी प्लस सी इंटू में सी प्लस ए होता है। ठीक है, आप देखोगे जो ये वाला फॉर्मूला है यहाँ पे ऊपर यही फॉर्मूला बन रहा है, इसे बस थोड़ा सा और खोल रखा है। मैं आपको दिखाता हूँ एक्चुअली में फॉर्मूला क्या है। जब हम ये वाला फॉर्मूला निकालते हैं ना a cube a plus b plus c का होल क्यूब बेसिक से, और ये वाला फाइनल रिजल्ट निकल के आता है, उससे सेकंड लास्ट स्टेप में हमारे पास आता है a cube plus b cube plus c cube. अगर उसमें थ्री को कॉमन ले लूं मैं बाहर, तो यहाँ पे आप देखोगे ये बनेगा a cube plus b cube plus c cube plus three, यहाँ पे आ जाएगा a square b plus c plus b square c plus a plus c square a plus b. ठीक है, और यहाँ पे आगे आएगा प्लस, मेरे पास वैल्यू बन जाएगी सिक्स ए बी सी। आप देखोगे यहाँ पे ये जो मेरे पास ऊपर दे रखा है ना, ये वही दे रखा है, ये a cube plus b cube plus c cube है प्लस थ्री, यहाँ पे a square b plus c plus c square a plus b plus b square a plus c है, और यहाँ पे आप देखोगे प्लस में मेरे पास क्या हो जाएगा, ये सिक्स इंटू में ए बी सी है। तो यहाँ पे जो ऊपर फॉर्मूला बन रहा है ये zero point one plus zero point two plus zero point three का होल क्यूब का फॉर्मूला बन रहा है। आप इसे सोल्व करोगे तो मेरे पास क्या बचेगा, ये ऊपर पावर टू से पावर थ्री को काटूंगा तो पावर वन बचेगी, तो मेरे पास बचेगा zero point one plus zero point two plus zero point three, और इसे सोल्व करूंगा तो ये one plus two plus three मेरे पास वैल्यू कितनी बन जाएगी, तीन और तीन छह।
ठीक है, और डिवाइडेड बाय पॉइंट में है तो दस, तो ए की वैल्यू ये आ जाएगी। अगर ये फॉर्मूला दिख गया तो आप ऐसे कर सकते हो, लेकिन चांसेस कम है। देखो ये वाला फॉर्मूले पे ज्यादा क्वेश्चन नहीं पूछे गए, मैंने बताया आपको chsl दो हज़ार उन्नीस में ही एसएससी ने पहली बार इस फॉर्मूले को एक्सप्लोइट किया, वो भी दो बार, एक क्वेश्चन पहले कराया था, एक क्वेश्चन ही है, ठीक है। इसमें भी ये वाली फॉर्म में भी इसे स्प्लिट करके दे रखा है, डायरेक्ट फॉर्मूला भी नहीं दे रखा जो आप डायरेक्टली सोच के लगा पाओ। क्लियर हो गया ये पॉइंट? तो दिखना मुश्किल है तो बेसिक से आप बिल्कुल कर सकते हो इस क्वेश्चन को, बेसिक से कम टाइम में कैसे करना है वो भी मैंने बता दिया है, ठीक है। ए की वैल्यू आ गई तो सिक्सटी ए की वैल्यू आप निकाल सकते हो। चलूं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अब ऐसे सिंप्लीफिकेशन का एक और क्वेश्चन रिसेंटली पूछा गया है S S C C P O twenty twenty examination में, ठीक है। ये वाला क्वेश्चन भी काफी अच्छा है। आप देखोगे यहाँ पे zero point three two five का होल स्क्वायर दिख रहा है, ठीक है, फिर zero point one seven five का होल स्क्वायर दिख रहा है, फिर प्लस में कुछ दिख रहा है मुझे, और ऐसे डिनोमिनेटर में भी सेम चीज दिख रही है मुझे, ऐसे ही कुछ है, फाइव इंटू में दिस, फिर three point seven five minus में फिर ये वैल्यू दे रखी है, plus zero point five divided by one point five. इसे सोल्व करना है और बताना आंसर क्या होगा। क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो मैं कोशिश करूंगा कि पॉइंट को एलिमिनेट करूं, जिससे कि पॉइंट बहुत परेशान करते हैं ना ये। आप देखोगे यहाँ पे पॉइंट थ्री टू फाइव है, यहाँ पे पॉइंट थ्री टू फाइव है, ठीक है। पॉइंट मतलब मल्टीप्लाई करने के बाद पॉइंट के बाद छह वैल्यू चली जाएंगी, तीन और तीन छह। तो मैं क्या ऊपर के सारे पार्ट में इसे सोल्व करने के लिए टेन की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई कर दूं, और ऊपर टेन की पावर सिक्स से कर रहा हूं तो नीचे भी टेन की पावर सिक्स से मल्टीप्लाई कर सकता हूं, तो थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाएगा मेरे पास। तो अब मेरे पास बचेगा क्या, लिखूं थ्री ट्वेंटी फाइव इंटू में थ्री ट्वेंटी फाइव प्लस ये वन सेवेंटी फाइव इंटू में वन सेवेंटी फाइव हो जाएगा, ठीक है। तीन जीरो यहाँ से हटेगी, यहाँ तीन के बाद तीन वैल्यूज थी बढ़ जाएगा, प्लस यहाँ पे मेरे पास यहाँ पे पॉइंट के बाद एक दो तीन चार पांच वैल्यू है, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास दो पच्चीस है, तो पच्चीस इंटू दस इंटू में लिख सकता हूँ, फोर फिफ्टी फाइव बचेगा मेरे पास, और डिवाइडेड बाय मेरे पास यहाँ पे क्या बचेगा, अगर मैं मल्टीप्लाई कर रहा हूँ इसमें टेन की पावर सिक्स से, तो चार जीरो यहाँ पे है, दो जीरो दो चार वैल्यू जीरो पॉइंट के बाद यहाँ पे है, दो वैल्यू यहाँ पे, तो हट जाएंगी सारी की सारी, तो बचेगा पांच इंटू में पैंसठ इंटू में थ्री ट्वेंटी फाइव, और यहाँ पे बचेगा मेरे पास तीन वैल्यू यहाँ पे पॉइंट के बाद तीन यहाँ पे, हट जाएंगी सारी, सात इंटू में एक सौ पचहत्तर इंटू में पच्चीस। थोड़ा सिंप्लीफाई हो गया, कम से कम डर तो नहीं लगेगा पॉइंट देख के कि पॉइंट में गलती ना कर दें। ये zero point five divided by one point five है तो हटा दूंगा ये तो वैसे ही, तो ये पांच बाय पंद्रह मतलब एक भाग तीन बचेगा। क्लियर होगा, थोड़ा सिंप्लीफाई हो गया। अब सोल्व करने के लिए अब देखोगे अगर आप थ्री ट्वेंटी फाइव को ए मान लो तो ये ए स्क्वायर है, ये मेरे पास क्या है बी स्क्वायर है, तो A square plus B square plus something कहाँ देखते हैं हम, क्या कहीं ना कहीं यहाँ पे मेरे पास A square plus B square मुझे दिखता है, या तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो मेरे पास, A square plus B square plus two A B की फॉर्म बना रहा हूं, या फिर जब मैं क्या करता हूं A cube minus B cube का एक्सपेंशन करता हूं या फिर A cube plus B cube का एक्सपेंशन करता हूं तब आता है। तो ये दो चीजें दिख रही हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे ये क्यूब तो किसी का दिख नहीं रहा मुझे, यहाँ पे भी क्यूब किसी चीज का दिख नहीं रहा, ठीक है। तो इसका मतलब कहीं ना कहीं ये ए वाली फॉर्म दे रहा होगा, ठीक है, तभी क्वेश्चन सोल्व हो रहा होगा, वरना नहीं होगा। और नीचे भी अगर आप थोड़ा सा सिंप्लीफाई करोगे तो पांच इंटू पैंसठ तो छह सौ पच्चीस आ जाएगा, तो क्या ये तीन सौ पच्चीस तीन सौ पच्चीस आ जाएगा, सॉरी तीन सौ पच्चीस का होल स्क्वायर है। यहाँ पे सात इंटू पच्चीस कर दूंगा तो एक सौ पचहत्तर बन जाएगा, तो माइनस मेरे पास एक सौ पचहत्तर का होल स्क्वायर है। तो यहाँ पे तो अगर इसे मैं ए मान लूं, इसे बी मान लूं, तो डिनोमिनेटर में तो क्या दिख रहा है मुझे, A square minus B square दिख रहा है। न्यूमरेटर में देखोगे मुझे A square plus B square, तो चांसेस है अब यहाँ पे अगर सोल्व करना है ये टू ए बी ही बन रहा हो। आप चेक करना चाहो चेक कर सकते हो कि वैल्यू क्या आएगी। इसे फैक्टर्स में आपको थोड़ा सा स्प्लिट करना पड़ेगा। आप देखोगे टू ए बी होता तो क्या होता, टू इंटू ए कितना मेरे पास तीन सौ पच्चीस और बी कितना एक सौ पचहत्तर, इस फॉर्म में कन्वर्ट होना होता। तो एक सौ पचहत्तर बनाने के लिए मुझे क्या चाहिए, पच्चीस में सात की जरूरत है, तो सात इसमें से तो नहीं मिलेगा, इसमें से मिलेगा। इसे सात से भाग दोगे तो वैल्यू कितनी आएगी, सात छह मेरे पास कितना हो जाएगा बयालीस, और पांच बचेगा तो पैंसठ, पैंतीस मतलब पंजे जाएगा। तो मैं कह सकता हूं ये मेरे पास वैल्यू आएगी पैंसठ इंटू में सात, तो सात इधर मल्टीप्लाई कर दूंगा इसमें, तो वैल्यू कितनी हो जाएगी मेरे पास, सात पंजे सात इंटू पच्चीस, ये वैल्यू बन जाएगी मेरे पास एक सौ पचहत्तर। तो ये हो जाएगा मेरे पास एक सौ पचहत्तर, तो यहां से मिल गया इन दोनों के मल्टीप्लीकेशन से। फिर मेरे पास दस बचा, पैंसठ बचा, और यहाँ पे तीन सौ पच्चीस इंटू दो है, तीन सौ पच्चीस इंटू दो भी क्या है छह सौ पचास ही है। तो क्या ये टू ए बी की फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा? दोबारा देखो, मैं इसे स्प्लिट करके अलग से दिखा देता हूं आपको। वैसे तो एग्जाम में ये ऐसे ही मैच कर रहा होता है तभी क्वेश्चन बनता है, वरना पूरी कैलकुलेशन तो आपसे कोई भी नहीं कराना चाहेगा, ठीक है, लॉजिक बनता नहीं है पूरी कैलकुलेशन कराने का। मैंने इसे लिखा सात इंटू में पैंसठ, ठीक है, इसे दस को मैं लिख सकता हूँ दो इंटू में पांच, ठीक है। तो मेरे पास वैल्यू क्या बचेगी, इस सात को मल्टीप्लाई करना है इसमें और इस पांच को मल्टीप्लाई करना है पैंसठ में, तो आपके पास आ जाएगा ये टू इंटू में पैंसठ इंटू पांच तीन सौ पच्चीस और सात इंटू पच्चीस मतलब एक सौ पचहत्तर। तो आपके पास फॉर्मूला क्या बन जाएगा, ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो ये वैल्यू हो जाएगी मेरे पास तीन सौ पच्चीस जमा पिछहत्तर का whole square divided by A square minus B square, A plus B A minus B, तो तीन सौ पच्चीस प्लस एक सौ पचहत्तर इंटू में तीन सौ पच्चीस माइनस एक सौ पचहत्तर। सोल्व कर लो, प्लस वन बाई थ्री है यहाँ पे, ठीक है, तो ऊपर ये तो कट जाएगा, मेरे पास बचेगा नीचे ऊपर तीन सौ पच्चीस जमा एक सौ पचहत्तर, नीचे बचेगा तीन सौ पच्चीस माइनस एक सौ पचहत्तर प्लस एक भाग तीन। ये क्या आएगा मेरे पास, ये तो पांच सौ बन गया, यहाँ पे नीचे घटाऊंगा तो वैल्यू कितनी बन जाएगी, ये बचेगा मेरे पास डेढ़ सौ, पांच सौ बाई डेढ़ सौ प्लस एक भाग तीन, पचास से काट देंगे तीन आएगा, ये पचास से काटूंगा दस, दस भाग तीन प्लस एक भाग तीन है, तो मेरे पास क्या बचेगा, ग्यारह भाग तीन बचेगा। ग्यारह भाग तीन मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। This is the final answer. Clear सबको? चलो आगे, ठीक है, इसे नोट कर लेना कॉपी में, क्योंकि पहली बार एस एस सी ने इतना घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा सिंप्लीफिकेशन पे, ठीक है। तो आने वाले टाइम में सेम टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वैल्यू से आगे पीछे छेड़खानी करेंगे। आपको बस ये याद रखना है कि किसका फॉर्मूला बन सकता है, थोड़ा सा आइडिया लगाओ। अगर आप इस तक पहुंच गए कौन सा फॉर्मूला बन सकता है तो क्वेश्चन में फिर कुछ नहीं रह गया, फिर तो निकाल ही लोगे आंसर आप।
नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरे पास, मुझे P क्या दे रखा है, इसके बराबर दे रखा है, मुझे बताना है इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन सही रहेगा। ठीक है, ये algebra में पढ़ा रखा है इस टाइप का कॉन्सेप्ट। अब इसमें क्या करते हैं, देखो ये मुझे a की power one zero two four minus one divided by a minus one, यहाँ पे divided by a plus one divided by a minus one a minus one, ऐसा ऑप्शन में दिख रहा है। ठीक है, आप एक काम कर सकते हो, या तो यहाँ पे क्या मैं a minus one से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर सकता हूँ सब में। जैसे ही मैंने यहाँ पे ऊपर a minus one से मल्टीप्लाई करा और डिवाइड भी कर दिया a minus one से, तो बचेगा क्या, यहाँ पे a plus one है, फिर a square plus one है, और यहाँ पे a की पावर फोर प्लस वन है, और ये चलता रहेगा कहाँ तक, a की power five one two plus one तक। अब इसे करने का देखो फायदा क्या होगा। अब हमने यहाँ पे क्या देखा था, यहाँ पे मेरे पास a की power one two power four double double होती जा रही है पावर। आप देखोगे जैसे मैं a minus one को a plus one से मल्टीप्लाई करूंगा क्या आएगा, a square minus one. ठीक है, a plus b a minus b का फॉर्मूला यूज कर लिया। अब a square minus one को a की स्क्वायर प्लस वन से मल्टीप्लाई करूंगा तो इन दोनों से रिजल्ट क्या देगा, a की पावर फोर माइनस वन। फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करूंगा तो a की पावर एट माइनस वन, और ये सीक्वेंस चलता रहेगा या नहीं चलता रहेगा। अब लास्ट में मेरे पास a की power five one two plus one है, तो लास्ट में इससे पहले जो वैल्यू बचेगी वो a की power five one two minus one बचेगी, और इसमें इससे मल्टीप्लाई करूंगा तो वैल्यू क्या आ जाएगी, a की power five one two into two power five one two में टू से मल्टीप्लाई करूंगा तो a की power two zero one four, ठीक है, one zero two four sorry, minus one divided by a minus one. ये मेरा इस क्वेश्चन का आंसर बचेगा, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ठीक, ये question S S C C P O twenty nineteen tier one में पूछा गया था, एक अच्छा क्वेश्चन है। ठीक है, इसे समझ लेना कैसे करना है, आगे वाले एग्जाम्स में ये रिपीट कर सकता है। ठीक है, हमें ये रूट में दे रखी है एक वैल्यू, प्लस रूट में ये वैल्यू है, रूट में ये वैल्यू है और ये रूट में ये वैल्यू है। इसे सोल्व करके हमें वैल्यू बतानी है कि फाइनली मेरे पास आंसर क्या होगा। देखो ये सिक्स नाइन वन टू ना ही एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, ना ही zero point five two nine two एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, तो डायरेक्टली नहीं कर पाएंगे। ठीक है, अप्रॉक्सीमेट वैल्यू निकालोगे, चार ऑप्शन जैसे इतनी दूर दूर दे रखे हैं, अप्रॉक्सीमेट वैल्यू से आप डेफिनेटली कर सकते हो, लेकिन उसके लिए भी आपको स्क्वायर रूट के बेसिक्स पता होने चाहिए कैसे निकालना है। ठीक, अब एग्जाम में कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें कंपोनेंटो एंड डिविडेंडो का कंसेप्ट पता होना चाहिए, वो मैं एक बार आपको समझा देता हूँ कंपोनेंटो एंड डिविडेंडो क्या होता है। अब मुझे एक छोटे से एग्जाम्पल से समझा रहा हूँ। मैंने कहा वन बाई थ्री, क्या ये मेरे पास थ्री बाई नाइन के बराबर होता है? होता है, तीन से काट दोगे, क्या ये दोनों चीजें मेरे पास बराबर हैं? तो क्या मैं इसे वन बाई थ्री को ए मान लूं और इसे बी मान लूं और इसे सी मान लूं और इसे डी मान लूं, क्या ये दोनों भी बराबर रहेंगे? रहेंगे। अगर मैं इन दोनों में क्या कर दूं, वन को ऐड कर दूं, तो मेरे पास क्या आएगा, आप कहोगे ये हो जाएगा a plus b divided by b और ये हो जाएगा मेरे पास c plus d divided by d। क्या ये दोनों अब भी इक्वल रहेंगे? ऐसे ही मैं क्या करता है यहाँ पे, मैं क्या कर देता यहाँ पे ए बाई बी मेरा बराबर दे रखा था सी बाई डी के, इसमें दोनों में अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर देता वन को और इसमें से भी सब्ट्रैक्ट कर देता मैं वन को, तब भी मेरे पास ये दोनों बराबर रहते और मैं कहता मेरे पास वैल्यू आ जाती a minus b divided by b बराबर हो जाता c minus d divided by d।
ठीक है। अब जो ये ऑपरेशन मैंने परफॉर्म किया प्लस वन करके, इस ऑपरेशन को बोलते हैं कंपोनेंडो और इस ऑपरेशन को बोलते हैं डिविडेंडो। और कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो की जब मैं बात करता हूं तो मैं क्या करता हूं, इन दोनों इक्वेशन को आपस में डिवाइड कर दो। इस वाली इक्वेशन को डिवाइड कर दो इस वाली इक्वेशन में, तो आप कहोगे a plus b divided by b है, यहाँ पे a minus b divided by b, b से b cut जाएगा, a plus b divided by a minus b किसके बराबर हो जाएगा, क्या ये मेरा बराबर हो जाएगा c minus d divided by c plus d divided by c minus d के। ये इस ऑपरेशन को बोलते हैं पर कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। आप चाहो तो यहाँ पे भी चेक कर सकते हो, यहाँ पे मेरे पास a और b की वैल्यू ये थी, ये a था, ये b था, ये c था, ये d था। अगर मैं इसे सोल्व करता हूँ कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो इसमें लगाता हूँ तो ये क्या हो गया, one plus three divided by मेरे पास वन माइनस थ्री होगा, और इधर क्या होगा आप चेक कर लो, three plus nine divided by three minus nine. Solve करने के बाद वैल्यू कितनी बचेगी यहाँ पे फोर बाई माइनस टू, और ये वैल्यू कितनी आएगी मेरे पास ट्वेल्व बाई यहाँ पे आ जाएगा माइनस सिक्स। तो यहाँ पे मेरे पास माइनस टू बचेगा, यहाँ पे भी माइनस टू इक्वल आ जाएगा दोनों केसेस में माइनस टू। तो इस ऑपरेशन को बोलते हैं कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो। क्लियर हो गया ये पॉइंट। अच्छा, अब देखो मैंने क्या करा, अब इसे मैं थोड़ा सा मिटा रहा हूं, सारा का सारा ये नोट कर लेना या स्क्रीनशॉट ले लो। अब मैंने आपको ये बताया कि यहाँ पे अगर मैं a by B मुझे c by D के बराबर दे रखा है तो कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगाऊंगा तो मेरे पास वैल्यू क्या आएगी, मेरे पास आएगा a plus b divided by a minus b, ये बराबर हो जाएगा c plus d divided by c minus d. अच्छा, क्या इसमें मैं दोबारा कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा दूं? तो कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगाऊंगा तो मैं क्या करूंगा, पहले न्यूमरेटर न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर ऐड किया था तो यहाँ पे न्यूमरेटर में डिनोमिनेटर को ऐड करूंगा, तो मेरे पास a plus b plus a minus b, अब न्यूमरेटर में से डिनोमिनेटर को घटा दूंगा तो a minus B plus मेरे पास क्या हो जाएगा, a plus B हो जाएगा, माइनस में a plus B हो जाएगा। ये किसके बराबर आ जाएगा मेरे पास, ये बराबर हो जाएगा मेरे पास c plus D plus में c minus d divided by c plus d minus में c minus D, यही वैल्यू होगी। आप इसे सोल्व करो, इधर क्या बचेगा आपके पास, ऊपर टू ए बचेगा या नहीं बचेगा, b से b cancel हो जाएगा, और नीचे मेरे पास क्या बचेगा यहाँ पे, ये a plus b minus a minus b आएगा, मैंने थोड़ा उल्टा लिख दिया, ठीक है। तो मेरे पास ये नीचे क्या बचेगा, टू बी बचेगा, नीचे a से a cancel हो जाएगा, और ये आ जाएगा a by B, to से टू कैंसिल कर लो। और इधर करूंगा मैं तो सिमिलरली मैं सोल्व करने के बाद इधर सोल्व करूंगा तो ये आएगा two c by two d, या फिर मैं कह सकता हूँ सी बाई डी। तो मैंने कहा दोबारा componendo and dividendo operation perform करा तो ये ए बाई बी मेरा किसके बराबर आ गया, सी बाई डी के। तो मैंने पहले इस पे ऑपरेशन लगाया कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो तो ये रिजल्ट आया, अब इस पे दोबारा कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगाया तो ये रिजल्ट आया। तो मैं कह सकता हूं किसी भी की वैल्यूज पे मान लो मुझे ए बाई बी दे रखा है एक्स के बराबर, तो अगर ए बाई बी पे मैं दो बार कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगाऊंगा तो दोबारा मुझे एक्स की वैल्यू मिल जाएगी और again a by b equals to x आ जाएगा। क्लियर है ये पॉइंट?
तो दो बार कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो किसी भी ऑपरेशन पे लगाऊंगा मैं तो सेम एग्जैक्ट पुरानी वैल्यू पे पहुंच जाएगा। अब ऐसे ही हमारे पास एक क्वेश्चन है और हमने ये चीज भी नोट करी कि अगर मैं a plus b divided by a minus b, a plus b divided by a minus b पे कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा रहा हूं तो मेरे पास रिजल्ट क्या बच रहा है, ये a by B में कन्वर्ट हो रहा है। ये रिजल्ट भी याद है, ठीक, ये दोनों रिजल्ट याद रखना, अभी क्वेश्चन में मदद करेंगे, आराम से आंसर आ जाएगा मेरा। मेरे पास क्वेश्चन था ये, अगर मुझे इसे सोल्व करना है तो मैं कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो की मदद लूंगा। मैं कहूंगा अगर मैं यहाँ पे कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा देता हूँ, मान लेता हूँ इसे एक्स के बराबर, तो कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो क्या हो जाएगा इसका, आप कहोगे ये ए है, ये बी है, ये ए है, ये ए माइनस बी है। कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगाऊंगा तो ए बाई बी बचेगा, मतलब मेरे पास अंडर रूट में एक बड़ा अंडर रूट लगा लो, zero point six nine one two divided by मेरे पास वैल्यू क्या बचेगी, ये बचेगी मेरे पास zero point five two nine two, यही बचेगा। और यहाँ पे कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगाऊंगा तो मेरे पास क्या बन जाएगा, ये बनेगा x plus one divided by x minus one. इसे सोल्व कर लेंगे, पॉइंट से पॉइंट घटा लेंगे। अब इसे काट सकता हूँ क्या मैं किसी वैल्यू से? आप देखोगे यहाँ पे मेरे पास बारह है, यहाँ पे बयानवे है, ये डायरेक्टली मेरा चार से तो कट ही जाएगा, ठीक है, क्योंकि लास्ट के दो डिजिट दोनों चार से कट रही है मेरी। चार से काटूंगा तो आंसर क्या आएगा मेरे पास, ऊपर ये मेरे पास सोलह ग्यारह बचेगा, तिया दूनी सॉरी, और यहाँ पे काटने के बाद थर्टी टू एट, और नीचे कितना आएगा चार से काटने के बाद तेरह दूनी और तिया। अब ये और किससे कर सकता है, आठ दस सिक्स नाइन वन टू था, ठीक है, थोड़ा मैंने गड़बड़ कर दिया कैलकुलेशन में, सिक्स नाइन है तो मेरे पास सेवन जा जाएगा, one seven two eight divided by one two one three two three. अब ये आगे और किससे कर सकता है आपका, आगे काटना चाहो तो इसे, ये आठ और दो दस, अट्ठारह, सम अट्ठारह बन रहा है, नीचे भी सम नौ बन रहा है, तो नौ से पूरा पूरा कट जाएगा। नौ से पूरा पूरा काटूंगा तो वैल्यू कितनी बनेगी मेरे पास, ये नौ एकम नौ, ठीक है, ये मेरे पास बचेगा बयासी, निम्मा जाएगा और अट्ठारह दूनी जाएगा, और यहाँ पे काटूंगा नौ से तो एकम फोर्टी टू चौक जाएगा छत्तीस और सिक्सटी थ्री सेवन जा, ये वैल्यू आ गई मेरे पास। अब अगेन ये तीन से कट रहा है, तीन से काटूंगा तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास सिक्सटी फोर, और यहाँ पे काटूंगा तीन से तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, ये वैल्यू आ जाएगी फोर्टी नाइन। रूट में sixty four by forty nine है तो इसे मैं आठ बाय सात लिख सकता हूँ, ये किसके बराबर x plus one divided by x minus one. दोबारा कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा दो यहाँ पे, अब तो कितना हो जाएगा ये आठ प्लस सात डिवाइडेड बाय आठ माइनस सात, और ये किसके बराबर x के बराबर आ जाएगा, x by one के, ठीक। तो ये वैल्यू पंद्रह इक्वल्स टू एक्स के बराबर, x की वैल्यू आ गई पंद्रह, exact answer option number C होगा। तो अभी हमने यहाँ पे मैंने आपको x plus one x minus one ये लिख के दिखाया, एग्जाम में कुछ नहीं करना, आपको कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगाना, सोल्व करना है, फिर दोबारा कंपोनेंडो एंड डिविडेंडो लगा के अपना आंसर बता देना, क्वेश्चन हो गया खत्म, ठीक।
अब मेरे पास क्या क्वेश्चन है, देखो मेरे पास क्वेश्चन दे रखा है, ये एक एक पॉलिनोमियल है जो सात रिमाइंडर देता है और जीरो रिमाइंडर देता है। जब मैं इसे टू एक्स माइनस थ्री और एक्स प्लस टू से डिवाइड करता हूं, हमें वैल्यू बतानी है ए और बी की वैल्यू क्या रहेंगी। ठीक, अच्छा एक चीज बताओ मुझे, इन दोनों से डिवाइड होने के बाद जो रिमाइंडर रहता है, इस तरह के केसेस में करते क्या है, जिससे डिवाइड कर रहा हूं उसे जीरो के इक्वल मान लो। जैसे मुझे टू एक्स माइनस थ्री क्या करना है, टू एक्स माइनस थ्री से डिवाइड होने के बाद रिमाइंडर सात दे रहा है, तो टू एक्स माइनस थ्री को जीरो के इक्वल मान लूंगा। मैं कहूंगा टू एक्स की वैल्यू किसके बराबर, थ्री के बराबर, और एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, थ्री बाई टू। अगर यहाँ पे एक्स की वैल्यू थ्री बाई टू रखोगे ना आप इस इक्वेशन में, तो ये जो बराबर होगा इसे रिमाइंडर के बराबर पुट कर देना, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, और ऐसे ही अगर मैं करूं यहाँ पे x प्लस टू को जीरो के बराबर रखूंगा तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी मेरे पास, माइनस टू। तो यहाँ पे x को रिप्लेस करके अगर आप माइनस टू रख दोगे तो फाइनली जो इक्वेशन कन्वर्ट होगी वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, उसकी वैल्यू जीरो के बराबर आ जाएगी, क्योंकि रिमाइंडर जीरो दे रहा है। तो कौन सा आसान है मेरे लिए, माइनस टू वैल्यू रखना आसान है या थ्री बाई टू रखना आसान है? माइनस टू रखना आसान है ऑब्वियसली। तो यहाँ पे x की जगह माइनस टू से रिप्लेस कर दोगे, टू माइनस टू का whole cube plus a minus two का whole square plus b into में माइनस टू माइनस टू, ये मेरा किसके बराबर है, रिमाइंडर कितना दे रहा है, जीरो दे रहा है, तो इसे जीरो के इक्वल पुट कर दोगे। ठीक है, सोल्व करेंगे तो मेरे पास वैल्यू क्या बनेगी, ये माइनस टू का होल क्यूब तो minus eight into two minus sixteen होगा, प्लस मेरे पास ये फोर ए होगा, minus two b minus two, ये किसके बराबर होगा, जीरो के बराबर होगा। सोल्व करूंगा माइनस सोलह और माइनस दो माइनस अट्ठारह, ठीक है, उधर जाके प्लस का अट्ठारह बन जाएगा, तो four a minus two b मेरा किसके बराबर, अट्ठारह के बराबर, और दो से भाग दे दूंगा तो टू ए माइनस बी किसके बराबर होना चाहिए मेरा, नौ के बराबर होना चाहिए। ये आ रहा है। एक इक्वेशन तो मेरे पास ये बन गई। ऐसे ही दूसरी इक्वेशन क्या हो जाएगी, जब मैं थ्री बाई टू रखूंगा इसके अंदर एक्स की जगह और उसे सेवन के इक्वल पुट कर दूंगा, तो मेरे पास ए और बी में एक और इक्वेशन आएगी, दोनों को सोल्व करके मैं ए और बी की वैल्यू बता सकता हूँ। फिलहाल के लिए क्या कर सकता हूँ, अब मैंने यहाँ पे एक इक्वेशन निकाल ली, अगर ए और बी की दोनों की ही वैल्यू बतानी है तो आप कह सकते हो इसे सेटिस्फाई करेगी, तो चेक कर लो कौन सा ऑप्शन सेटिस्फाई कर रहा है, वही आंसर हो जाएगा। मान लो मैंने पहला ऑप्शन उठाया, पहला ऑप्शन है तीन और माइनस तीन, ए की जगह तीन रखा तो दो इंटू में तीन होगा, बी की जगह माइनस तीन रखूंगा तो माइनस तीन, ये आंसर कितना हो जाएगा छह प्लस तीन और ये आ गया नौ। सेटिस्फाई कर रहा है तो ये आंसर मेरा सही हो सकता है। अब बाकी भी चेक करने पड़ेंगे, क्या इनमें से तो कुछ नहीं है। तो सेकंड ऑप्शन में रखोगे ए की जगह टू रखोगे तो two into two four, second option अगर मैं ट्राई करता हूं तो टू इंटू टू फोर आएगा मेरे पास, और बी की जगह माइनस टू रखूंगा तो प्लस ये बन जाएगा टू और आंसर बचेगा सिक्स। सिक्स तो नहीं आ रहा, हमें तो नाइन चाहिए, तो ये भी गलत हो जाएगा। माइनस थ्री और थ्री रखूंगा तो टू की जगह ए की जगह माइनस थ्री रखा तो two into minus three minus six, और फिर मेरे पास माइनस थ्री तो माइनस नाइन बचाएगा थर्ड ऑप्शन में, ये भी नहीं होगा। चौथा ऑप्शन माइनस टू और टू रखोगे तो ये भी सेटिस्फाई नहीं करेगा मेरे हिसाब से। माइनस फोर और माइनस टू ये माइनस सिक्स बनाएगा, ये भी गलत होगा। तो ऑप्शन नंबर ए ही सेटिस्फाई कर रहा है, यही मेरा आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगर मैं इसे रिप्रेजेंट करना चाहूं, ठीक है, अगर मुझे एफ एक्स को डिवाइड करना है किससे, जी एक्स से, और रिमाइंडर मेरे पास आता है इसे डिवाइड करने के बाद आर, तो मैं क्या कहता हूं जी एक्स जो भी पॉलिनोमियल है उसे जीरो के इक्वल पुट कर दो, उसमें एक्स की वैल्यू जो भी आएगी आपकी वो यहाँ पे रख दो एफ एक्स में, और उसे रिमाइंडर के इक्वल पुट करके आप अपना आंसर निकाल लो। ठीक, तो मेरे पास एक पॉलिनोमियल इस वाले पार्ट को मैं अगर इससे डिवाइड कर रहा था तो इसे जीरो के इक्वल रखेंगे, ये मेरा जी एक्स के बराबर होगा। इसे जीरो के इक्वल पुट करो, एक्स की वैल्यू निकालो, एक्स की वैल्यू यहाँ पे रखो, जो रिमाइंडर आ रहा है उससे इक्वेट कर दो, आपका आंसर आ जाएगा। ये सारी चीजें मैंने आपको नंबर सिस्टम चैप्टर में भी पढ़ा रखी हैं और शायद मेरे ख्याल से algebra चैप्टर की जो कंप्लीट वीडियो उसमें भी बता रखा है ये कॉन्सेप्ट। क्वेश्चन में क्या दे रखा है, k x cube plus four x square plus three x minus four, और ये वाली इक्वेशन सेम रिमाइंडर देते हैं जब मैं इन्हें डिवाइड करता हूं किससे, एक्स माइनस थ्री से, हमें वैल्यू बतानी है के की। अच्छा, सेम रिमाइंडर देंगे इससे डिवाइड करने पे, तो मैं बता सकता हूँ रिमाइंडर क्या आएगा। आप क्या करोगे, एक्स माइनस थ्री को जीरो के इक्वल पुट करोगे, एक्स की वैल्यू आ जाएगी थ्री, एक्स की जगह थ्री रख देंगे यहाँ पे, तो मेरे पास वैल्यू क्या बचेगी के, और थ्री का क्यूब प्लस फोर, थ्री का square plus three into three और माइनस फोर। इसे जब मैंने थ्री रखा हूं तो मेरे पास एक रिमाइंडर की वैल्यू आएगी, तो रिमाइंडर के बराबर होगा। और अगर मैं इस वाली इक्वेशन में भी x को अगर थ्री रख दूंगा तो सेम रिमाइंडर मिलेगा, तो ये किसके बराबर हो जाएगा, थ्री का क्यूब माइनस फोर इंटू में थ्री प्लस के। सोल्व करके x की वैल्यू निकाल सकते हैं, निकाल सकते हैं। सोल्व कर लो, सत्ताईस के आ गया है, प्लस चार निम्मा छत्तीस प्लस नौ माइनस चार पांच, ये किसके बराबर, नौ माइनस बारह प्लस के के। तो यहाँ तो छब्बीस के आ जाएगा, के से के घटाया, ये हो गया इकतालीस, यहाँ पे माइनस तीन है तो इधर जाके ये माइनस का बन जाएगा और ये वैल्यू बन जाएगी मेरे पास माइनस तीन माइनस इकतालीस माइनस चौवालीस, और के की वैल्यू आ जाएगी। चार ऑप्शन में किसी से भी मैच नहीं कर रही, कुछ कैलकुलेशन में मिस्टेक करी होगी हमने मेरे ख्याल से। ये मेरे पास के तीन का क्यूब है, चार इंटू तीन स्क्वायर करूंगा तो नौ चौक छत्तीस आएगा, तीन इंटू तीन करूंगा नौ माइनस चार करूंगा तो पांच आएगा, यहाँ तक तो ठीक है। यहाँ पे तीन का क्यूब करा ये सत्ताईस आएगा, ठीक है, गलती यहाँ पे थी, ठीक है। तो यहाँ पे ये पंद्रह बचेगा, पंद्रह माइनस यहाँ पे प्लस का पंद्रह है और यहाँ पे ये वाला पार्ट इधर लेके जाऊंगा तो मेरे पास पंद्रह माइनस इकतालीस बचेगा, जो कि मुझे दे देगा माइनस छब्बीस। के की वैल्यू कितनी आ जाएगी, minus one, option number B correct हो जाएगा। ठीक, चलो तीन क्वेश्चन और बचे हमारे। क्वेश्चन क्या दे रखा है, a x plus b y छह के बराबर, b x minus a y दो के बराबर है, a square plus b square की वैल्यू चार दे रखी है, हमें वैल्यू बतानी है x square plus y square की। ठीक है, आप इसका याद रखना, मैंने algebra में कराया था ये वाला क्वेश्चन। हमारे पास एक फॉर्मूला होता है A x plus b y का whole square plus b x minus a y का होल स्क्वायर, ये बराबर होता है a square plus b square into में x square plus y square. इसमें आप चाहो तो चेंज भी कर सकते हो। यहाँ पे मेरे पास क्या था, a x plus b y, ये तो पॉजिटिव ही आएगा, a x plus b y का होल स्क्वायर, यहाँ पे प्लस में a y minus b x होता तब भी वही बात थी, क्यों? क्योंकि माइनस कॉमन आता था, स्क्वायर करके पॉजिटिव वैल्यू बन जाती। तो ये भी मेरा स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर और x square plus y square के बराबर होता है। ये प्रॉपर्टी होती है, आइडेंटिटी है, याद रखनी है। वरना आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, इसे सिंप्लीफाई करके सोल्व करके देख लेना, ऐड करोगे दोनों को, सोल्व करके ये इसके बराबर आ जाएगा। ठीक है, अगर ये इसके बराबर आ रहा है तो मेरे पास वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स प्लस बी वाई छह रखा हुआ है, छह का square plus b x minus two y ये टू का स्क्वायर, ये किसके बराबर, a square plus b square की वैल्यू चार दे रखी है, हमें x square plus y square की वैल्यू निकालनी है। तो छत्तीस जमा चार चालीस भाग चार किसके बराबर, x square plus y square के, दस हो जाएगी। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन हो गया खत्म। देखो क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, a plus b plus c plus d दो के बराबर दे रखा है, हमें इसकी मैक्सिमम वैल्यू बतानी है कि क्या होगी। ठीक है, one plus a one plus b one plus c one plus d, ठीक है, सारे मल्टीप्लीकेशन में। तो इस तरह के केसेस में क्या करते हैं, मैंने आपको पहले पढ़ा रखा है algebra में मैक्सिमम मिनिमम मिलेगा, या फिर ये कॉन्सेप्ट या फिर सर्ट सिंथेसिस में पढ़ाया हो, जब अर्थमेटिक मीन, ज्योमेट्रिक मीन और हार्मोनिक मीन पढ़ाया होगा वहां पे बताया होगा। हमारे पास एक कंसेप्ट होता है, arithmetic mean is always greater than equals to geometric mean is always greater than equals to harmonic mean. एक एग्जांपल से समझाता हूं। मान लो मेरे पास दो ए बी दो वैल्यूज हैं, दोनों पॉजिटिव वैल्यूज अगर हमें देता है क्वेश्चन में, तो हम कहते हैं अर्थमेटिक मीन क्या होगा इनका, ये होगा a plus b by two, वो हमेशा बड़ा होगा किससे, इनके ज्योमेट्रिक मीन। ज्योमेट्रिक मीन क्या होगा, दो वैल्यूज है ना, दो को मल्टीप्लाई कर दो, ए इंटू बी की पावर वन बाई टू, और ये किससे बड़ा होगा या बराबर होगा, ये बराबर होगा किसके, इनके हार्मोनिक मीन। हार्मोनिक मीन क्या होगा, दो वैल्यूज है तो दो divided by one upon a plus one upon b, ये एक रिलेशन होता है। अगर ए बी दो वैल्यूज होती, तीन वैल्यूज होती तो यहाँ पे क्या हो जाता, अगर मेरे पास तीन वैल्यूज होती ए बी और सी, तो मैं कहता a plus b plus c divided by three greater than equal होगा ए बी सी, तीन वैल्यूज है तो पावर वन बाई थ्री होगी, और ये ग्रेटर देन इक्वल टू होगा थ्री अपॉन में one upon a plus one upon b plus one upon c. ठीक है, ये कंसेप्ट होता है। ठीक है, ये कब होता है, जब हमारे पास ए बी सी क्या दे रखी हो, ये जो वैल्यूज है सारी की सारी ये पॉजिटिव वैल्यूज दे रखी हो। ठीक, उस पर्टिकुलर केस में हम कहते हैं कि ये कंसेप्ट ट्रू होता है। अर्थमेटिक मीन हमारा बड़ा होता है ज्योमेट्रिक मीन से, और ज्योमेट्रिक मीन बड़ा होता है बराबर होता है हार्मोनिक मीन। ठीक, यहाँ पे भी हम यही कंसेप्ट लगा सकते हैं, ऑल्दो क्वेश्चन में एग्जामिनर ने स्पेसिफिकली मेंशन नहीं कर रखा कि ये हमारे पास ए बी सी और डी क्या है, ये हमारे पास रियल वैल्यूज हैं और पॉजिटिव वैल्यूज हैं, ये अलग से एग्जामिनर को मेंशन करना चाहिए था। अगर इन्होंने मेंशन नहीं करा तो भी अभी एग्जाम के हिसाब से तो हम इसी तरीके से क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। अगर मुझे मैक्सिमम वैल्यू किसकी बतानी है, one plus a इंटू में वन प्लस बी इंटू में वन प्लस सी इंटू में वन प्लस डी की। तो एक तो एक ट्रिक होती है हमारे पास कि हम इस तरह के क्वेश्चन में इन सारी वैल्यूज को इक्वल कर लेते हैं। तो मैं इसे अगर x के बराबर मान लेता वन प्लस ए को, वन प्लस बी को भी x के बराबर, वन प्लस सी को भी x के बराबर, वन प्लस डी को भी x के बराबर, तो मैं कह सकता था मुझे x की पावर फोर की वैल्यू बतानी है और जो मेरा आंसर होगा वो पावर फोर में होगा। चार ऑप्शन में चेक करो पावर फोर में कौन सा ऑप्शन है, वो आपका करेक्ट हो जाएगा। अगर आप देखोगे यहाँ पे option number B power four में यही करेक्ट हो सकता है और कोई ऑप्शन करेक्ट नहीं हो सकता। अच्छा, अगर मैं इसे x के बराबर मान रहा हूँ तो आप क्या करोगे, जैसे ये मेरे पास a है, b है, c है और d है, मुझे यहाँ पे one plus A, one plus B, one plus C, one plus D बनाना है तो चारों जगह वन ऐड कर दो, A plus one plus B plus one plus C plus one plus D plus one करना पड़ेगा। और यहाँ पे टू है तो ये चार वन इधर ऐड करें तो इधर भी चार ऐड करना पड़ेगा। आप कहोगे यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये x के बराबर ये x, ये x और ये x, तो ये फोर एक्स मेरा किसके बराबर हो जाएगा, ये सिक्स के बराबर हो जाएगा और x की वैल्यू आ जाएगी मेरे पास थ्री बाई टू। अगर x की वैल्यू थ्री बाई टू आई है तो यहाँ पे x की पावर फोर की वैल्यू बतानी है और ये हो जाएगा थ्री बाई टू की पावर चार, ये हो जाएगा मेरे पास इक्यासी भाग सोलह। ये मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। ठीक, तो ये एक डायरेक्ट तरीका होता है इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए। बाकी आप क्या कर सकते हो इस क्वेश्चन में, अगर A M G M H M वाला कॉन्सेप्ट यूज करते हो तो वो भी लगा सकते हो। यहाँ पे अगर मैं क्या करूंगा, मैंने देखा ये सारी चार वैल्यूज हैं, ठीक है, इनकी मुझे क्या बतानी है, मिनिमम वैल्यू बता, मैक्सिमम वैल्यू बतानी है क्या होगी। तो मैं कह सकता हूं अगर ये चार वैल्यूज है इनका ज्योमेट्रिक मीन क्या हो जाएगा, क्या आप कहोगे इनका ज्योमेट्रिक मीन इनको मल्टीप्लाई कर देंगे और पावर क्या कर देंगे, चार वैल्यूज है तो वन बाय फोर कर देंगे। और ये वाली वैल्यू मेरी क्या होगी, हमेशा छोटी होगी या बराबर होगी किससे, इनके अर्थमेटिक मीन से, मतलब ये value one plus A plus one plus B plus one plus C plus one plus D divided by four से क्या होगी, या तो छोटी होगी या फिर उसके बराबर होगी। अगर मैं सोल्व करता हूँ यहाँ पे ये मैंने वैल्यू निकाली one plus A one plus B one plus C one plus D, ये तो टू प्लस फोर सिक्स आ गया। तो आप कहोगे ये वाली वैल्यू मेरी छोटी होगी या बराबर होगी किसके, सिक्स बाय फोर के, और ये किसके बराबर हो जाएगा, इस पूरे पार्ट जिसकी वैल्यू बतानी है इसे कैपिटल एक्स से डिनोट कर रहा हूँ, तो ये कैपिटल एक्स की पावर वन बाय फोर के बराबर होगा। और यहाँ से अगर मैं पावर फोर दोनों जगह मल्टीप्लाई कर दूँ, ये तो मेरे पास बचेगा three by two, three by two की पावर फोर ये किसके बराबर होगा, ये वैल्यू होगी मेरे पास यहाँ पे x के बराबर। तो x की वैल्यू कह सकता हूँ या तो छोटी होगी या बराबर होगी इसके थ्री बाई टू की पावर फोर के। तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ x की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, ये होगी थ्री बाई टू का होल पावर फोर, आंसर आ जाएगा मेरे पास इक्यासी भाग सोलह, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट। ये A M G M H M के कॉन्सेप्ट से अगर आप करना चाहो इस क्वेश्चन को तो कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करता हूँ।
अब हमें क्या दे रखा है यहाँ पे, एक्स वाई रियल नंबर्स दे रखे हैं और हमें लीस्ट पॉसिबल वैल्यू बतानी है फोर एक्स माइनस टू का whole square plus y minus three का whole square plus two x minus three के होल स्क्वायर के, ठीक है। अच्छा, अगर मुझे लीस्ट वैल्यू बतानी है, यहाँ पे कितने वेरिएबल हैं, दो वेरिएबल हैं एक्स और वाई, ठीक। अगर एक्स और वाई की बात करें यहाँ पे तो मुझे ऐसी वैल्यूज रखनी है एक्स और वाई की जिससे कि ये मिनिमम वैल्यू दे दे। तो यहाँ पे एक्स की फॉर्म में तो मेरे पास दो रिलेशन दे रखे हैं, मुझे दे रखा है फोर एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर प्लस, यहाँ पे माइनस कर देता हूँ, माइनस टू इंटू में एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है। ये दो चीजें एक्स पे डिपेंडेंट है और प्लस वाई माइनस थ्री का होल स्क्वायर है, ये वाई पे डिपेंडेंट है, ठीक है। हमें इसकी मिनिमम वैल्यू बतानी है तो क्या करना पड़ेगा, मुझे इसे भी सबसे मिनिमम वैल्यू में कन्वर्ट करना है, इसे भी मिनिमम वैल्यू में कन्वर्ट करना है। अब इसे मिनिमम बनाना है तो आप कह सकते हो ये एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर है और परफेक्ट स्क्वायर नंबर की मिनिमम वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। तो इसकी तो मिनिमम वैल्यू जीरो हो जाएगी क्योंकि वाई का कहीं और इस्तेमाल तो है नहीं, ठीक है। आप y को थ्री रख दोगे तो ये जीरो बन जाएगा, y के थ्री के अलावा कोई और वैल्यू रखोगे तो आपकी वैल्यू क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, अलग आएगी। तो ये तो मेरे पास हो गया जीरो, तो y का पार्ट तो खत्म हो गया। अब मुझे इसकी बतानी है कि इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होगी, x की फॉर्म में दो वैल्यूज है। तो हम क्या करेंगे, इसे सोल्व करेंगे, इसे सिंप्लीफाई कर लो। ये मेरे पास क्या हो जाएगा, फोर एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर मतलब x square plus four minus four x, और यहाँ पे टू इंटू में एक्स माइनस थ्री का होल स्क्वायर मतलब x square plus nine minus six x, यही होगा। मल्टीप्लाई करूंगा, यहाँ पे मेरे पास फोर एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर बनेगा, तो मेरे पास माइनस होने के बाद कितना बचेगा, ये बचेगा टू एक्स स्क्वायर। फिर मेरे पास यहाँ पे फोर इंटू फोर सिक्सटीन है, यहाँ पे टू इंटू नाइन एट्टीन है, ये प्लस का सिक्सटीन है या माइनस का एट्टीन है, तो मेरे पास क्या बचेगा, माइनस का टू बचेगा। फिर मैं करूंगा four into minus four x, ये मेरे पास बचेगा माइनस सिक्सटीन एक्स, और यहाँ पे अगर मैं सोल्व करूंगा ये मेरे पास बचेगा प्लस का ट्वेल्व एक्स, तो बचेगा क्या मेरे पास माइनस का फोर एक्स, ठीक है। अब मुझे क्या बताना है, इसकी मिनिमम वैल्यू बतानी है क्या पॉसिबल है। कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो, a x square plus b x plus c equal to zero, ये मिनिमम वैल्यू किस पे देता है, ये मिनिमम वैल्यू देता है एक्स की वैल्यू माइनस बी अपॉन में टू ए पे। तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, एक्स की वैल्यू हो जाएगी मेरे पास माइनस, अगर कंपेयर करता हूँ इस इक्वेशन से तो ये हो जाएगा minus minus four divided by two into में ए की वैल्यू क्या होगी, टू होगी। तो ये हो जाएगा मेरे पास फोर अपॉन में फोर, ये हो जाएगा वन। एक्स की वैल्यू वन रखूंगा तो ये मुझे मिनिमम वैल्यू देगा, यहाँ पे एक्स की वैल्यू वन रख दो, आंसर क्या आएगा, ये टू इंटू में वन का square minus two minus four into में वन, तो ये मेरे पास आंसर आ जाएगा माइनस दो माइनस चार माइनस छः प्लस दो मतलब माइनस चार, minus four is the right answer, option number C correct हो जाएगा। ठीक, क्लियर है। I hope सारे के सारे क्वेश्चंस आपको समझ आ गए होंगे। और अगर आपने ये पूरी वीडियो देख ली है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताना कि वीडियो कैसी लगी आपको, चीजें समझ आई या नहीं आई, कोई दिक्कत तो नहीं आई। और इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। बाकी मैंने complete algebra की अट्ठारह घंटे की एक वीडियो डाली हुई, आप वो वीडियो भी देख सकते हो रेफरेंस के लिए, जिससे कि आपके बेसिक कंसेप्ट सारे के सारे क्लियर हो जाएं। उसके बाद ट्रिग्नोमेट्री की साढ़े बारह घंटे की वीडियो, उसमें कंप्लीट ट्रिग्नोमेट्री पढ़ा रखा है, वो वीडियो देख सकते हो। दो दो साल पहले वीडियो आई थी तो उसमें लेटेस्ट के कुछ क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे, लेकिन फिलहाल आपके कंसेप्ट सारे क्लियर हो जाएंगे। कंसेप्ट के लिए बहुत अच्छी रहेंगी वो वीडियो भी। और बाकी जो लेटेस्ट पैटर्न पे क्वेश्चन है ट्रिग्नोमेट्री के मैंने अलग से एक वीडियो में करा दिए थे, जैसे algebra के अभी करा दिए इस वीडियो में, ऐसे नंबर सिस्टम के एक वीडियो में कराए थे मैंने टॉप कॉन्सेप्ट से जो क्वेश्चन आए हुए हैं, तो वो वीडियो देख सकते हो। तो वो पुरानी वीडियो को कम कंप्लीट कर देंगे अगर वो कॉन्सेप्ट आप देख लेते हो तो कोई दिक्कत आपको आएगी नहीं, ठीक है। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही, आपसे यहीं विदा लेता हूँ। पीडीएफ टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लेना। Bye bye, take care and जय हिंद।